नमस्कार, Jai CAC, मैं समर्च वादरी और आज मेरे साथ सुनी सर हैं तो सर सबसे पहले टेक्नो 24 एस्परेंट्स का वेलकम तो वीडियो सॉलूशन और एक बहुत अच्छा एक्जाम अपने पांसमों को कंड़क्ट करा है साथ स्टेट में जिसमें अपने को पैरेंट्स और बच्चों के बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला बहुत शांदर बिल्कुल सर तो और आप क्या कहना चाहोगी सर सबसे मैं चीज है कि पहली बार इतना बड़ा एक्जाम कंड़क्ट हुआ बिल्कुल सर शेवन स्टेट में कंड़क्ट हुआ बिल्कुल सर 1,38,000 प्लस इस्टूरेंट्स इसके ऐस्पैरेंट्स बने बिल्कुल सर इसके भागिदार बने और मैं धन्यवाद देना चाहूंगा उन सभी पैरेंट्स का जो अपने बच्चे को एक स्वर्णिम भविश् पैरेंट्स का जिन्होंने स्टूरेंट्स के विश्वास किया और अपने बच्चे को रिजिस्टर कराया एक लिए परतिवाओं को तलास कर तरासने के इस महावियान में जो कलास फिफ से लेकर क्लास ट्वल तक के सुडेंट के लिए कंड़क्ट कर वाए गया उन सभी स्ट को CLC की तरफ से पहले से ही congratulation और जल्द ही उनका result भी declare होगा first of all मैं आपको बता दूँ इस video solution में आपको क्या-क्या मिलने वाला है आपका जो भी पेपर रहा उसके जो भी content थे जो भी subject थे उसका complete depth wise video solution मिलेगा आपको और इस paper की खास बात जो बच्चों की द्वारा हमें मालूम हुई वह बात थी कि totally NCRT based paper होना exam oriented paper होना बहुत सारे ऐसे students sir जुनों ने पहली बार OMR को approach किया था पहली बार OMR based paper दिया था तो कहीं न कहीं एक रस्ता और mind का जो expansion है इस चीजों को लेकर कि OMR based paper कैसे होते हैं और competitive approach कैसी होती है एक competition exam कैसे देते हैं साथ state के बच्चों के साथ अपनी class exam दे रहे हैं कि 22 लोनों को result declare होगा तो आपको भी पता लगा कि मेरी class में बच्चों में कहां खड़ा हूं तो एक बच्चे के लिए बहुत अच्छा confidence रहेगा अच्छा platform अपने दिया है बच्चे को तो बच्चे के मेरी class का जब मेरा annual exam होगा या जो 12th का बच्चा जब मेरा NEET का exam होगा या जए का exam होगा तो मुझे कौन से topics पो और ध्यान देना है मैन focus मेन focus को और किस topic पे करना है और सबसे खास बात ये भी रही कि बच्चों ने जो syllabus पढ़ाता ना अपनी स्कूल में उसी के ऊपर बेस् से कोई भी single question भी नहीं होना ये बच्चे के अंदर फिर से confidence के level को अराइच करता है तो result declaration date के बारे में और जो आंस्वर की upload हुई आज ये video solution हो रहा है एक बार मैं फिर से चाहूंगा कि इनकी dates क्या क्या रहेंगी सर अपने 5 नौंबर शाम पांच बजे टेक्नो 24 की answer की आठ नौंबर रात को आठ बजे complete paper का solution in English and Hindi medium separately अपने से सिगर के YouTube चैनल पर अपलोड करने जा रहे हैं और उसके अवादे 22 नौंबर को अपन टेक्नो 24 का पांच बजे result डिकलर करने वाले हैं में अनौंस्मेंट में जीता है क्या कैस जीता है क्या स्कॉलर्स आपको मिलने वाली है इस सब का अनौंस्मेंट मैं कहने जाहूंगा एक कुबेर का खजाना है गोट् необход तारिक को खोला जाएगा और आपने उसमें क्या-क्या भागिदारी नीवाई यह वो सबकुछ test code number 2411 English medium this solution will be more in English medium तो चलते हैं 11th physics paper की तरफ देखते हैं कैसा रहा मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग का पर अच्छा हुआ होगा चलते हैं solution पर देखें the respective number of significant figures for the numbers these are we need to find significant figures in the given numbers तो अगर अपन देखें यहां पर significant figures के rules अपन अप्लाई करेंगे और देखो क्या है पहला number अपने को दिया है that first number is 6.320 तो हम लोग जानते हैं that this number is significant non-zero numbers are significant and zeros coming after decimal are significant तो इसमें अपने पास significant figures हो जाएंगे 4 next we have this number this is significant this is significant this is significant और दो significant numbers के बीच में और कोई significant figure आ रहा है तो that will also be significant so we have four significant figures in this उसके आगे अगर अपन चलते हैं तो यह number अब लोग को दिया है and in this number if we see that zeros at the beginning are non-significant ठीके फिर से this is non-zero number this is significant this is significant and this is significant and the zero coming between the significant figures is significant तो इसमें भी अपने पास significant figures कितने हो जाएंगे that will be 4 तो अगर अपने पास इन तीनों numbers में significant figures देखें then the numbers of significant figures are 4 4 4 answer for the first question will be 3 ठीके all the all the numbers have four significant figures चलते हैं अगले question पर the question is dimensions of power are what are the dimensions of power power के लिए अगर अपन चलें then we know that the power is rate of work then या power को अगर मैं बोलू तो that dw upon क्या हो जाएगा मेरे पास dt then again अगर अगर अपन dimensions के sense में बात करें then in dimension यह हो जाएगा मेरे पास work done upon क्या हो जाएगा time work जो है उसकी dimension के लिए अगर मैं बात करूं then the dimension for work is m1 l2 t-2 dimension for work and the dimension for time is t if we go for this dimension then we will be getting result that is m1 l2 और यह हो जाएगा मेरे पास कितना minus 3 this will be m1 l2 t-3 let us check for the solution m1 l2 t-3 so this will be the correct answer for question number 2 m1 l2 t-3 simple question चलते है next question पर question number 3 in an experiment to estimate acceleration due to gravity g by the equation this if error in measurement of l is 2% measurement in length is error in measurement of length is 2% and measurement in or and the error in the measurement of t is 3% then the estimated error in g will be we need to calculate or estimate the error in g if we see for this equation then the g is given by 4 pi square l upon t square now if we see this term is constant then there will be no error and only the error of g will depend upon error in l and t if we see then we can write g is basically proportional to l upon t square and now if we go for error calculation applying the rules of error calculation we can see that the percentage error this is multiplication division format then we can see that the percentage error in g that is delta g upon g that will be equals to delta l upon l plus 2 times of delta t upon t now if we see this is the percentage error if I multiply it by 100 multiplying both the equations or both the sides by 100 will be getting this will be the percentage error on l plus this will be the which will be percentage error in l plus this will be 2 times of n this delta t upon t into 100 will be percentage error of t. So, if we want to calculate the percentage error of g we can get the result that what is the percentage error in l that is this is 2% plus different will be the that is correct. So, this is 3, 2 x 3 x 2 will be getting 8 percent, then the percentage error in acceleration due to gravity in given question will be 8 percent, 8 percent is the option number 1, then answer of question number 3 will be 1. Next, question number 4, if we have n main scale division and MSD, question is giving n main scale division that is equals to n plus 1, n plus 1, vernier scale division. So, what is the least count of vernier calipers, least count of vernier calipers, main equation of least count of vernier calipers is 1 main scale division minus 1 vernier scale division. If we solve this equation, if we can directly go for least count of vernier scale or vernier calipers that can be written as, if we go directly for this, then we have n or n plus 1, then we can write what is whatever is the delta n between the delta n between the main scale division and vernier scale division, delta n MSD upon number of number of VSD. This will be the solution of this equation, I can solve it, but you can directly go for it also, then our solution will be that what is the least count of vernier calipers that is delta n main scale division upon number of vernier scale division. division. Let us go for it. Delta n, delta n ka matlab yeh hai ki yaha par yeh joh n diya hua hai main scale division aur yeh joh diya hua hai mereh paas vernier scale division, in dono ki bich mein kitna difference hai? In dono ki bich mein kitna difference hai? To yeh mereh paas hai n or yeh hai n plus 1 to in dono ka difference joh hojaega, the delta n is basically 1. 1. Then we can directly write that least count of the given vernier calipers will be this one, this will be MSD upon number of number of vernier scale division. that is n plus 1. So, denominator to me kitna hojaega, number of vernier scale division that is n plus 1. And if we can see here, one MSD, one MSD ki detail amma log ko aage diya hua hai. That each centimeter of main scale is divided in five equal parts. One centimeter is divided in five equal parts. So, this will be basically we can write this will be 0.2 centimeter or I can write as 2 millimeter. So, one MSD ki value joh ho chukhi hai, woh kitna ho ga hi hai aapne paas? That is 2 mm. So, yeh mereh paas ban ga hai kitna? 2 mm. और अगर अगर आपन देखें तो result अपना रहेगा. That is least count of vernier division, vernier scale or given vernier calipers. That is 2 mm upon n plus 1. 2 mm upon n plus 1. Yeh joh equation hai. Is equation ko solve karne ke baad iska result jo bantah hai. Yeh bantah hai. Toh, मैं इसको सीधा use kar raha ho. इसको solve bhi kiya jaha सकता hai. Result will be 2 mm upon n plus 1. This will be 2 mm upon n plus 1. One simple question. Good question. चलेंगे अपन question number 5. Question number 5. A particle traveling from rest with constant acceleration travels distance x in first 2 meter and travels distance y in next 2 seconds. ठीक है? और starting from rest, initial velocity अपने पास कितनी हो चुकी है? Zero. Then, इन दोनों distances में क्या relation रहेगा? उसके रिए अपन चलें तो सबसे पहले अगर आपन देखें. First 2 second में जो distance travel होगी. वैसे तो हम लोग equations या ratio की according solve कर सकते हैं. पर फिर भी मैं इस question को पूरा solve कर रहा हूँ. X is distance traveled in first 2 second, X और s इसीघस तो अपन use करेंगे ut plus half gt square और at square. तो यह है? और constant acceleration, constant acceleration में कुछ नहीं बुला है, इसने तो अपन इस g को A लिग देता है. g भी पिन सेट कर सकते हैं. इस object is free falling under gravity. तो this will be s इसीघस तो ut plus half at square. जिसको अपन use करेंगे जिसमें यू की value कितनी हो चुकी है जिरो हो गई है तो basically we can go for this x will be equals to half 80 square only और x के लिए बोला हुआ है कि this x is the distance traveled in first 2 seconds, first 2 seconds में अगर अपन चलते हैं then x will be equals to half a and this will be 2 square, ठीक है, अब इसने बोला है कि next 2 seconds, next 2 seconds का मतलब यह है कि 2 से लेके 4 तक के बीच में जो distance travel की हुई है, तो वो जो distance रहेगी, वो हो जाएगी मेरे पास, 4 second में total travel distance यहां से, यह हमारे पास हो गया x, यहां हो गया time 2, यह हो गया x, और 2 से लेके 4 में next 2 seconds रहेगा, यह रहेगा time 4 और यह distance जो है, वो आई है, तो मैं यह वाली distance अगर calculate करनी है, तो मैं इसको यह ब t square, तो 4 second की total distance, minus इसमें से में क्या कर रहा हूं, 2 second की distance, that is half a, यह हो जाएगा मेरे पास 2 square, यह इसको मैं अगर लिखना चाहूं, then I can write y, that is half a, 4 square minus 2 square, this is 16 minus कितना हो जाएगा मेरे पास 4, और इदर जो चलना है, that is equals to, that is half a into कितना हो जाएगा, 4, तो अगर अपन इसको solve करन हैं, तो y की value जो बन जाएगी, वो मेरे पास हो जाएगी, half a, this will be 12, और हम लोग को y और x में relation बताना है, तो अपन इसको divide कर सकते हैं, तो मेरे पास y will be y upon x, that is equals to, this is half a 12, upon हो जाएगा मेरे पास half a 4, इसको cancel, यहां से cancel, this will be 3, और y will be equals to, कितना रहेगा, 3x, ठीक है, वैसे ने इस question को पूरा solve किया है, बट अगर अपने को इस सरे के कोई और भी question आते है, then we can go that, कि अगर हम लोग को equal division दिये हुए है, equal division में जो distances travel होती है, उन distances का जो ratio चलता है, that is between, that is, 1, 3, 5, 7, 9, odd numbers का ratio चलता है, कहने का मतलब, अगर मेरे को पहले 2 second में कुछ distance है, तो दूसरे 2 second में जो distance रहेगी, वो उसकी 3 गुना रहेगी, तीसरे 2 seconds में जो distance रहेगी, वो 5 गुना रहेगी, और चोथे 2 second में जो distance रहेगी, वो 7 गुना रहेगी, तो इसको अपन सीधे भी solve कर सकते है, इसमें इतना solve करने की ज़रत नहीं पड़ेगी, बट यह इसका complete explanation भी है, और result will be y equals to 3x, question number 5 का answer आएगा, 3, चलते हैं हम पन question number 6 पर, the displacement of the particle moving in a straight line is given by this equation, the correct representation of the motion is, हम लोग को x की value दी है, x equals to this is 1 minus t, minus का क्या हो जाएगा, t square, अब अपने को motion देखनी है, और basically इस motion के लिए अगर आपन बोलें कि यहां पर आपको x और t की बीच में graph बनना है, तो इसका एक तो यह तरीका हो सकता है, आप t की कुछ values पुट कर दो, जिससे x की value निकाल लो, जिससे graph बन जाए, एक तो यह है, दूसरा यह तरीका होता है, जब objective type questions होते हैं, तो उनको solve क आप यहां पर देखेंगे, कि time हमेशा positive होना है, यह term भी positive रहनी है, और यह term भी क्या रहनी है, positive रहनी है, this is right now positive, अब मैं अगर यहां पर बात करूँ तो यह दोनों term, यह term positive क्यों रहनी है, क्योंकि यह t square है, और time हमेशा positive हो रहेगा, तो यह जो number मिलने वाला है, यह रहनी कि अगर मैं x की बात करता हूँ, तो x की बात करने पर हमारे पास जैसे टाइम बढ़ेगा, वैसे-वैसे x की value हमेशा क्या होगी, कम होगी, because time will always be positive, तो अपने को कोई ऐसा graph देखना है, जिसमें time बढ़ने के साथ-साथ x की value क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है, तो इधर अगर अगर आपन देखें, तो time बढ़ रहा है, तो x की value बढ़ रही है, यहाँ पर भी अगर आपन देखें, तो time बढ़ने के साथ x की value बढ़ती जा रही है, तो this is also not correct, इन में से सबसे suitable option हमारे पास, और a की option है, जिसमें time बढ़ने के साथ-साथ x की value क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है, तो answer of 2 will be, answer of 6 question will be 2, क्याने का मतलब time बढ़ने के साथ-साथ x क्या होता जाएगा, degrees होता जाएगा, और ये graph ऐसा इसलिए है, क्योंकि ये t square की equation है, basically x और t की बीच में क्या आएगा, एक parabola बनेगा, ठीक है, इस graph में यहाँ पर थोड़ा सा angle जो है, वो थोड़ा सा tilted होना चाहिए, बट ये सबसे suitable option रहेगा, क्योंकि हमारे पास के वले एक ही option है, जिसमें t बनने के साथ-साथ x क्या हो रही है, कम हो रही है, और इदर, this will be the correct answer for question number 6, एक बढ़िया question, graph का, graph की basic knowledge की according, graphs में time हमेशा positive रहेगा, और graph में अपने को t positive की value के दिये ही graph को draw किया गया है, और ये दोनों terms negative है, इसका मतलब x की value t बनने के साथ-साथ हमेशा क्या होगी, कम होगी, okay, very good, चलते है अपन question number 7, question number 7, two identical balls are shot upward, one another, one after another, at an interval of 2 seconds, along the same path, and with the same velocity, 40 meter per second, the height at which the balls will collide with, चलो, तो बात ये चल रही है, कि हमारे पास एक object को अपने यहां से project किया, उपर किदर, यह मैंने इसको इधर project किया है, कुछ velocity से, एक तो मैं जानता हूँ, कि यहां से यह इस तरह से जाएगा, acceleration due to gravity के against, और यह वापिस इधर से आएगा, इधर आएगा, अभी अपने इसको 40 से फेका हैं, तो हम यह जानते हैं, यह वापिस return भी कितने से होगा, 40 से ही होगा, दूसरा object भी अपने यहीं से इसी path पर फेका है, तो दूसरा object भी इधर ही जाएगा, अब अगर मैं बात करूँ, इनके collision की, तो इनका collision जो होना है, वो collision होना है, इस जगह पर, इनके बीच में जो time difference है, collision कब होना है, कि पहरी ball ज दूसरी ball जो हैं, वो उस रस्ते पर उदर जा रही है, क्या बात समझे में आ रही है, इस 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 जगह पर इनकी collision होगी, और अपने को यह बताना है, कि किस height पर यह collision होगी, तो यह height मेरे को calculate करने है, that is, let us consider this is edge, क्या बात समझे आ रही है, रही है, चलते हैं, अपना आगे, अब मेरे को यह बुला हुआ है, कि इन दोनों balls की बीच में दो second का time difference है, दो second का time difference होने का मतलब हम यह जानते हैं कि एक ball को जितना उपर जाने में time लगता है, उतना ही उसको वापस नीचे आने में time लगेगा, और यह वाला जो time difference है, यह वाली ball जो है, यह आगे वाली ball यहां से यहां तक 2 second में, जाके 2 second का gap है, इसका मतलब इदर जो लगने वाल time है, वो एक second रहेगा, और इदर जो लगने माला time है, वो भी कितना रहेगा, एक second रहेगा, अब मैं अगर यह बोलूँ कि यह जो मेरे पास total height है, that total height is let's say h, यह मेरी total height, जहां तक ball जा रही है, तो 1D की equation के according अपन total height के लिए formula लगा सकते हैं, total height जो होती है, वो कितनी होती ह इसके according चलता हूं, तो u कितना अपने पास 40 हैं, तो 40 into 40 upon यह हो जागा, 2 into g 10, तो 20, 40, यह कितना हो जागा, मेरे पास 2, total height रहेगी, मेरे पास 80 meter, यह मेरे पास total height है, मेरे को यह h calculate करना है, तो इसके लिए में यह कर सकता हूं, कि अब यह जो ball वापिस यहां से नीचे, एक second में कितना आ रही हैं, उसको count कर लिता हूं, और यह ball यहां से आ रही है, तो इसकी जो इस वाले path पर इसकी initial velocity कितनी रहेगी, 0 रहेगी, क्योंकि topmost point पर velocity 0 होती है, तो यह ball एक second में कितना गिरेगी, उसको में calculate कर लिता हूं, let us consider this distance is a, यह distance अगर a है, तो a को मैं बोल सकता ह this is ut plus half gt square, जिसमें initial value सरथ होगी, 0 plus half g की value मेरे पास होगी, 10 और t की value मेरे पास कितनी होगी, 1 square, तो यह कितना आ जाएगा, मेरे पास 5 meter, तो यह total 80 meter आ गया, जिसमेंसी यह 5 meter होगया, अपने पास यह जो gap बच जाएगा, h that will be equals to this capital h minus कितना होजाएगा, a which is 80 minus कितना मेरे पास 75 meter, अमरा answer होजाएगा 75 meter, 70 का answer number कितना होजाएगा, 2, 7 का answer होजाएगा, 2, 75 meter, ठीक है, बढ़िया question है, चलता है, question number 8 पर, question number 8, the figure shows the displacement time graph of a particle moving on x-axis, displacement time curve अपने को दिया हुआ है, और particle की motion के लिए अपने को information provide करनी, तो particle motion, हम लोग यह जानते है, that velocity is basically slow, slope of x-t curve, x-t curve का slope होता है, वो velocity होती है, अगर मैं देखो तो यह जो slope है, slope जो होता है, वो क्या होता है, हमारे पास 10 theta होता है, 10 theta is the angle from horizontal, तो मैं अगर इसी particle के लिए velocity का graph बनाऊ, यह रा मेरे पास velocity, तो यहां से अगर मैं देखूँ, तो यह time मेरे पास t-nod है, तो t-nod पर this state line, state line का slope constant होता है, क्योंकि इसका horizontal से angle क्या है, तो इस time पर मेरे पास जो velocity रहेगी, वो constant रहेगी, यानि कि particle T0 time तक जो है, वो constant velocity से चल रहे है, क्योंकि इस state line का angle horizontal से constant है, तो यह angle constant to 10 theta की value क्या हो जाएगी, constant, अब आगे चलते है, आगे इसका horizontal से angle कितना है, 0 degree है, तो 10 0 की value कितनी हो जाएगी जीरो हो जाएगी तो आगे वाला system में अगर अपन चलें तो हमारे पास इस वाले zone में particle का x constant है तो इस time पर हमारे पास velocity कितनी हो जाएगी जीरो हो जाएगी ठीक है तो इसका मतलब यह है कि particle टी जीरो टाइम तक तो एक constant velocity से चल रहा है और टी जीरो के बाद particle किस पर आ चुका है rest पर आ चुका है इसको solve करेंगे particle is at rest नहीं गलत particle is continuously moving along x direction particle is continuously going along continuously not going यह तो rest पर आ रहा है इदर यह भी गलत हो गया the velocity of particle increases up to time 0 and then become constant नहीं particle की velocity पहले constant है बाद में 0 हो रही है यह भी क्या हो गया है गरत हो गया है particle moves at a constant velocity up to time t0 and then it stops हाँ यह पहले वी नॉट से चल रहा है और उसके बाद क्या हो जाएगा रुख जाएगा इसकी velocity कितनी में जाएगी 0 हो जाएगी तो 8 का अंसर क्या हो जाएगा हमारे पास 4 आए चलो next question number 9 the project body is projected with an angle of 30 degree with the horizontal with momentum is p the highest point magnitude of the momentum will be तो projectile motion का question है और यह यहाँ पर कुछ p momentum से object को फेका गया है तो p momentum जो होता है momentum कितना हो जाएगा मेरे पास m u क्योंकि मानलो अगर अपन ने इसको u velocity से फेका है तो यह मेरे पास m u इसका initial momentum हो जाएगा हम यह जानते कि topmost point पर particle जो होता है उसकी जो velocity होती है वो कितनी होती है u cos theta तो topmost point पर momentum जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा m u cos theta यह इसको देखे तो m u cos जो है angle कितना दे रखा है हमने को 30 degree दे रखा है तो cos 30 sin 60 root 3 by 2 तो this will be root 3 by 2 क्या हो जाएगा m u और m u जो है वो कहन है मेरे पास p है तो this will be root 3 by 2 p this will be the momentum at topmost point root 3 by 2 p root 3 by 2 p question number 9th का answer जाएगा first चलते हम पर अगले question पर question number 10 the maximum height attained by the projectile is 10 percent the increase in its by the increasing is speed of projection and without changing angle of projection the percentage increase in the horizontal range तो हम लोग को height में जो increase दे रखा है 10 percent दे रखा है और अपने speed को change किया है जबकि angle of projection को change नहीं किया है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो इसको दो दरीके से solve कर सकते है अपन जानते हैं कि r 10 theta that is equal to कितना होता है 4 h ये projectile motion का एक short trick है जिसमें अगर अपन देखे तो theta constant है जब theta constant हो जाता है तो r जो है वो h किया हो जाएगी proportional हो जाएगी r और h proportional हो जाएगी r और h अगर proportional हो गए तो अगर h में 10 percent का increase हुआ है तो r में भी कितना percent का increase होगा 10 percent का increase होगा जिसके according अगर आपन देखे तो अपना result क्या हो जाएगा 10% अगर इसको ऐसे नहीं देखना है तो अपने ऐसे भी देख सकते हैं कि जो height होती है वो u square के proportional होती है और वापिस जो range होती है वो भी u square के proportional होती है तो यहाँ पर दोनों की proportionality u square के साथ में है अगर इसको मैं यू दे वापिस से u में 5% का increase हुआ है तो उसका square करेंगे तो r में वापिस क्या हो जाएगा 10% का increase हो जाएगा तो एक बढ़िया question है 10 विक answer आजाएगा कितना 3 चलता है एम बन question number 11 पर velocity and acceleration of particle at some instance of time are given as this and this respectively at the time at the same instant the particle is at origin okay particle is starting from origin the maximum x coordinate of the particle will be particle maximum x coordinate क्या रहेगा particle जो चल रहा है वो अभी origin पर है और उसकी velocities के लिए information दे रखी है कि उसकी x direction की initial velocity जो है x direction की initial velocity 3 है और y direction की initial velocity जो है वो कितनी है 4 है अगर x direction का initial acceleration बोल लूँ तो यह कितना हो जाएगा मेरे पास minus 6 y direction का initial acceleration बोल लूँ तो यह कितना हो जाएगा minus 8 ठीक है अब हम लोग को यह बुलाओ कि उसका maximum x coordinate कितना होगा तो आपको यह बताना है कि यह particle x direction में maximum कितना जाएगा यानि कि x direction में maximum जाने की situation में इसका x direction की जो final velocity होगी वो क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी इसका मतलब वो x direction में अब आगे नहीं जाएगा तो आपको y direction की चिंता करने की जुरत नहीं है because 2D motion का मतलब यह होता है कि x direction की सारे parameter x direction को effect करेंगे और y direction की सारे parameter y direction को effect करेंगे केवल time दोनों में क्या रहेगा एक common parameter रहेगा then if we go for this situation तो मेरे को यह पता चल गया कि x direction में particle आगे नहीं जाए उसकी लिए final velocity क्या होनी चाहिए यह उसकी x direction की final velocity 0 होनी चाहिए in that case we can solve we know that using third equation of motion v square that is equals to u square plus कितना हो जाएका 2as on f we are applying it in x direction then v x square will be equals to u x square plus 2 x direction acceleration x direction displacement final velocity in x direction मेरको चाहिए 0 जबकी x direction में initial velocity कितनी है 3 तो यह हो जागा 3 का square plus 2 acceleration in x direction is minus 6 and displacement in x direction अपने को calculate करना है तो मैं displacement in x direction इसको उदर shift करता हूं तो this will be 12 displacement in x direction that is equals to 9 or displacement in x direction will be equals to 9 by 12 यह इसको में बोल सकता हूं this will be 3 by 4 3 by 4 का मतला हो जाएगा 0.75 0.75 3 by 4 0.75 तो result will be 11th का आजाएगा अपने पाद answer number 2 आजाएगा ठीक है चलते है अपने question number 12 पर a body of mass I am thrown upward with an angle theta the horizontal with velocity v while rising up the velocity of mass after t second will be okay good question तो हमारे पास यह situation है कि एक projectile को अपने fire किया है किसी angle पर theta पर यहां से मैंने इसको v velocity से theta angle पर fire किया है तो यह कहीं रस्ते में जब जा रहा है तब इसका t time पर इसकी जो velocity रहेगी उसका equation क्या रहेगा ठीक है अब मैं यहां पर अगर देखूं तो मेरे पास इसका horizontal यहां जो horizontal component रहेगा इसकी velocity कित्मीं दिरिखी हैं अपने को यू या वी ले लो तो यह कितना हो जाएगा वी cos theta हो जाएगा y direction में velocity हो जाएगी मेरे पास v sin theta अब मैं जानता हूँ कि इस जगे पर x direction का component horizontal या projectile motion में x direction का component जो रहेगा वो हमेशा constant रहेगा because x direction में कोई acceleration available नहीं तो x direction में जो velocity का final component रहेगा t time पर that will be equals to that will be equals to v u cos theta लिख लो या v cos theta लिख लो एक ही बात है v cos theta आख motion में v दिया हुआ है तो v से solve कर रहेगा पर हम यह जानते है that in y direction the acceleration due to gravity will be in downward direction और y direction की initial velocity f-ward है तो इसकी वज़े से y direction की जो velocity v y हो जाएगी उसको अगर मैं देखू then v y will be equals to u y plus of kya हो जाएगा 80 जिसको देखे तो u y की value कितनी दे रिखिया आपको v sin theta acceleration जो है that is g in opposite direction तो minus क्या हो जाएगा gt यह मेरे पास v x की value हो गई यह मेरे पास v y की value हो गई अगर मेरे को v बताना है तो किसी भी time पर v की other equation देनी है तो v will be equals to under root of क्या हो जाएगा v x square plus v y square then v will be equals to under root of यह हो जाएगा मेरे पास v x square plus v y square जिसको अगर अपना solve करने तो under root v x square का according इसका square तो this will be v square cos square theta plus v y square का मतलब है इसका square करना आप देको this will be v sin theta minus gt का क्या हो जाएगा whole square ठीक है यह a minus b का whole square नहीं इसको open कर देते हैं जिससे अपना answer बन जाएगा that will be under root of यह हो जाएगा v square cos square theta plus this will be v square sin square theta sin square theta plus यह हो जाएगा मेरे पास g square t square यह a square यह b square और minus of यह बन जाएगा मेरे पास 2 v sin theta into कितना हो जाएगा gt यह हो जाएगा a square plus b square minus 2ab अब जहां से देखे तो v square v square common sin square theta plus cos square theta 1 हो जाएगा तो यह पूरी term जो मन जाएगी वो कितनी मन जाएगी v square तो हमारे पास कुछ result ऐसा आना चाहिए v square plus g square t square minus 2v sin theta gt तो v square v square plus g square t square minus 2v sin theta into gt एक बहुत बढ़िया question 12th का answer आएगा हमारे पास third question number 12 answer number 3 चलाएंगे अपन अगले question पर यह particle moves in xy plane according to the law x जिकस तो kt दिरिखा है अपने को t and y जिकस तो अपने को दे रिखा है kt 1 minus क्या हो जाएगा alpha t यह बन रहा है where k and alpha are positive constant and t is time okay very good the trajectory of the particle will be trajectory of the particle तो आपने को यहाँ पर equation में अगर आपन देखे तो आपको y और x में relation पता करना है तो y और x में relation पता करना है तो यहाँ पर सब जगह पर अपन t को eliminate कर देते हैं और x की value रख देते हैं देखो यह kt लिखा हुआ है तो इसकी जगह पर मैं सीधा-सीधा क्या लिख देता हूं यह क्या हो जाएगा x 1 minus alpha और यह t लिखा हुआ है तो यहाँ से t की value क्या लिख स alpha upon k x square x minus alpha upon k x square ठीक है तो यह बन जाएगा मेरे पास answer number 13 का 2 एक बढ़िया question trajectory of the particle लदे अपन question number 14 पर a ball of mass m is projected from the ground with an initial velocity u okay और project from the ground mass m दे रिखा है at an angle of theta at an angle of theta with the vertical theta angle is from vertical one important point what is the change in its velocity of the between the point of projection and highest point of the trajectory है तो एक बहुत ही बढ़िया question है देखो क्या है इस जगह पर हमारे पास particle जो है वो कुछ initial velocity से project किया गया है initial velocity की value तुमको दे दी है कितनी u but बात यह है कि आपको यह जो angle theta दिया हुआ है this is from vertical vertical का मतलब यह हो गया इधर हमारे पास यह हो गया theta ठीक है जिसकी वजह से मैं अगर इसकी initial velocity का vector form लिखना चाहूं तो इदर मेरे पास कौन है this is x direction and this is let's say y direction इस u का इदर वाला component जो बनेगा वो मेरे पास हो जाएगा कौन u cos theta और इस u का इदर वाला component जो बन जाएगा वो कौन हो जाएगा u sin theta क्या हो जाएगा u cos theta इदर हो जाएगा u sin theta जिसकी according इसका initial velocity vector अगर लिखा जाए तो बन जाएगा मेरे पास u sin theta i cap अगर ये एदर से दिया जाता है जो normal projectile में होता है तो x direction का component u cos theta होता पर आपको एदर वर्टिकल से दिरुखा है ठीक है u sin theta i cap प्लस उदर वर्टिकल में बन जाएगा मेरे पास u cos theta ओन हो जाएगा जेक है अब मैं जानता हूँ कि particle जब move करता है तो उस time पर x direction की velocity constant रहती है और y direction की velocity decrease होती जाती है और topmost point पर इसके पास केवल और केवल x direction की velocity बचेगी only x direction velocity will be there तो x direction की velocity की अगलिया अगर मैं इस जगे पर बात करूँ तो ये कौन बचेगा मेरे पास u sin theta बचेगा इस जगे पर और y direction 0 हो चुका है इस time पर अगर मैं velocity की equation दिखना चाहता हूँ then final velocity of the particle will be equals to this is u sin theta कौन हो जाएगा i cap y direction 0 हो जिया अब आपको बताना है what is the change in velocity change in velocity का मतनब आपको ये बताना है final velocity minus initial velocity then change in velocity that is final velocity vector minus क्या हो जाएगा initial velocity vector final velocity minus initial velocity को अगर अपन चलते हैं तो v minus final velocity minus initial velocity change in velocity between the point of projection and highest point तो highest point minus highest point minus highest point velocity minus initial point velocity जो बन जाएगा मेरे पास minus और ये भी कितना हो जाएगा minus यहां से अगर मैं इसको देखू तो ये cancel हो गया और v minus u vector जो हो जाएगा उसकी value हो जाएगी minus u cos theta j cap या मैं अगर इस change को बोलूं तो this will be u cos theta in magnitude बट इसकी direction जो रहेगी वो क्या रहेगी minus j cap रहेगी u cos theta minus j cap u cos theta minus j cap का मतलब ये हैं कि u cos theta will be the magnitude and direction will be negative j negative j का मतलब negative y negative y का मतलब ये direction रहेगी मेरे पास downward direction then we can see this will be u cos theta in downward direction एक बहुत ही बढ़िया question 14th का answer आएगा मारे पास one this result will be u cos theta downward this angle is from vertical ये आपको लोग को जान रखना है चलो u cos theta downward next question number 15 question number 15 friction coefficient depends on friction coefficient depends on हमें friction force नहीं पुझा है में friction coefficient पुझा है और friction coefficient जो होती है वो material की property होती है और जो surfaces एक दूसरे से contact में आ रही है उनकी property होती है then friction force depends on external applied force नहीं material की surface की property है velocity of the object नहीं normal reaction of the object roughness of the context surface context surface की property है friction coefficient जिसको अपन angle of report सी भी दिखता हैं कि अगर अपन एक object को ऐसा tilt किये एक incline को tilt किये जा रहा है तो किस जिगह पर object चलना शुरू हो जाएगा that angle 10th theta of that angle will be equals to friction coefficient जो angle of repose भी कहलता है theta is angle of repose चलो question no.16 पर चलता है which is not unit of force तो Newton तो होती है Newton में 9 भी होती है और उसके आगे अगे अपन चले तो म से अगर अपन चलते हैं म एक अकरड़िंग तो this will be kg and this will be meter per second square kg into meter per second square यह भी होती है यह जो हो जाएगा this is not the unit of force answer नमबर 3, 16 का आंसर नमबर क्या रहेगा, 3 रहेगा, next, question number 17, if the surface is smooth, then net force on 3 kg object will be, अदर यह पूरी surface smooth है, तो आपने पास 3 kg object पर net force कितना रहेगा, यह अपने को calculate करना है, उसके लिए अगर अपने चलें, तो 20 N का force लग रहा हैं, यह total जो mass है, वो कितना है मेरे पास, that is 5 kg, जिसकी वज़े से इसका acceleration अगर मैं देखूं, तो यह हो जाएगा मेरे पास कितना, that is, F is equals to M A, अगर मैं यूज कर लिता हूं, then, यह force, supplied force कितना है, आपने पास, applied force कितना है, 20, that is 5 into A, यह acceleration जो हो जाएगा, वो 2 kg की वज़े से इधर की तरफ normal reaction act करेगा, और this will be the force which will be deriving or driving the 3 kg block, इसका FBD बनाए, तो 3 kg पर इधर की तरफ यह force लग रहा है, जिसका नाम N है, और यह 3 kg और इसका acceleration A है, पर acceleration कितना हो चुका है, आपके पास, 4, तो फिर से मैं इसकी अगर लिखूं, तो N will be equals to कितना हो जाएगा, 3 into A, N will be equals to 3 into acceleration की value कितनी है, 4, तो this will be 12 Newton, 12 Newton will be the answer of question number 17, 12 Newton, 17 का answer 2, चलते हैं अंगले question पर, तो next question यह बोलता है, if a triangular wedge is moving with constant acceleration A, such that block is at rest relative to wedge, then A is, यह हमरे पास wedge जो है, यह move कर रहा है, triangular block है, जिसका एंगल 37 degree दिये हुआ है, and we need to find this acceleration A, so that this block remains at rest with respect to wedge, तो यह इसके respect में, यहाँ पर हमारा observer है, और इसके respect में यह rest पर है, तो यह accelerated frame हो जाएगा, non-inertial frame हो और अगर आपन यहाँ पर देखें, तो अपने पास इस पर कौन-कौन से force act कर रहे हैं, यहाँ पर इस object पर इधर की तरफ normal reaction force act करेगा, downward direction में इस object पर, downward direction में object पर क्या रहेगा, mg रहेगा, पर क्योंकि आपका frame accelerated है, उस case में इस object पर पीछे की तरफ जो force लगेगा, that will be pseudo force and it will be equals to ma, अगर अपन यहाँ पर देखें, तो angles की बात करें, यह angle अगर theta है, तो यह angle भी theta रहेगा, जिसकी वज़े से vertical की साथ बनने वाला यह angle भी जो रहेगा, वो क्या रहेगा, theta तो हमारे पास हम लोग को एक ही value पता करनी है, जबकि forces इस तरह से act कर रहे है, that this is vertical, इस direction में हमारे पास n act कर रहा है और n का angle जो है, यह theta है, इदर की तरफ कौन है मेरे पास ma और इदर की तरफ कौन है मेरे पास mg, इस n का इदर वाला component बन जाएगा मेरे पास कौन, n sin theta, ठीक है, तो equilibrium है, इसके respect में यह rest पर है, तो rest पर है, तो rest में अपन इसकी equilibrium की equation लिख सकते है, that n sin theta will be equals to क्या हो जाएगा मेरे पास ma और n cos theta will be equals to कितना हो जाएगा मेरे पास mg, dividing these two equations I can see, m से m cancel, n से n cancel, यहाँ देख सकता हूँ, 10 theta will be equals to कितना हो जाएगा, a by g और अगर मैं a की equation बोलो तो कितना हो जाएगा, g 10 theta और theta की value आपको कितनी दिरिखी है, that is 37 degree, g यह हो गया 10 और 10 37 की value होती है, 3 by 4, 10 37, तो 4 से 10 को cancel करता हूँ, 2.5 times और 2.5 into 3 जो हो जाएगा, मेरे पास कितना, 7.5 तो अपना answer आजाएगा, 7.5 meter per second, question number 18, answer number कितना हो जाएगा, 4 ठीक है, चलते है, question number 19 पर, अगला question, if object and the system are at rest, then mass of B will be, यह सारे object जो हैं, यह सब rest पर हैं, तो सब equilibrium में हैं, तो आपको B का mass बताना है, B का mass बताने के लिए अगर अपन चलते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले, इस पर इधर की दरफ normal रहेगा, vertical direction में इधर normal और इधर mg cos theta रहेगा, वो तो आपको किसी दर ऐसे यहाँ पर effect नहीं कर रहे हैं, because these are normal to the inclined plane, इस side में जो रहेगा, वो हो जाएगा, मेरे पास mg sin theta, जिसमें values पुट करें, तो m की value 10 हो गई, यह हो गया, मेरे पास g और यह हो जाएगा, मेरे पास कितना, sin theta, that is sin 30, sin 30, sin 30 की video हो जाएगी, मेरे पास कितनी, 1 by 2, 1 by 2 की according यह result बन जाएगा, मेरे पास 5G, यह हो गया 5G, 5G जो बन रहा है, इधर force है, इधर मेरे पास क्या है, tension है, तो यह T जो है, इस 5G force को balance करेगा, जिसकी वज़े से एक equation तो मेरे पास बन जाएगी, T की value कितनी हो जाएगी, 5G, अब हमें चलते हैं, यह T ऐसे रहेगा, यह T ऐसे रहेगा, यह T मेरे पास ऐसे रहेगा, इधर की तरब मेरे पास हो जाएगा, 2T, यह इधर की तरब मेरे पास कितना हो जा है तो यह जो पुली है इसके ऊपर दोनों साइड में इधर से और इधर से दोनों साइड में कितना है T और T है टेंशन है इस पर डानवर्ड डारेक्शन में जो नेट फोर्स लगना है वो कितना लगेगा 2T लगेगा अगर अपने पास देखें तो 2T will be equals to capital M into कितना हो जाएगा G चलो 2 T की value अपने पास पहले से कितनी आई है 5G आई है that is equals to M into कितना हो जाएगा G G से G cancel और M की value कितनी हो जाएगी 5 into 2 that is 10 एक बढ़ी हा question तो answer will be fourth M will be equals to 10 kg 10 kg question number 90 if all surfaces are smooth then acceleration of 5 kg block will be चलो यह भी अच्छा है अगर यहां पर सारी surfaces smooth है तो अपने को इस 5 kg का acceleration पता करना है तो 5 kg का acceleration जो रहेगा वो 5 kg का acceleration अगर A है तो इस A की value अपने को पता करना है ठीक है but the point is यह 5 kg चल किसकी वजह से रहा है तो यहां पर मैं देख लाता हूँ कि यहां पर जो tension है उसकी वजह से यह 5 kg move करेगा जिसकी वजह से मेरे पास एक equation बन जाती है वो यह हो जाएगी कि T will be equals to 5 into कितना हो जाएगा A F बराबर MA and this T will be responsible for motion of that 5 kg block ठीक है चलो आगे यह tension action reaction में ऐसे रहना है यह tension ऐसे है यह tension ऐसे है यह tension ऐसे है यह tension ऐसे है इधर हो जाएगा मेरे पास 2T और यह भी हो जाएगा मेरे पास 2T वाप इस से वह concept इस पुली पर उपर की तरफ net force कितना है 2T तो downward direction में कितना force रहेगा 2T अब अगर अगर आपन यहाँ पर देखें तो constraints के according अगर आपन चलें तो इस block को हम बोले तो इस block पर लगने वाला उपर की तरफ force कितना हो चुका है that is 2T और इसमें tension double हो गया है tension double होने की वज़े से इसका जो acceleration रहेगा वो आदा रहेगा means यह जितनी acceleration से चल रहा है उसके आदे acceleration से यह चलेगा यह constraint rule है इसको अगर पर इस तरह से देखें कि यहाँ पर यह string जितनी distance travel करेगी पर यह क्योंकि fold हो रही है इस पुली पर ऐसे fold होके आई हुई है तो अगर यह x distance travel करती है तो यह वाला जो block रहेगा वो x by 2 distance ही नीचे आएगा क्योंकि यह x distance इस पुली पर move होगी तो x by 2 इधर रहेगी और x by 2 इधर रहेगी जिसकी वज़े से यह जो point है यह पुली है यह किवल x by 2 distance नीचे move करेगी जिसकी वज़े से अगर इसका acceleration a है तो इसका acceleration कितना रहेगा a by 2 रहेगा क्योंकि इसकी distance traveled की आदे distance यह travel कर पा है इसको अपन short में इस तरह से देखते हैं कि यह आपर tension जो है वो double हो गया तो इसका acceleration कितना हो जाएगा आदा हो जाएगा जब तक कि single string से सारा connection चल रहा हो ठीक है तो यह कुछ situation अपने को बन चुकी है यह block कितने का है 10 kg का block है इस पर downward direction में जो force रहेगा वो कितना रहेगा 10 g रहेगा अब इसकी equation लिख देते है doubtment में कितना है 10 g minus का कौन हो जाएगा ऊपर कौन है अपने पास 2 t that is equal to value कितनी हो जाएगी यह this will be 10 into कितना हो जाएगा a by 2 आगे this is 10 g minus 2 t की value 5 a है तो 5 a रुखूंगा तो यह कितना हो जाएगा 10 a हो जाएगा that is equals to यह कितना हो जाएगा मेरे पास 5 a तो यह बन गया 5 a यह को इदर लेकिया आता हूं तो 10 and 5 this will be 15 a that is equals to कितना हो जाएगा 10 g हो जाएगा 5 से cancel करते है यह 2 times c हो जाएगा 3 times a की value जाएगी वो क्या जाएगी 2 by 3 g a will be equals to 2 by 3 g एक बड़िया question देखे 20 का answer number हो जाएगा 2 by 3 g answer number first चलते है अगले question 21 a chord is used to lower vertically a block of mass m एक m mass का block है मेरे पास इसको अपन एक रसी से क्या कर रहा है एक chord is used to lower this block इस block को अपन नीचे लेके आ रहे है और कितनी distance तक by a distance of d d distance तक अपन इसको नीचे लेके आ रहे है with a constant downward acceleration of g by 5 इसको ऐसे g by 5 downward acceleration से अपन इसको नीचे लेके आ रहे है then we need to calculate work done by the chord रही है जब इसको नीचे की दरफ move किया जा रहा है तो इस पर downward direction में force जो रहेगा वो कौन होगा mg ऊपर की दरफ जो रहेगा वो string का कौन रहेगा tension और सबसे पहले तो मैं tension calculate कर देता हूं कि string का tension कितना है वो कितना हो जाएगा equation कैसे लिखेंगे mg minus ऊपर की दरफ force कितना है हमारे पास t that is equals to m into a acceleration कितना है g by 5 यह equation कैसे लिखी हुई है acceleration downward direction में तो यह force dominate करेगा तो this force minus that force that is equals to m into a mg minus t that is equals to m into a जिसके according अगर अगर अपन देखे तो इसको इधर उदर shift करता हूं तो t की value हो जाएगी mg minus mg by क्या हो जाएगा 5 यह t की value बोलो तो यह हो जाएगा मेरे पास कितना 4 mg upon कौन हो जाएगा 5 यह तो हो गया tension अब अगर अगर अपन बात करें तो work done by chord का मतलब होता है इस chord या इस string की वज़े से work done calculate करना है तो work done by chord का मतलब होता है work done by tension अब tension act कर रहा है इधर की दरफ और displacement हो रहा है इधर की दरफ यानि की tension का work done negative रहेगा तो यहाँ से वैसे तो अपने पास answer सीधा negative आना चाहिए जो एक ही option है यह calculate कर सकते है अदरवाइस नहीं तो work done is basically f vector dot क्या होता है s vector जिसमें f तो हो गया t displacement हो गया d और अगर आपन देखे तो cos इन दोनों की बीच में वनने वाला angle 180 degree है t की value 4 mg by 5 displacement हो गया d cos 180 की value minus 1 तो यह हो जागा मेरे पास 4 by 5 minus 4 by 5 mgd answer जो रहेगा that will be 21 का 3 रहेगा रहेगा रहे है चलते हैं अगले question पर 22 पर a force of this x on a particle which displaced the particle by this displacement work done by this force work done by force अपने को calculate करना है work done जो होता है वो क्या होता है f vector dot क्या होता है s vector force कितना दे रिखा है तुम लोग को that is 6i plus का कौन है 2j minus का कौन है 3k displacement दे रिखा है मेरे को कितना 2i minus 6j plus का यह 0 है तो dot product करेंगे अपने इन दोनों का f vector dot क्या हो जाएगा s vector dot product होता i वाले का i वाले से multiplication j वाले का j वाले से multiplication तो 6 or 2 यह हो जाएगा मेरे पास 12 और यह minus of 6 or 2 क्या हो जाएगा 12 यह 0 है तो यह plus का 0 तो 12 minus 12 यह कितना हो जाएगा 0 then work done by the force will be equals to 0 तो 22 का answer आजाएगा work done by force is 0 answer number 2 एक बढ़िया और simple question चलते है question number 23 3 पर a block of mass I am moving with velocity V on a smooth surface collides with the spring as shown in this diagram the maximum compression in the spring will be देखो अभी अगर अपन देखें तो सब कुछ smooth surface है और सब कुछ systematic है उसमें यह block अभी कुछ kinetic energy से चल रहा है spring अभी expanded रहेगी अगली situation गे रहेगी कि मेरे पास जब block रहेगा ये block इस spring को पूरी तरह से क्या कर देगा compress कर देगा और यह यहाँ पर आजाएगा जिसमें spring का compression कुछ x हो जाएगा and that is maximum compression maximum compression की time पर block पूरी तरह से किस पर आजाएगा rest पर आजाएगा okay इसे केस में अगर आपन देखे तो अपने को कोई भी non-conservative force नहीं दिया हुआ है और non-conservative force नहीं है तो हम लोग mechanical energy conservation apply कर सकते हैं mechanical energy conservation यह बोलता है कि initial kinetic energy plus initial potential energy that is equals to final kinetic energy plus final potential energy initial kinetic energy को देखें तो यह चल रहा है तो यह कितना हो जाएगा half mv square initial potential energy system में spring expanded है तो वैसे भी इसमें कोई अभी potential energy store नहीं है आगे final case में block rest पर आ रहा है तो block की kinetic energy कितनी हो जाएगी 0 और spring पूरी compressed हो जाएगी spring compressed हो जाती है तो spring में जो stored potential energy होती है वो हो जाएगी half kx square जहां पर इस x की value अमने को calculate करना है तो यह 00 यहाँ पर 1 by 2 से 1 by 2 cancel हम अगर देखें तो इस k को नीचे बेज़ देता हूं then x square will be equals to m by k into कितना हो जाएगा v square यह अगर मैं x की value पता करूं तो यह हो जाएगा under root of m by k into kya हो जाएगा under root of m by k into v under root of m by k oh जान रखना है यह वाला नहीं है this is under root of m by k into कितना रहेगा v ठीक है 23 का 23 का answer number आएगा 3 चलेंगे अपन अगला question पर 24 पर 24 an object of mass m completes the vertical circle of radius r ठीक है the difference of maximum and minimum tension in the string ठीक है यह अपने को calculate करना है उसके लिए अपन minimum case लेते हैं minimum case यह होता है कि एक object अगर vertical circle complete कर रहा हो तो इस lowest point पर tension maximum रहता है this is t max इस जगे पर इसकी initial velocity जो रहती है वो रहती है root 5 gr ठीक है इस पर downward direction में रहेगा कौन mg अब यह object ऐसे vertical circle में जा रहा है और vertical circle पर topmost point की जो condition रहती है इस जगे पर string में tension जो हो जाता है वो क्या हो जाता है zero हो जाता है tension topmost point पर minimum tension रहेगा string की नीचा आने की tendency रहेगी तो इस topmost point पर minimum tension रहेगा और केवल अगर vertical circle complete हो रहा है उस time पर topmost point पर tension जो रहता है वो कितना रहता है जीरो रहता है ठीक है तो t minimum की value जो हो जाएगी वो तो कितनी हो गई है जीरो अब अपने को t maximum की value calculate करनी है t maximum lowest point पर रहेगा और particle circular motion में तो circular motion की equation लिखेंगे वो हो जाएगा मेरे पास center की दरफ equation t max minus हमारे पास कौन हो जाएगा downward direction में mg that is equals to m u square upon क्या हो जाएगा r और यह circular motion equation है कि center की दरफ net force जो रहेगा वो किसके बराबर रहेगा mv square upon r के बराबर रहेगा this is centripetal force t max की value calculate करनी है minus का यह mg है that is equals to m upon यह r है और u की video देखें तो u जो हो जाएगा मेरे पास कितना हो जाएगा u का square this is 5g r r से r cancel this is 5 mg इसको इदर बेज़ देता हूं तो यह जाएगा t max यह जो बनेगा 5 और 1 6 mg ठीक है और आपको यह बताना है कि यह tension का difference difference of maximum and minimum tension तो maximum और minimum tension का मतलब आपको t max minus t min बताना है t max की value 6 mg है और t minimum की value 0 है तो difference कितना रहेगा हमारे पास that will be 6 mg तो 24th का answer आएगा हमारे पास 4 the difference of maximum and minimum tension will be 6 mg चलेंगे अपन question number 25 25 block of mass I am initially at rest ठीक है is attached with the spring of spring constant k यह भी ठीक है and free end of the spring is dragged by constant velocity v ठीक है the maximum elongation in the spring देखो मैं इसको यहां से पकड़कर ऐसे v velocity जी खीच रहा हूँ तो अब spring खीचना शुरू होगी spring खीचना शुरू होगी तो spring में restoring force act करेगा वो होगा spring force f that is equals to क्या होता है kx होता है ठीक है अब अगर अगर अपन देखें तो हम लोग को यह बताना है कि spring में maximum elongation कितना होगा maximum elongation का मतलब यह सबसे जादा कितनी expand हो सकती है उसकी अपने को बात करनी है कितनी expand हो सकती है उसकी लिए अगर अपन देखें तो maximum expansion spring में तब होगा मैं maximum expansion spring में तब होगा जब मैं इसको V से खीच रहा हूँ और उस टाइम पर यह वाला जो point है यह भी कितने से चलने लग जाए वी से चलने लग जाए यह दोनों points अगर V से जा रहे हैं तो उसके पाद यह spring खीचना बंद हो जाएगी अभी यह point की velocity जादा है और यह point की velocity कम है block के साथ वाला point rest पर है इदर इसको खीच रहे है तो अभी spring खीचेगी जिससे इसकी दृद्रे velocity बढ़ेगी इसकी velocity दृद्रे बढ़ रही है तो इस time पर यह वाली velocity आगे की velocity जो है वो ज्यादा है मेरे पास velocity यह ज्यादा है तो यह velocity दृद्रे बढ़ेगी पर यह अभी ज्यादा है तब तक spring क्या होती जाएगी खिचती जाएगी पर एक point ऐसा आएगा जब इन दोनों की velocity क्या हो जाएगी equal हो जाएगी यह V-valocity से चलेगा और यह भी V-valocity से चलेगा और spring जो है वो maximum expand हो जाएगी इस time पर इस block पर work किस नहीं किया है वो work किया है spring force ने और spring force क्या होता है kx होता है applying work energy theorem work energy theorem यह बोलती है कि work done by all the forces that is equals to change in क्या रहेगा kinetic energy work done by all इस पर कौन act कर रहा है भी spring force main work कर रहा है normal और mg तो displacement के perpendicular direction में है तो उनका work तो 0 हो जाएगा work done by spring force इसकी kinetic energy कहां से कहां तक change होई जीरो से लेकिए half mv square तक तो half mv square kinetic energy change होगी spring force का work done spring force kx है और इसका work done जो रहता है वो कितना रहता है हमारे पास that is half kx square that is equal to half क्या हो जाएगा mv square half से half cancel अगर मैं x square की बात करो तो यह कितना हो जाएगा m by k into कितना हो जाएगा v square या x की अगर अपन बात करें तो under root of यह हो जाएगा m by k into कौन हो जाएगा v square under root होगा तो v बहार लेंगे तो इसका भी answer आएगा under root m by k into v under root m by k into कितना हो जाएगा v 25 का answer रहेगा 2 एक बढ़िया पेपर अपने discuss किया और मैं उम्मीद करता हूँ आपका पेपर अच्छा हुआ होगा this is for today thank you very much hello students मैं दयाल चोदरी टीम चल्सी टीम केमिश्ट्री आज यहां पर आपन टेक्नो का 11th क्लास का पार्ट यहां discuss करने जा रहे हैं एनेक्स इस क्यों से नमबर 26 एनेक्स इज प्रोडूस्ट बाइदी फॉलोविंग स्टेप आपको यहां पर एनेक्स को प्रोडूस्ट करने के लिए यह तीन रियक्शिंस दीगी है हाउ मच मेटल इस रिक्वाइड या कंजूम टू प्रोडूस्ट टू जीरो शिक्स ग्राम ओफ एनेक्स तो यह बताना चाहरा है कि टू जीरो शिक्स ग्राम यह आपको बनाना है इसके लिए यह कितना सही है इसका वेट आपको यहां पर फाइंड करना है तो सबसे पहले तो इस च्वेंटरां यहां पर यूज होगी जैद रकड़ना जब भी इस परकार के सिक्वेंसिल की उसन रियक्शन के किसन अधिन उनके अंदर लास्ट आप से सुरू करते हैं इस होगी इस टाइक अमेटरी यूज होने का मतलब है बेलेंस सिक्वेशन मस्ट अस्टा कर ए लगए न हैं कि इसका 206 में कितना मौल हुआ तो 206 मौल कैसे निकालेंगे wayt लेट अ नेक्स का मौलर मास निकालो 5 एनेक्स का मौलर मास कितना वा एन का तो कितना है 23 और ये कितना हुआ 8085 एक तरह तो कितना आगया 103 तो अपना इसमें 10 increase करेंगे तो यह दो मौला गए और यह दो मौल बना लिए इसके कितने मौल सही है वो पता लगाए तो बिल्कुल सिंपल सा है आपको इसके मोल सही है M3 X8 तो इस टाइकोमेटरी का डिवाइड कर दो N X N N X यह N है स्मोल N N X इस टाइकोमेटरी कितनी आगे इसकी 8 तो आपका यह कितना जाएके कितने मोल आए थे यह 2 मोल यह कितना है 4 तो 1 by 4 मोल आगे तो यह आपका हो जाएगा 1 by 4 मोल अब इसका 1 by 4 मोल चाहिए इसका 2 मोल बनाने के लिए अब अपन यह देखेंगे इसका 1 by 4 यह आगया यहापे वो ही तो बात है यही से तो बन गया है था यह 1 by 4 मोल बनाने के लिए MX2 कितना चाहिए रेक्शन पहले से बैलेंस कोई दिकत है नहीं हाँ वेलेंज भी करना होगा तो मेटल तो बेलेंज से इसको विलेंज करना 3-2-6 बैलेंज से दोन वेलेंज तो आवा जाहिए तो यह निकालते है अपने कितने मौल चाहिए तो एन-म-X टू अपन इस्टेगोमेटरी और यह कितना जाएगा एन एम 3x8 अपन इस्टेगोमेटरी तो एन mx2 कितना जाएगा यह कितने मॉल दिये हैं यह वाले 1 by 4 into 3 यह उदर जाएगा तो उपर चला जाएगा तो 3 by 4 पॉर मोल आ गई अब इसके 3 by 4 मोल अब कहां से यह बन गई है यहां से तो आए 3 by 4 मोल अब इसकी स्टोगमेटरी दोनों की सेम है तो यह भी कितना चाहिए 3 by 4 मोल चाहिए तो इसका वेट कितना आ गया वेट क्या होता है मोल इंटू मोलर मास तो वेट कितना आ गया 3 by 4 वेट कितना है मोलर मास देख लो इसका 56 56 का इसमें देंगे डिवाइड तो कितना आ गया 14 14 को सब्सक्राइब करें तो कितना जागा 42 ग्राम कि पापका आंसर कौन सा जागा इसमें फास्ट नेक्स क्यूशन की बात करें यहां पर एक नगेट ऑफ गॉल्ड एंड क्वाड्ज वाज फांड टू कंटें यहां पर क्या दे रखा एक नगेट दे रखा है जिसके अंदर है गॉल्ड है एक्स ग्राम और वाई ग्राम क्वाड्ज है तो देखो यह समझो गॉल्ड है एक्स ग्राम क्वाड्ज है वाई ग्राम यह जो आपका नगेट बन गया यह कितना बनेगा दोनों का एक्स प्लस वाई ग्राम अब वोल्यूम तो बतले गए नहीं वोल्यूम वही रहेगा तो आप सिंपल से देगे इसका वोल्यूम निकालो तो देंसिटी क्या होती है वेट अपॉन वोल्यूम तो वोल्यूम क्या हैगा मास अपॉन डेंसिटी त कि इसका मास एक्स प्लस वाई और देंसिटी कितने देर खेश की तो कौन सांस्व रही है कि फर्स्ट आंस्व आ जाएगा यहां नेक्स्ट क्यूशन की बात करें कि इन एन और्गेनिक कंपाउंड आफ मॉलर मास ग्रेटर देन हंड्रेट यह करां मॉलर मासं और से बढ़ा है करव इस और इसके अंदर जो कमपाउंड उसमें सिर्फे कार्बन है ईड्रिजन और नाइट्रोजन और कार्बन इस शिक्स्टाम थी परसंटेज ऑफ्टाइज ऑफ एक्स सपोज करो कार्बन का प परसंटेज हाइडरोजन से 6 तेम है तो कार्बन का परसंटेज एक से इसका वाई है रोगो कितने टाइम है 6 तेम 6 अपन 1 हो गया यह 6 तो एक्सिस घष्ट्टू क्या हो गया 6y राइट फिर आगे दो क्या कहा रहा है वाइल दी सम और परसंटेज ओप कार्बन एंड हाइडर एक्स की वेलू रख दूम है यहां से 6y प्लस y एक्वल टू 1.5z तो यह कितना हो गया 7y 1.5z तो यह कितना हो गया 14y इसको 2 से मल्टिप्लाई कर दो तो यह भी कर दूंगा 3z तो y अपन z यह कितना आ जाएगा आपका 14y जैड़ ऑइपन y करते हैं क्योंकि इसमें y निचे है तो यही करते हैं जैड़ आपकों य उद्वाई तो y उदर जाएगा तो 3 ए-14 भाई 3 एसे yyy करें तो one by one hydrogen ka hydrogen के साथ तो अपने को देखू हो यहां पे लेना है कारवन यहों इसके लिए तो XYY वो कितना दे रखा है इसके लिए अपन बात करेंगे YYY और इसके लिए बात करेंगे अपन ZYY तो XYY कितना दिया है आपका XYY 6 रेशो YYY 1 और ZYY यहां से निकाला इता अपने कहा गया यह रहा 14 भाइ 3 अब 3 से मुल्टिप्लाइ कर दें सबको तो यह 18 रेशो 3 रेशो 14 अब इनमें इनहीं के मॉलर मास का डिवेट कर दें इसका मॉलर मास कितना है इसका मॉलर मास कितना है 14 यह वन आ गया यह 3 आ जाएगा और यह कितना जाएगा 3 वाइट टू से मुल्टिप्लाइ कर दें सबको यह 6 आ जाएगा यह कितना जाएगा टू से मुल्टिप्लाइ किया न तो यह तो 3 रहेगा ठीकर 2 से 2 कर जाएगा यह 6 आ जाएगा और यह कितना जाएगा टू तो यह कितना है 3 रेशो 6 रेशो 2 तो C3 H6 और N2 इनको जोड़ लो 12Y इंटू 3 प्लस 1 इंटू 6 प्लस 14 इंटू 2 तो यह कितना आ गया 70 तो जश्ट उपर करना है तो इसको जश्ट उपर बनने के लिए सबकी नमबर डबल कर दें 2 से मुल्टिप्लाइ कर दो क्योंकि इंटू इंटू इंपिर्कल फॉर्मूला तो एंट की एक से बड़ी डिजिट डूंड नहीं है और वह भी नियरेस्ट पहली लिस्ट वाली तो यह 1 एंट की वन से बड़ी तो वह 2 रख लूं तो यह कितना जाएगा इसके लिए मॉलर मास जबाएगा तो इसका जो मास आएगा मॉलर मास वह कितना जाएगा 17 into 2 तो यह आजाएगा 140 ग्राम तो 140 ग्राम में कौन सा जाएगा सेकेंड नेक्स क्यूशन की बात करें 29 की क्यूशन पर बात करते हैं आपन वन मॉल ओफ आइरन मॉल रिएक्ट कम्प्लीटली 0.65 ओट टू गिव मिक्सर ऑफिरस ऑक्साइड एं फिरिक ऑक्साइड मॉल रेशियो और फिरिक ऑक्साइड इस मॉल का रेशियो निगालना है तो सबसे पहले तो देखो आपका जो आईरन है वो oxygen से reaction करके बना रहा है FEO और iron ही oxygen से reaction करके बना रहा है FEO अगर इसको valence करने पर आएं तो यह तो आ जाएगा 3 by 2 अर यह अपना जाएगा कितना डू वैसे इदर यह एए विलेंस है तो यह महलों कि यह तो एक बनेगा तो यह एक बन जाएगा राइट इदर की बात करें यह कितना है 1-x क्यों टोटल तो आईरन वन मोल था वन में से यह 1-6 मालो अगर यह 1-6 देखो यह 2 जाता है तो यह 3 by 2 अगर यह 1 जायेगा तो यह 3 by 4 लेकिन यह 1-6 जायेगा तो 3 by 4 1-x और यह कितना 2 जायेगा तो एक बनेगा और अगर 1 गया तो यह 1 by 2 1-x अब दूसरी चीज देखें ऑक्षिजन ही आपर कितना है तो x by 2 मोल तो इसके हो गई प्लस 3 by 4 1-x मोल यह लगे टोटल कितना ही है 0.65 यहां से इसको सॉल करेंगे x by 2 2 प्लस 3 by 4 माइनस 3 x by 4 इसको सॉल करेंगे तो यहां से x की विलू आपकी क्या हैगी 0.4 इसका मतलब यह तो कितना बनने वाला है एक सी बनने वाला था 0.4 मोल बनेगा और यह कितना बनेगा तो वह यह कितना बन गया 1 by 2 1-0.4 तो 0.6 by 2 तो यह 0.3 मोल बनेगा तो अपने को पूचा है फेरस ओकसाइड के मोल का और फेरिक ओकसाइड के मोल का रिशो तो यह तो 0.4 यह 0.3 तो यह आ जाएगा 4 by 3 मतलब 4 रिशो 3 कौन सा अंस्वर चला जाएगा यहां पर सेकेंड नेक्स्ट क्यूशन की बात करते हैं तो यह 500 ml of 0.1 मोलर के सी एल 200 ml of 0.01 मोल सोडियम नाइटरेट एंड 500 ml of 0.1 मोलर एगनो 3 वाज 59 मिक्स्ट इन सब को मिक्स्ट कर दिया इसमें के सील भी आ गया थै ने न तरी वी आ गया और अघ यह 30-yr और आध और अध्य वालिम कितना आ गया यह तोटल वोलिम देख लो 500 तो यह हो गया 200 ऑया 700 500 यह यह हो गया module हो गया है वन अंड्रेट ट्वाइल एमल कि बोला जाए तो इसको बोल सकता हूं वन पॉइंट टू लिटर अगया यह अब अपने को कंसंट्रेशन निकाल लिए मोलरिटी तो मोलरिटी का फॉर्मूला क्या होता है मोलरिटी मौल सॉप सॉल्यूट अपन वॉल्यूम अगर यह लिटर में हैं यह तो सबसे पहले तो अपने को किस की देखनी है पोटेशियम की आपको कंसंट्रेशन चे मोलिब दीए और वोल्यूम दिया है और आपको बता है मौल कैसे निकाल तर्षाय निकालने हैं तो तो वो क्या होता है माइस एंटू वोल्यूम लिटर में यह मोल आ गया तो does कोश्चिम का देखना है के फ्लस तो इसका अगर एक मौल हां तो वन मौel ही इसके किक अंदर के प्लशें वन मॉली कील माइस घुलियर तो के प्लस के मॉल कैसे इसकी monarity कितनी है 0.1 यह कितना है 500 एमल लिटर में बदल दो 10 दी पावर मैंस 3 तो यह कितना है यह 0.05 मॉल आगे यह नहीं आगे आगे अब इसके molarity कैसे निकालो गई molarity of potassium तो इसके mol upon total volume, total volume कितना है 1.2, अगर इसको solve करेंगे तो यह आप कहा जाएगा approach 0.04 के निरवाई 0.04 तो ऐसा option किसमे है पहला option भी यह है potassium, इसमें भी 0.04 इसमें भी 0.04 इसमें 0.05 तो यह एकट गया अब और चेक करते हैं दूसरा चेक करें चलो कलोराइड का ही चेक कर लेते हैं या sodium का कर लेते हैं तो देखो इस टोगिमेटरी इनकी सेम है सेम रेशियो में यह इनवल हो रहे हैं अगर यह वन मोल है तो वन मोल सोडियम है इसमें वन मोल ही क्या है आपका नाइटरेट है तो आपको यहां पर क्या करना है मोल निकालने है सोडियम के तो वही मोलरेटी इंटू वोल्यूम अम मोलरेटी कितनी है मोलरेटी देखे 0.01 है sodium nitrate में और यह कितना है 200 है मैं तो यह कितना आजाएगा लगोगे 0.10 to the power minus 3 0.002 काफी कमाएगा अब यह 0.02 है तो इसके अब मॉलरेटी निकाल लो sodium की कैसे मॉल अपॉन तो यह 0.0025 है यह 0.0025 है यह आप समझे ना यहां लिख रहा हूं 0.0025 मॉलरेटी आगी तो 0.0025 किस्प है sodium की यह तो नहीं तो नहीं है क्योंकि बड़ी डिजिट का डिवेट लग रहा है थोड़ा डेटा कम होने वाला है तो यह आप का आएगा 0.0016 तो यह जाए लगा अब इसका मतलब और किशी महसा है नहीं तो आप कांसफर कौन सा होजाएगा शेकड वैसे आप नाइट्रीट की निकालना था है तो नाइट्रीट में यह मोल बी जुडएंगी कि दो जगा नाइट्रीट है इसके भी मोल निकालने और यह वाले मोल भी जुड़ेंगे जैसे नाइट्रेट की आपको निकालनी हो तो नाइट्रेट के मोल निकालने के लिए इसको लिटर में बदलना पड़ेगी इदरवाले को 10 दिपार माइनस 3 तो यह कितना जाएगा 0.05 प्लस 0.002 हो गया इसको जोड़ देना तो यह 0.052 आजाएगा अभी इसका निकाल ले ना इसमें मोल भी निकालनी है तो 0.052 के अंदर 1.2 का डिवाइट कर देना तो यह आजाएगा आपका कितना जाएगा 0.0 0.043 3 second answer चला जाएगा next बत करें what is the ratio of mass of an electron electron का mass कितना होता है 9.1 into 10 the power minus 28 gram proton का कितना होता है 1.67 into 10 the power minus 24 gram solve कर लेना ये एप्रोक से ये आ जाएगा तब खांसर कौन से हो जाएगा third next question की बात करें नमरों proton neutron and electron ये तो proton है ये ही electron है तो पहली और आखरी digit तो आगी पहली और आखरी ये तो गया पहली और आखरी 89 89 89 89 ये हो गए अब neutron निकालो 231 में से आप 89 minus कर दो तो ये कितना आजाएगा 2 142 तो आपका आंसर क्या आजाएगा second next the value of langs constant is joule second में देरका है the velocity of light light की velocity meter per second में देरके which value is closest to wavelength in a nanometer of quantum of light with frequency frequency देरके तो आपको पता है new is gustu क्या होता है c upon lambda तो lambda is gustu आपका क्या आजाएगा c upon new ये कितना दिया है 3 into 10 the power 8 ये कितना है 8 into 10 the power 15 तो ये 3.8 के नियर वाई आएगा solve करोगे तो 3.8 into 10 the power minus 8 तो ये तो आ गया किसमें मिटर में इसको मत चाहूं तो यह तो लिख सकता हूं 3.8 into 10 the power minus 8 into 10 the power 9 nanometer में बदल लिया तो ये 3.8 into 10 the power 1 इसको एप्रोक्सिमा फोर मान लेता हूं तो 4 into 10 the power 1 कौन सा आ गया 4th next the radius of the third bore orbit hydrogen atom is r3 and radius of fourth bore atom is r4 देखो आर क्या होता है 0.0529 into n square upon z तो z तो सेम रख रहा है ये वेलू constant है तो आर डायरेक्टली proportional to n square हो गया constant अठादो proportional आजाएंगे वापस से अब थर्ड सेल की चाहिए और फोर्ड सेल की का रिश्यों यहीं तो चाहिए यहां पे है the radius of the third bore orbit hydrogen atom is r3 तो देखो यह आपका क्या हो गया r3 और आपका सेखिए किस के साथ r4 के साथ और वो भी किस के हाइडो तो यह क्या आजाएगा एन 3 square और एन 4 square तो कोंड़ सेल है थर्ड है तो 3 square इसके लिए कितना आजाएगा 4 square तो r3 upon r4 इस गश्टू कितना है यह 9 upon 16 तो r3 इस गश्टू तो क्या आजाएगा 9 upon 16 into r4 यह मैं कह सकता हूं r4 इस गश्टू 16 upon 9 r3 तो कौंड सा मैच हो रहा है यह सेकेंड मैच हो गए next select the incorrect graph for velocity of electron आपको बताए velocity of electron directly proportional to क्या होता है z upon n तो z के लिए तो directly आएगा inversely and constant one to be directly proportional to z तो वी और z के graph state line आएगे तो यह प्रिल्कुल सही graph है और आपको यहां पर कौंड सा देखना है incorrect देखना है इनके उसनों में यह द्यान रखना है कास्तोर से फिर यह आपके inversely है तो inversely का graph आए पर बोला होता है तो यह भी सही है लेकिन इसने one upon लिया तो we one upon n के तो directly हो रहा है n के तो the total number of orbitals present in fifth cell cell कौन सा बोला और एक सेल में maximum orbital कितने होते हैं n square तो 5 square कितना आ गया 25 नेक्स क्यूश्ट ग्रेक्ट ओर्डर ओप increasing energy t atomic orbital n plus l रूल लगा दो n plus l जिसका n plus l ज्यादा उसके energy ज्यादा तो आपको क्या दिया है एक तो 4 p दिया है सब में अलग अलग दे रहा है चेक करना पड़ेगा फिर तो देखो s के लिए कितना दिया है 0 l p के लिए l कितना होता है 1 d के लिए 2 f के लिए 3 तो इसके लिए तो n plus l निकालो तो 4 plus 1 कितना है 5 4 plus 3 कितना आ गया 7 6 plus 0 के आ गया 6 तो यह तो गया increasing नहीं होगा n plus l का increasing order देखना है 5 और 1 कितना हो गया 6 यह भी कितना रहा गया 6 प्लस 0 6 यह कितना है 7 और 4 2 यह भी 7 तो यह तो यह तो यहां तक ठीक चल रहा था अब यहां पर अगर देखा जाए तो याद रखना अगर n plus 4 3 7 4 2 6 यह 4 है न 4 2 6 आएगा तो यह भी गलत हो गया फिर इसका आजाओ यह कितना है 6 यह कितना हो गया 7 यह कितना हो गया 7 और यह कितना हो गया 6 तो यह भी गलत हो गया अब तो यह बच गया यह हो गया 6 यह भी कितना हो गया 6 n plus l लगाओ 4 f के लिए 4 f के लिए कितना हो गया 4 plus 3 कितना हो गया 7 और 5 d के लिए यह भी कितना हो ग order चल रहा है अब N plus L जब सेम आ जाते हैं तो जिसका एन ज्यादा उसकी एनरजी ज्यादा तो फोर से ज्यादा यह फाइब आंसर कौन सा जाएगा फॉर्थ नेक्स्ट क्यूशन की अपना बात करते हैं इन विच आफ दे फोलोईंग प्रोसेश दे वेलू ओफ मेगनेटिक मोमेंट दस नोट चेंज तो मेगनेटिक मोमेंट कहां चेंज नहीं होता है तो आम में उटी से पाई टूपी वाई टू सिगमा टूपी जेड़ टू है फोटीन होगे तो यह तो डाइ मेगनेटिक है अब इसमें एक एलक्ट्रोन और बरा जाएगा तो आगे पाई स्टार में जाएगा वह अनपेड रहेगा तो यह पैरा मेगनेटिक है चैंज हो जाएगा यहाँ पे एक निकालना है तो इसमेश से एक निकालेंगे तो भी पैरé मैगनेटिक हो जाएगा व 2 ऩै ओटू टू प्लस यह भी पैरा मेगनेटिक है यह भी पैरा मेगनेटिक है लेकिन अग्या Teen तो नहीं बदलना चाहिए कहने का मतलब दोनों पैरा मेगनेटिक तो होगे अब म्यूखी वेलू देगो तो अगर मोटी से इसको सॉल करके देखें तो अनपेड इलक्ट्रोन इसमें आते हैं दो तो इसका मेगनेटिक मोमेंट आ जाएगा 2.83 इसमें अनपेड इलक्ट्रोन एक तो इसका 1.73 तो यह भी गया तो आपका आंस्वर कौन सा रहे गए यहां पर फॉर्ट रहेगा नेक्स क्यूशन की बात करें इन दोनों के पास एक एक अनपेड इलक्ट्रोन होगा फिर भी आपको मैं बता देता हूं सिग्मा वन एस टू सिग्मा वन एस स्टार टू सिग् पाई टू पी एक इसमें पहले स्टार बरात आएगा सिग्मा two P z two, five two P x two, five two p y twomore. कितने होगे total 14 फुर फिर? पाई 2P X स्टार 1 पाई 2P Y स्टार 1 यह O2 का हो गया O2 पलस है तो एक एलेक्टरोन अठा दो एक अनपेड एलेक्टरोन है और O2 माइनस है तो एक एलेक्टरोन ओड जुड़ जाएगा यहाँ दो तो यह एक अनपेड बच जाएगा तो इसके पास भी एक अनपेड एक अनपेड अनपेड सेम तो मेग्टिक मोमेंट सेम तो फ़ॉर्थ एक ओड़ूरेसर दिया इस एलेक्टरोन कॉनफिगरेशन ऑफ ट्री ऐलेमेंट्स और फॉलो इसमें देख लो यह configuration आपका किसका है sodium का तो sodium का तो यह यह मालो भूल जाओ element को भी valence cell में कितना एक electron है एक तो 8 करने के लिए या तो 7 gain करें 7 gain करें 8 करने के लिए या 1 lose करना आसान था तो L तो यहां plus 1 में आएगा इसके valence cell में देखो यह रहा valence cell कितने electron है 6 तो 2 gain करना आसा आने तो M जाएगा 2 माइनस में यहां पर देखो 3 है valence cell में electron तो यह आएगा N 3 प्लस में तो देखो पहला कहरा है N M की reaction होई यह तो N और M की अगर आप reaction करा होगे तो इसका 2 तो इसके लग जाएगा यह 3 प्लस है यह 2 प्लस N 2 माइनस तो यह क्या जाएगा N 2 M 3 तो यह तो गलत हो गया N 2 M 3 यह भी गलत हो गया यह भी गलत अच्छा L के साथ है L N तो L का प्लस है N का 3 प्लस है reaction ही नहीं खतम बात यह भी गया यह रहा N 2 M 3 और L 2 M प्लस में तो यह L 2 M बन जाएगा तो आप कांस पर कौन से चला जाएगा फॉर्थ चला जाएगा इजी गोई नेक्स्ट विच आप दे फॉलएंग कंबाउंड आर प्लेनर एज्वेल एज नोन पॉलर तो यह पहला ही हो गया इसका इवर डाइजेशन कितना होता है यह समझ लो यह जीनों इधर फ्लॉरीन इधर फ्लॉरीन इधर फ्लॉरीन फ्लॉरीन यह बेलेंस कर दिये एक दूसरे को 180 यह लॉन पेर और यह लॉन पेर लॉन पेर ने एक दूसरे को बेलेंस कर दिया लॉन पेर है फिर भी यह नॉन पॉलर है और प्लेनर भी है तो आंस तो आप इसको देखो बेरिलियम का इवर्डाइजेशन क्या होता है SP कोई लॉन पे रहे नहीं लिनियर इसका इवर्डाइजेशन जिनॉन का SP3D दो ही हैं तो तीन लॉन पर आगे यह लीनियर हो गया हाइवर्डाइजेशन अलग है फिर भी सेप सेम है तो आंस्वर कॉंड से लागा फॉर्थ नेक्स्ट कॉंड कॉंड से बोंड यहां पर प्रजेंट है वाट और दी तो देखो इसकी स्टेक्चर एक्ट्वली यह होती है तो देखो सेंट्रल एक्टम और इसके बीच लिएंड बॉलते हैं इसको कोडिनेशन इस फेर के बीच जो आ रहा है इनके बीच आपका होता है कोडिनेट बॉन तो एक तो कोडिनेट बॉन आ गया फिर इसको इनके बीच अपया आनिक बोंड होता है फिर यह इसके साथ एच बोंड से युड़ा होता हुआ हा ए लिखिक्षेव का रोल पजली हूट से जूड़ता है इंट्रेश्टी शीता है तर थीन पूर्ण तो आ गई कौन कौन से आ गई coordinate bond आ गया electrostatic force attraction या इनिक bond यह आगया सिग्मा bond आ गया तो यह S2O की structure देखो सिग्मा bond बिल्कुल है πी bond है तो sulfate की structure देख लो यह परेपड़े πी bond तो πी bond भी है hydrogen bond बिल्कुल S2O आपसमे hydrogen bond बना सकता है और यह iron के साथ जूडा हुआ है तो यहां पर डाइपोल डाइपोल एस बूंड भी है एस टो का है आइस टो के साथ और यहां पर यह आनाजिजर्जेशन आइन के साथ यह बना रहा है दाइपोल तो डाइपोल वाला भी दोनौ यह तो आपका सारे बोंड प्रेजेंटेश कि नेक्स्ट CO2 यह linear है, permanent dipole moment रखेगा, CO2 linear है तो इसका to mu 0 हो गया, यह तो गया, SO2, SO2 bend safe आएगा, तो इसका dipole moment 0 नहीं हो सकता, यहाँ पे तो ही नहीं सकता, benzene drink पे अलगी group आगया, CL, तो इधर की तरफ attraction चलो हो रहा है, तो mu 0, तो यह आपका क्या हो गया ब्रॉमीन फ्लॉरीन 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 इस्वार और यह एक क्या लोगे राजाएगा बाकि यह फ्लॉरीन तो आपका कौन सरा राजएगा second match करना है match the orbitals or lab figure in list first with the description gives list second and select the correct answer using the code given below the listed यहाँ पर आपको check करना है देऊ यहाँ पर देगे यह आपस के अंदर है तो यह plus का plus है यह minus का minus से हो रहा है sigma कितरह और ले पर हो रहा है तो यह d orbital यह भी d d sigma और वो भी कौन से bonding यह तो plus plus मालो यह minus minus से लोब है तो d d sigma bonding कहा है यह रहा है यह तो match हो गया 2 से यहाँ पर side to side हो रही है जिसमें यह p है और यह d है तो यह देगो same lobe है तो plus का plus से मालो रही है minus का minus से तो pi bond बन रहा है p d से और वो भी bonding pi d p d pi bonding यह आपका कौन सम हो गया तीन से फिर यहाँ पर आ जाओ यह देखो यह plus है तो यह plus है यह minus हो तो यह तो anti bonding pi bond p d pi anti bonding कौन सम हो गया 1 तो बच्छा हुआ में इस कौन सम हो गया 2 3 1 4 2 3 1 4 कौन सांस्वर आ जाएगा 3rd next least electronegative element नीचे जाने पर size बढ़ती है सबसे बढ़ा है इन में से कौन सीजिए इसकी एन सबसे कम which of the following represent an excited state in it तो देखो configuration से पता चल रहा है यह nickel का है ground state ही दे रखी है यह देखने पर तो यह लग रहा है से डी में यह नहीं किल नहीं यह chromium है chromium का configuration यह होता है उसकी ground state है यह आपकी scandium की ground state है अब देखो यह पूरा बराई नहीं फिर भी आगे electron है इसका मतलब यह excited state है next among the following which has the maximum है hydration जो सबसे चोटा होगा उसके आड्रेशन एनर्जी सबसे ज़ए प्रेडिक्ट दी ग्रूफ पीरिएड एंड एलिमेंट हैविंग एक्टोमिक नंबर 64 64 पे अपना कोण है जीडी साहब है भाईजी यह एब लोक में आता है और सुनो थर्ड ग्रूब में आता है और सुनो six period में आता है तो देखो थर्ड ग्रूफ का एक ही है थर्ड ग्रूफ six period third in which of the following where both the species are isoelectronic but the first one is large in size isoelectronic में जेड बढ़ता है तो size कम होती है पहले वाला बढ़ा चाहिए तो पहले वाली का जेड कम रख़ड़ तो यहां पर तो पहले आई isoelectronic ही नहीं है isoelectronic है लेकिन इसका z17 इसका 16 तो यह तो चोटा हो गया isoelectronic है इसका z कितना है 9 और इसका मतलब आपको यहां पर क्या बोल रहा है पहले वाला बढ़ा होना चाहिए तो पहले वाला बढ़ा है z कम तो size बढ़ी है third which of the following is the incorrect statement identify करना है the second ionization potential of an atom is always याद रखना है successive ionization energy always increase इसी साब से आपकी second ionization energy कभी first से कम होई नहीं सकती यह wrong statement है the addition of an electron to neutral atom is always endothermic याद रखना electron आकर के जुड़ता है तो वह अपने आप जुड़ता है तो energy वहां पर release होती है लेकिन कुछ एक प्रोसेस में वहां पर देनी भी बढ़ती है तो जनरली रिलीज बोल सकते हैं बाकि endothermic भी हो सकती है और एक्जो भी जबकि यहां तो endothermic ही बोल रहा है जो कि पूरा रोंग statement है फ्लूरीन दिल्कुल फ्लॉरीन की एन सबसे ज़्यादा होती है पॉलिंगी स्केल पर अगर बात करूं तो फ्लॉरीन की एलेक्ट्रोन एक्ट्विटी होती है वह फॉर होती है जो सबसे ज़्यादा है the size of the catein is always greater than size of neutral atom कलतवात जैसे यह एक्जांपल से समझो यह एने यह एने प्लस है कहले को दो टीश इसमें 10ग इलेक्टरोन है इसमें 11ग्ट्रोन है screening यह जादा है इरिस screening यह का मएं जब कि जडट दोनों का 11ग pores इंट निमिलियमन तो इसका जड इपेक्ट बढ़ जायगा इलेक्ट्रोन लोस होतह है तो खाफी help मिलेगी इससे आपको इसी लेवल पर competition में आगे प्रिफेर करना है और जैसा कि आपको पता है टेकनो के अंदर जो rankers हैं जो अच्छी rank पर उनको case price भी मिलने वाला है इवन यह आपके future के लिए एक बड़ा plate for my CLC जहां पे आप अपने पूरी जो भी सपने आपने देख रखे हैं उन सब को यहां पर आ करके क्या कर सकते हो फुल्फिल कर सकते हो ओके थैंक्यू जैसील सी हलो स्टुडेंट्स मैं मनु सर्मा टीम बाटनी सीलसी सीकर स्वागत करता हूं आपको टेकनो एक्जाम के सॉलुशन में आपका पीपर बहुत अच्छा हुआ होगा डियर स्टुडेंट्स फिर भी छोटी मूटी मिस्टेक् सोल्व कर लेते हैं देखते हैं आपने बाटनी पार्ट में आपको साल करवाने जा रहा हूं जूलोजी का पार्ट अपने सीनियर ऐकृल्टी डॉक्टर बरत हादी शर आपको साल करवाएंगे तो अपन बढ़ते हैं बिटा बॉन के 50 नम्बर की तरफ जो आपको दिया हु separately आपके organally या organism का आपके क्या करें फॉर्म करें तो इसको आपको पता ही है और आपको पता है और आपके क्या है और आपके क्या है आपके बढ़ते हैं वेटा नेक्स क्यूशन की तरफ थायलकोईट सार देखंग आप क्या कहते हूं इडबल मेंब्रीन से स्ट्रेक्शर आपकी कौन होती है ख्लॉरोप्लास्ट तो यह क्लॉरोप्लास्ट में अंदर फ्लैट कॉइन-like आपके यह मैंब्रेनस स्ट्रेक्टर होती है तो यह आपके क्या है आपके क्या है इसके लगाप मैम्परेनस आपके है structure जो कैसी होती है coin like कैसी होती है coin like जो आपको विटा साफ दिया हुआ है तो यहां देख लो ऐसा कौन सा दे रखा है flattened membranous sex in chloroplast बिल्कुल सही है flattened membranous sex in mitochondria ना flattened membranous second amyloplast नहीं flattened membranous second prokaryote नहीं तो आंसर कौन सा जाएगा विटा first कौन सा अंसर हो जाएगा first बढ़ते हैं execution की दरफ interface nucleus has a loose and indistinct network of nucleo protein fibers is called देखो अपन कहें metaphase में आपको क्या दिखाई देता है chromosome मेटाफेज जो होता है यहां विटा आपको कौन दिखाई देगा chromosome लेकिन आपके पूरी की पूरी interface में जो nucleo protein की fibers जो होते हैं उनको आपन क्या केते हैं chromatin क्या कहोगे इस network को chromatin पूरी interface में नुक्लियो साम जो है वो लूज compaction में पढ़ा रहेगा जिसको आपन कहते हैं क्या chromatin और यह आपको पता ही है बेटा chromatin वर्ड जो दिया था वह आपके किस ने दिया था फ्लैमिंग साब ने ठीक है तो यहां आंसर जो जाएगा वह आपके कौन सा है chromatin ठीक है स्टुडेंट्स बहुत इजी जी एंसी आइटीव स्क्यूशन थे बिटा डाउट मेरे साब से आई थिंक आपको होंगी नहीं आइा नेक्स्ट अपन एक्स्कूशन की तरफ बढ़ें बेटा देखो यह आपको दिया हुआ है क्या लिपिड मॉली क्यों यह लिपिड मॉली क्यों अपने ऐसे बनाते हैं तो यहां यह जो भी आपके इसका क्या होता है स्टीक है Dong लज़ी दोते हुआ होते हैं पुलब होता है और के ऐसा होता है हाइड्रो में है कैसा होगा हाइड्रोफिलिक टेल जो है एंसी आटी में दे रखाया आपको किसकी सैचुरिटेड है सैचुरिटेड हाइड्रो कार्बन की बनी होगी यह कैसी होती है नॉन पॉलर है और वाटर रिपेलिंग यानि की कैसी होगी हाइड्रोफोबिक कैसी होगी बिटा हाइड्रोफोबिक तो यहां आप क्या दोगी देखो एजो हैड है तो हैड आपके क्या है ए पोलर है बी नॉन पोलर यानि की से सैचुरिटेड हाइड्रो कार्बन से बनी हुई आपके क्या ह टेल है तो आंसर जो जाएगा वो बिटा कौन सा चला जाएगा फरस्ट कौन सा आंसर होगा फरस्ट ठीक है अलोडियर इस्टुडेंट्स वेलकम तोड़े वी डिस्कर्स अबाउट टेक्नो ट्वंटीफोर है देखो मुझे उम्मीद है काफी अच्छा पेपर गया होगा फि होगा भाँ देखा होगा न्सटी के ए फरस्ट बॉट एक्स्ध्रीशं से एंट और ऑस्मो डूब डूमेक्टलियरे इखुड है लेकिन इंच्रीयरे के कवोडिंग आपने देखा होगा दोनों ही कलिक हुए है इसक्रीयर पोड़े कौन से लागया, fourth, next देखो, skills which are modify into the teeth of vertebrate are present on the body, यह पुछना चाहरा है कि जो vertebrate, especially fishes में, जहाँ उसके skills हैं, वो एक modify teeth में convert हुई है, हम जानते हैं, जो cotyleds fishes होती हैं, उनके placoid skills होते हैं, और placoid skills especially, इसमें modify हो जाते हैं, teeth में modify हो जाते हैं, तो आपने देखा होगा, और उसमें example कौन सा आया, देखो, यहाँ पर sclerodon, यह सपश्टी दिख रहा है, इसमें answer जाला गया, तीन number, next देखो, पन देखा, presence of radial symmetry, देखो, थोड़ा सा इसमें दंग से पढ़ना था, and lack of needle blast, यहाँ lack of needle blast, अब थोड़ा सा देखो, radial symmetry हैं सर पाउन इन दा, corifera, salentata, tenophora, echinodermata, but especially needle blast are present in salentate, so we can say especially the aurelia and peramecium, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ इसके कारण हो गया, दूसरा hydra, तीसरा यहाँ, यहाँ पर लेकिन इसमें कुछ भी नहीं है, इस चांस, radial symmetry है, लेकिन lack of needle blast की step है, तो यहाँ प्यूरो प्रेंट किया, end tenophora, tenophora का special character, देखो, यहाँ पर, यह एपसेंटी है, needle blast, और इसने पूछा गया है, lack of needle blast, चार नमर चला जाएगा, next देखते हैं, read the point statement, अब इसमें देखो, यहाँ पर correct statement के साब से हैं, तो देखो, metagenesis observed in helmeties, यह first ही गलत हो गया, as we know that the metagenesis is also found in the silent test, like polyphen medus also found in silent test, so it is the wrong, like first metagenesis is observed in helmeties, no, present in silent test, तो यह पहला तो wrong हो गया, second देखो, echinodermates are the triploblastic, yes, and the sylomates, बिलकुल, is the u-sylomates, so we can say it is the right, next one, round bone and have the organ system, yes, यह इस इस्टा हुआ था, body organization, यह भी correct है, then the complete present in tenophora, यह यहाँ पर देखो, और help in digestion, यह digestion में help नहीं कर रही है, यह defense में help है, इस कारण से यह गलत हुआ, next, water vascular system is characteristic of echinodermate, water vascular system are found in the starfish, etc., so we can say, like B, C and E, B, C and E are the correct, इसमें जायेगा, third option, next one, next one, yes, यह next, देखो, match the foil column first and select the correct option, देखो, इसमें क्या देखना है, like first, six to fifteen pair gill silts are found in cyclostorm, आप जानते हैं, second number इसमें आया, फिर उसके बाद में, heterocircles, caudal fin, देखो, यहाँ पर इस परिकार से, यह heterocircle हैं, और यह आप जानते हैं, scledone बगेरा में मिलते हैं, तो यहाँ, conducties वाली में आएंगे, तो तीन number यहाँ आगया, फिर उसके बाद में आया, air blader, air blader, और स्टिक्तिस में present होगा, तो इसमें आगया कौन सा, चार number, and poison sting found in the trigon, यह आया, first, अब इसमें देखो, second, third, fourth, and first, इसमें चला गया, third answer, next देखते हैं, next आया, siluted columnar epithelial tissue found present in, देखो, यहाँ पर phelophian tube, NCRT के आपने देखा होगा, 101 number page पे, यह last line पे, phelophian tube and brachios, दो परकार की step होते हैं, यहाँ, first, जो है, phelophian tube, यहीं आंसर चला गया, इसलिए, यह first, इसमें आंसर चला गया, next देखते हैं, match the column, first and second, like tip of nose, देखो, यहाँ, elastine आना चीहे, यहाँ, S पे, दूसरा है, internal vertebral disc, इसमें white fiber connective tissue के रूप में, यहाँ, के second, इसमें यह चला जाएगा, next, देखो, select the incorrect option, अब देखो इसमें, incorrect है, सबसे पहले आपको incorrect देखना था, अब जिसने इसको correct पढ़ लिए, वो first भी करके आ गया होगा, आप जानते ही है, रिप्लेज्ड होती है, इसका मतलब यह तो correct है, लिगामेंट connect bond to bond, यह भी आपको मालूम है, क्योंकि आप देखते हैं कि यहाँ पर, bonds to bond के लिए ligament होता है, और bonds to muscles के लिए tendon होता है, तो यह भी सही है, fibers are absent in blood, बिल्कुल इसी लिए pseudo-corrected tissue है, इसने incorrect पूछा है, तो इसका मतलब only mass cells are present in ariolar tissue, आप जानते हैं, यह mucos वगेरा इनमें भी present है, गट वगेरा में, तो यहाँ इसके लावा आप जानते हैं, जो pseudo-corrected tissue है, वहाँ पर भी mass cell है, बैसोफील cells, तो आपको मालूम ही है, यहाँ पर अच्छी तरह आप जानगे, कि वैसी भी देखो, देखा जाहें, तो तीनों option correct है, तो बच्चा चोग चार नमबर वाला ही था, तो इसलिए को दिक्कत नहीं होने चीए थी, इसमें कॉन सांसर गया, च क्या कि यहाँ पर it is responsible for initiating and maintaining the rhythmic contraction activity of the heart, यहाँ आपको मालूम है, ऐसे node है, जिसे आप पैसमेकर बोलते हैं, और यह initiating and maintaining rhythmic होता है, इसलिए आपको मालूम है, वन पैसमेकर के नाम से जानते हैं, तो answer भी यहाँ पर आपको मालूम है, यही चला गया, आगे जाने की जुरत भी नहीं है, वैसे ऐसे node है, तो आपको मालूम है, यह तो चला गया, लेकिन AV node है, वो पैस सेटर है, फाइबर बंडल ऑफेस, तो इसमें initiating stage में तो फर्स्ट पर ही है, यह 72 पर मिनट जो step होती है, वहीं से स्टार्ट होती है, मुझे उम्मीदे सही भी हो गया हो गया, यह, next देखो, cardiac activity could be moderate by the autonomous neural system, ठिक the correct answer, यह थोड़ा सा logical है, कि cardiac activity could be moderated by the autonomous neural system, ठिक the correct answer, अब देखो, यह sympathीन और पैरा-sympathीन की activity होती है, as we know that the parasympathics also, like decrease of the heart, यह चीज़ा आती है, वहाँ कुसी के कारण heart fell कि step है, तो देखो थोड़ा सा, और sympathीन और पैरा-sympathीन में ही हैं सारा, देखो, parasympathine, like system stimulate the heart rate and increasing the stroke volume, यह यहाँ पर इसके कारण wrong हुआ, like the sympathine system stimulate the heart rate and increase the strong volume, अब देखो यहाँ पर, especially आपने देखा, कि the sympathine system stimulate heart rate and increasing the stroke volume, यह तो कर रहा है, फिर उसके बाद में the parasympathine decrease of the heart rate and increase the stroke volume में तो उल्टा हो गया, यह गलत हो गया, फिर दा, the sympathetic system decrease the heart rate and increase the stroke volume, तो आपको मालूम है, यहाँ हमारे पास कौन से से लागया, दो नंबर, फिर देखो यहाँ, which information is correct about the codic output, like हम जानते हैं कि codic output equal क्या होता है, जैसे as we know that, like codic output equal the heart rate and आप जानते हैं, हाँ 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 stroke volume, तो हम जानते हैं कि यहाँ 70 ml stroke volume है और 72 के आसपास है, तो लगबग 5 liter के आसपास यहाँ आ जाता है, मतलब लगबग 5, 040 ml, तो यह कहरा है कि जो codic output है, average value होती है, 5, तो यह तो correct हुआ है, दूसरा है क्योंकि बताना यह incorrect बताना है, the stroke volume multiple by the heart rate given the codic output, आपको मालूम है, यह भी step बिलकुल इसी formula से मालूम है, it is the volume of the blood pumped by the each ventricle per minute, यह भी codic output है, सारी सही है, incorrect पूछा गया है, तो वैसे भी बच्चा तुमारे पास एक ही था, और वैसे आपको मालूम ही है, the body has no ability to alert the codic output, इसका मतलब इसमें आपके पास 4 number है, वो incorrect step में है, तो यहाँ चला जाएगा, next देखते है, identify, like A, B and C, even below the clotting process, यह clotting factor के रूप में आपको मालूम है, कैस्के चोरी होती है, इसमें 13 factor involved होते है, जिसमें calcium का काफी रोल होता है, इसमें देखो क्या है, like damage platelets, अब देखो, platelets damage होती है, तो यहाँ क्या बना, especially AP क्या बन जाएगा, special thromboplastine, अब यह तो आगया AP, फिर देखो, B पे यहाँ पर, अब आपको मालूम है, कि यह किस में बदलेगा, तो आपको मालूम है, यहाँ प्रो-thrombene होता है, जो liver की step में होता है, तो प्रो-thrombene किसमें बदल जाएगा, B में, तो आपको मालूम है, यहाँ, especially thrombene की structure के रूप में आ जाएगा इसको तो as we know that damage platelets यह किसमें कर्वर्ट हुआ है like first is the like thromboplastin यह रहा देखो thromboplastin फिर second B क्या है thrombin and last like fibrinosan यह त्रॉम्बीन की presence में यह thromboplastin यहां आया तो त्रॉम्बीन की presence में यहां पर क्या हो जाएगा त्रॉम्बीन में कर्वर्ट हो जाएगा तो आंसर कौन से जला गया third और मुझे उम्मीद है बिलकुल सही गया होगा आप देखो next यहां बोटनी वाले सर ने बताए दिया आपको ठीक है मुझे काफी उम्मीद है अच्छा गया होगा ठीक है और डीटेल में अपन CLC में आप आपे आओगे तब अपन ओर देंगे ओके थांक्यू हाव इता इंडियन व Toni कल गार्डन और इस्न बोटनिकल रिसर्ट इंस्टिक्यूट अं रच तेटिव ले अंड डफ्क आथर्मीद निटियान को अंसर सेकेंड क्या चला जाएगा हावडा एंड लखनव फिर नेक्स्टे कंसीडर दा फॉलाविंग टू स्टेट्मेंट्स दो स्टेट्मेंट को अपन को पढ़ना है इन सिंगल साल ऑर्गनेज्म वी अनॉट वेरी क्लियर अबाउट दा यूज अफ्टू टू टर्म्स प्रोडेक्शन आपके निलिखा हुआ है कि यूदी इसे बैक्टीरिया हो गया अमीबा इनके लिए अपन वेरी ट्लेटरिफाइग नहीं है कि अपन क्या कहें जैसे आपके क्या हुआ ग्रोथ हूई ग्रोथ में आपके एक से दो साल बन गई तो दो साल बनी तो बीटा यह भी तू बन गए ना है ना तो तू सेल्स फॉर्म होई ग्रोथ भी होई और आपके दो ऑर्गनेज्म भी बन गए रिप्रोडेक्शन भी हो गया तो यहां यह एक दूसरी के आपके क्या होते हैं सिनोनिम होते हैं यह एक्स्पेइन कर रखा है वहन इस कम टू यूनिसल्लर ऑर्गनेज्म लाइक बैक्टिरिया यूनिसल्लर अल्गी और अमीबा रिप्रोडेक्शन इच सिनोनिम्स विद ग्रोथ तो आपके क्या कर रहा है पहले स्टेट्मेंट में कहा कि यूनिसल्लर ऑर्गनेज्म में अपन ग्रोथ और रिप्रोडेक्शन की टर्म में अपन वैरी क्लेरीफाई नहीं एक दूसरे के क्या है सिनोनिम्स दूसरे में इसको विटा आप किसने क्या कर दिया एक्स्पेइन कर दिया सीधा सीधा एंसी इस उठाया हुआ है फस्ट चैप्टर से है तो इस स्टेट्मेंट फ फॉलाविंग वह स्टेट्मेंट वापस आपके दो स्टेट्मेंट आगें सैल्यूलर और्गनाज़ेशन ओव बोडी इस डिफाइनिंग फीचर आफ लाइफ फार्म बाई आपके क्या है इसके अलावा आपके मेटावालिजम हो गया इसके अलावा कॉनसियस्टनेस हो नॉन लिविंग में आपके मेटाबॉलिक र्यक्शन्स नहीं होती विटा आप आपको तो तो बीटा जो आपके क्या है नहीं और एक तो इसा नहीं होगी इनकरेक्ट लो बोट first and second are correct नहीं, first is incorrect नहीं, first तो correct था, second is incorrect but first is correct, ठीक है बिटा, कौन सा चला जाएगा answer, 3, तो यहाँ answer जो होगा बिटा, वो अपकी कौन सा होगा, third यानि की 3, next अपन बात करें, which of the following taxonomy categories are correctly matched to their standard termination of names with respect to the classification of plants, ठीक है, division में यहाँ क्या आता है, आपकी fight आता है, जैसे bryophyta होगया, class जो है, उसमें आपके क्या आ जाता है, opposite आ जाता है, ठीक है, order जो है, उसमें आपके क्या आएगा, एल्स, है न, आपके क्या है, family, family में आपको दे रख ने आपके फियोफायसी तजैसे ho गया, ठीक है, न, टॉर्ज्टिज है, फियोफपायसी, दीक है, जौर्ण न, लूर्ज्द यहाई तर्षणénd रहनगा, यहां ओन्होर्यच सही है, यहां तापके क्या जाएगा, ठीक है, फियोफायसी पढ़ते न, पने फियोफायसी, क्लोरोफाइसी इसके लाव आपके रॉडोफाइसी और ये बास समझ में फर्स सेकंड और थर्ड सही है फूर्द गलत है इसका आंसर जो जाएगा वह आपके कौन सा जाएगा सेकेट ठीक है बढ़ते हैं एक्सक्रिप्शन की तरफ सुडोपोडिया इस फांडेन नेक्स है सीलियुटेड प्रॉटो जुंस मूब वैजें वह इसलिया से आपके क्या करेंगे और यहां एनरजी का क्या होगा उप्याट्ट राकिवेंगे सीलिय ये कीुश हुआ हटि क्या से स्याटिवेंग से टो मूव करेंगे because presence of may on their body तो आपके क्या है actively आपके क्या करेंगे move करेंगे इनकी body map क्या है सीलिया ठीक है आंसर आपके हो जाएगा कौन सा second next organism living in salty areas are called देखो salty area में होते हैं उनको hellophils कहते हैं जो दलदल में यानि कि मार्शी habitat में जोगते हैं उनको अपन क्या कहते हैं तो यहां आप से पूछा है salty area salty area में आपके ग्रो करेंगे कौन hellophils कौन ग्रो करेंगे बिटा hellophils तो आंसर आपके हो जाएगा बिटा कौन सा second कि विच आफ़ दा फॉलाविंग इज इनकरेक्ट अबाउट विरोइट्स पढ़ते हैं विरोइट्स के बारे में आपके विरोइट्स का जो आपके क्या है वाइरस भी आपके क्या है लो है तो यह आपके क्या हो गया रॉंग हो गया फिर आपन बात करें इटिज लैक्ड जैनेटिक मटेरियल नहीं जैनेटिक मटेरियल में आरेने है तो यह भी रॉंग हो गया इटेज बिगर देन वाइरस नहीं वाइरस से आपके क्या होता है यह आपके क्या हो गया रॉंग ऑल स्टेटमेंट्स आपके क्या है इनकरेक्ट ठीक है सारे के सारे स्टेटमेंट्स जो है वह आपके क्या है इन्करेक्ट हैं करेक्ट आंसर आएगा फोर है ओन्द बेसिस ऑफ गिवन डाइग्राम विच आफ दा फॉलाविंग स्टेट्मेंट इज करेक्ट बिटा बेसीडियो माई सिटीज का मस्रूम दे रखा गाओं में आपने देखा भी होगा जिसको अपन सांप की शत्री बोलते हैं है ना तो मस्रूम आपको पढ़ाया होगा आपके सर्णे जो भी है तो उसमें आप क्या क्या करें खेंदव किसमे बेसीडियो माई सेटीन आपके पास तो यहीं इनमें आपके क्या होता है और यहीं इसमें आपके क्या होता है मियोसिस तो आंसर आपके हो जाएगा क्या विटल सेकंड क्या अंसर आजाएगा सेकंड बेटा यह था आपका टेकंगो का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा इसके थुरू आप आगे अड्मिशन आपको लेना है सारी चीज यहां सीखनी है अब सारे सिस्टम बहुत अच्छा सिस्टम यहां ओटोनुमस बच्चे पर बहुत ज़्य क्या से आप 12 में आए तो जो भी आपके कोडिनिटर आए थे जो भी अपने हएल्प लाइन नंबर से अपेडमिशन के लिए यहां के क्या कर सकते हैं कॉंटेक्ट कर सकते हैं पेपर आपका बहुत अच्छा भी नहीं हुआ है तो भी वीनड़ास निरास नहीं हुना है अग आपके अगर थोड़ा बहुत उपण नीची हुआ है मैंनत करो वापस बहुत अच्छा होना है है ना ठीक है बेटा ओके थैंक यू जैसी अलसी माइसेफ रिंक्यस कुमार गुपता तोड़े वी आर गोइंग टू डिसकॉस CLC Tecno 2024 11th Mathematics Paper तो देखो इसमें कुश्चिन स्टार्ट होता है 76 है तो 76 कुश्चिन है तो 76 कुश्चिन है तो इसके रेक्सपेक्ट में आपनको तू स्टेटमेंट गिवन है स्टेटमेंट A is A union B equal to A intersection B two set उसमें आपने क्या किया ए और B का क्या लेना Union और बाद में A intersection B वो दोनों equal है तो धांद दो A और B का Union और A और B का intersection अगर equals है वो only ऊसी case में possible है जब A equal to क्या होगा B तो स्टेटमेंट смотреть आपका क्या होगा to similarly A delta V phi A delta V equal to phi if A equal to V A delta V equal to phi ka meaning hai symmetric difference of two sets symmetric difference of two sets then A delta V equal to this is A union V minus A intersection V A delta V ka practical meaning yag var samashakta to a mathematically A delta V equal to kya padaa tha mne N of A minus V set A main se set B ko minus kia plus B minus A to A minus B ka meaning hai element of set A which are not present in set B ultimately is ka meaning tha yye set A hai yye set B to A minus B ka mazla only this part or B minus A only this part or in dono ke union ko bolte apan A delta V total main se kya karo intersection ko minus ka dhu ab thoda practically sooche A union B main se aapne A intersection B ko subject kiya aur yye kyanachi phi to see case impossible hai jab ab thoda samjho intersection me kya ho ga common element aane wale union hai or union me all elements are present to all elements may say agar intersection ko minus ka nane pere phi energy to see case impossible hai jab a and B both are equal sets so then a statement a and statement B both are true then is ka correct option ho ga third next question dekho us ke baad haa 77 question dekho kya bola gaya yas mein let A and B are two sets containing four and two elements expectively then the number of subset of the set A cartesian product B each having at least three elements to first of all te dekho cartesian product ka meaning kya hai one two three four and one two three four and set B main two elements A and A and B so sabse pahle lighna hai A cartesian product B to A cartesian product B kya hai ga one ka relation A se ho sukta hai one ka B se to one ke liye two options one comma A a s1 comma B similarly two comma A total total kitnye cartesian product A ane wale 16 two into two into two into two into two to A cross B total jyo cartesian product B woh kitnye 16 abhi kya ho laga ki in 16 ki help se humko total kya banane subset having at least three elements three elements three elements ka matlab this is one one element this is two elements this is third episode one ttgya karengay Yeah ttotal jyo a pate cottage in product raunmenghe sem kya karena hai kya karena hai kata hai kata ee karena hai kata e kata ee kata earene b kata ee kata earene b kata ee kata earene b वो क्या होंगे 8 होंगे 2 x 4 is 8 8 आने के बाद अब यह जो टोटल 8 sets है इनकी help से हमको क्या बनाने subset और condition given है कि having at least 3 elements तो क्या करना चाहिए 8 में से कोई भी 3 element ले सकते हैं अब 8 में से 4 8 में से 5 और last is 8c8 अब क्या करोगे इसमें 8c0 8c1 8c2 add करो और subtract तो जब आप add करोगे तो यह वेलू बिन जाएगी 2 की पावर 8 minus 8c01 8c1 is 8 और 8c2 की वेलू 28 8 और 8 36 37 तो जाएगा 2 की पावर 8 माइनस 37 और 2 की पावर जो 8s की वेलू उमने पढ़ने 256 37 कम कर दो तो 219 तो इसका 4th option correct होगा उसके बाद 78 question देखो यह भी set का question है set में total 7 element given है set भी में 4 elements अब क्या वो लगा है then the number of element in set C set C में आपको बताने number of element condition क्या है C A का subset मलब जो C है वो किसकी help से बनाओगे set A की help से तो set A की help से total subset क्या बनेंगे 2 की पावर सेविन 2 की पावर है what a condition है C के जो total subset बनाए with the help of A क्या होंगे 2 की पावर से तो इस 2 की पावर से इन में 1 आ सकता है 2 आ सकता है 3 4 5 6 7 up to so what अपनको बात बोली गई है C और B का जो intersection of 5 आना चाहिए मतलब जो set C है जो total subset है आपके C आपने B के साथ क्या लिए intersection तो वो क्या ना चाहिए 5 इसका मतलब 3 6 7 8 की help से जो total क्या बनेंगे subset वो आपके set C में does not present तो क्या करना चाहिए minus 2 की power 4 तो क्या जाएगा 128 minus 16 this is 112 तो तो देन इसका अगें 4th option correct होगा उसके बाद को 79 question क्या है the value of cos cube 10 degree plus sin cube 20 degree plus cos 10 plus sin 20 तो क्या करना चाहिए first of all new milter में आप यूज करोगे a cube plus b cube का formula जैसे a plus b से cancel out हो गया तो क्या जाएगा c square 10 degree plus s square 20 degree minus cos 10 degree sin 20 degree और हमको पता है cos square theta को लिख सकते हैं 1 plus cos 2 theta y to either 1 minus cos 20 का double 40 by 2 इसको एक काम करो 2 से multiply करो 2 से divide तो formula बन जाएगा 2 sin a cos b का तो 2 sin a cos b का formula sin a plus b plus sin of a minus b after that क्या करो upon में 1 by 2 तो common आगया 1 and 1 क्या आगया 2 plus cos 20 minus cos 40 ये किसका formula बन जाएगा माइनस के sin 30 half और माइनस के sin of 10 degree after that क्या करना जान दो sin 30 is half तो 2 cancel हो गया तो sin 10 minus sin 10 cancel out 2 minus half is 3 by 2 और 1 by 2 2 then 3 by 4 तो इसका जो correct option है वो कौन सा होगा second 80 question क्या है एक diameter and a code of a circle एक circle का diameter of code intersect at point inside the circle मतलब आपने क्या किया है एक circle है उसका जो diameter और उसकी कोई भी जो code है वो क्या करती है circle के inside किसी point पर क्या करती intercept let this is a b let this is a after that क्या बोला गया है the two part of the code are length 3 and 5 जो code के two part है उनकी length के मेंने 3 and 5 and one part of the diameter is length 1 इसको बन माल लेते है अगर यह circle का center है तो यह radius r यह radius r तो this is r minus 1 तो यह total part कितना जाएगा 2 r minus 1 क्या जाएगा 2 r minus 1 अब आप से क्या बोला गया जान देना then radius of the circle तो हमने नॉर्मली एक छोरम पड़ी हुई थी 9 10 में कि बता देते हैं अलग से कि एक circle के एंदर अगर two chords are intersect कुछ ही हो सकती ही दो lines are intersect तो इन दोनों length का product और इन दोनों length का product क्या होगा equal oa dot ob equal to oc dot od oa dot ob equal to oc dot od तो कर देते हैं तो इन दोनों का multiply तो क्या जाएगा 2 r minus 1 into 1 equal to 3 into 5 15 15 plus 1 16 by 2 is r equal to 8 तो देन इसका first option correct होगा है उसके बाद देखो question number 81 क्या given है आपको 10 theta given है root upon root होगी यह भी positive numbers हो ले गए तो sin sec sin theta sec की power 7 theta plus cos theta को sec की power 7 theta की अपनको value बतानी in terms of option की अपोड़े तो क्या करना है आपको अगर किसी भी technometric ratio की value given है तो with the help of triangle we can find remaining technometric functions 10 theta का meaning perpendicular upon base तो यह आ गया a square plus b is का मतलब a plus b का root अब एक काम करें सबकी value replace कर देते साइन theta की value क्यों होगी root upon एक काम करते है इसको चलो ऐसे लिख लेते हैं root a upon root of a plus b सेक 7 कम अब दो cos का reverse cos कम दिस अपोन दिस तो root a plus b upon root b की power 7 यह आ गया root a plus b की power 7 upon root b plus cos theta की value root b upon root a plus b root b upon root of a plus b और कुसे एक 7 का मतलब दिस अपोन root a तो आगया root a plus b की power 7 upon root of a अब देखो एक काम करो एक पावर cancel out to 6 आ गया एक पावर cancel out to 6 आ गया अब दिस आ गया root a plus b की power 6 तो इन दोनों में root a plus b की power 6 का मतलब है a plus b का q तो इन बहुत में अपन a plus b का q क्या ले सकते common then remaining part a root a upon root b plus root b upon एक और काम करोगे इसमें भी root b की power लिखना है 7 और इसमें root a की power 7 तो इसमें root b की power 7 और root a की power 7 अब इसको देखो देखो कर देते तो कितना जाएगा a plus b का q into root a की power 7 into root a root a की power 8 this is a की power 4 similarly यह आगे b की power 4 upon this is a b की power 7 y तो देखते option कौन सा है a plus b का q a की power 4 plus b की power 4 a b की power 7 देन इसका first option ही correct होगा 82 question देखो the number of real solution of equation कभी भी हम किसी भी equation को solve करते है तो first of all जान दें denominator denominator non zero की लगाए conditions तो denominator में प्रिजेंट है x square minus 4 तो क्या लखना है चाहिए x square minus 4 not equal to 0 then x not equal to plus minus 2 और यह लखने के बाद यह से term cancel होगी तो x equal to क्या गया है 2 student mostly क्या गरते है without condition के according इसको direct क्या गरते है cancer आओ तो उनका answer क्या जादा है 2 what यह भी answer इसका गलत है तो then is cancer होगे no solution तो इसने पूछे number of solution तो उसका answer क्या प्रिल करना है 0 मतलब first option 83 देखो the number of values of a for which this equation is n become identity तो अपने वनने की condition क्या होगी जो x square का coefficient है जो x का coefficient है और जो constant time है r become 0 simultaneously ultimately आपको a square minus 3 plus 2 को 0 करना है तो a square minus 3 a plus 2 को जैसे आप 0 करोगे तो इसके factor क्या होगे a minus 1 a minus 2 then we will get a equal to 1,2 and second जो part है a square minus 5 a plus 6 a also 0 then इसके factor क्या होगे a minus 2 a minus 3 speculative method की help से then we will get a equal to 2 and 3 similarly constant time is a square minus 4 equal to 0 तो इसको solve करने पर क्या आगे a equal to plus minus 2 n का मतलब common value लेनी है common value का meaning है कि value of a 4 is satisfy या फैरे से बोल सकते कि the value of a we put these part all 3 becomes 0 तो कि quartic में इसको क्या बनाना पर को identity तो जो coefficient है a b c e sub 0 आएंगे तो 0 आने के लिए क्लिए क्लिए होगा जब a को आप common value होगे 2 तो a को टू लेने पर क्या होगा जान दें यह भी 0 बन जाएगा यह भी 0 यह भी 0 तो इसको तीनों को क्या कर जाएंगे satisfy तो यह क्या बन जाएगे आपकी identity तो इसने पूछा है इससे बच्चे गलती कर देते हैं अगर यह पूचता value of a तो फिर तो इसका 3rd option फिल करेंगे लेकिन इससे पूचा number of value जो फे तो value दो बेटा एक ही मिली ना पर अपन को a equal to to counting कर नहीं है तो इसका answer 1 मलड second option fill करना है 84 question देखो if one root of the equation x square minus lambda x plus 12 0 is even prime number इस quadratic का एक root बोला गया even prime और हमको पता है चितने भी अपने prime number है उनमें एक ही even prime number होगा which is 2 इसका meaning x equal to 2 इसको क्या करेंगा satisfy तो कितना आगे है 4 minus 2 lambda plus 12 0 12 4 16 then lambda equal to 8 अब क्या बोला गया है जो second quadratic है इसके बहुत roots are equal then इसका determinant sorry discriminant क्या होगा 0 तो यह आगे है lambda square equal to 4 u lambda 8 है तो 64 equal to 4 u then u equal to क्या जाएगा 16 तो इसका second option correct होगा 85 question देखो question में क्या हो लगे कि alpha beta is quadratic equation की roots है तो इससे alpha plus beta 3 by 8 हो गया और product of roots क्या हो जाएगा c upon this is 27 y अब आप से एक expression की value पूछ गिए this is alpha square upon beta की पार 1 by 3 plus beta square upon alpha की पार 1 by 3 यह बात ज्यान दें जब भी आपको किसी quadratic roots given alpha beta और किसी भी expression की क्या पूछता value तो आप जरूर check करें कि given expression is symmetric or not symmetric meaning कि कि किसी भी expression में alpha को beta से replace करें और beta is replace for alpha then we will get same expression it means it is a symmetric expression तो और अगर expression हमारा क्या है symmetric तो अपन इसको completely sum of root और productive root में क्या कर सकते हैं convert तो यह symmetric expression है आपका क्योंकि इसे alpha को beta और beta को alpha replace करने पे does not change तो क्या करना चाहिए इसको अपन थोड़ा simplify कर दें तो आगे alpha की power 2 by 3 upon beta की power 1 by 3 plus this is beta square की power 2 by 3 upon alpha की power अब हम इसका लेते हैं LCA तो इसका LCA क्याएगा alpha beta की परवन वाइट इसको से cross multiply कर दो तो बेस इकले तो power को add कर सकते हैं तो यह वन आ गया तो इससे alpha plus beta alpha plus beta आपको given है 3 by 8 और alpha beta की value के 27 by 8 तो 27 by 8 की power जब क्या करोगे वन वाइट ती तो इससे 3 by 2 3 से 3 चला गया 2 को में शिप्ट करोगे 8 upon में आ गया तो solve करने पर क्या answer में लेगा 1 by 4 तो देन इसका second option correct होगा ATC's question देखें if the equation ax square plus 2bx minus 3c0 has non-brial roots ultimate is quadratic equation के roots आपको given है imaginary और condition given तो यह पूचा then the value of c c की value क्या होगी positive negative greater than 0 up to so तो देखेंको इस step की question को करने का मिल क्या करने रहांग दो अगर square take के बहुत roots आ इमेज रही तो ultimately इसको डाइगराम है वो या तो above the x-axis या below the x-axis और यह जो point कोन है इसमें x को 0 put कर दो this is minus c तो यह point आगे 0, minus 3c या फिर यह 0, again minus 3c तो first of all तो check करें कि diagram इसका बढ़ पैरावोला होगा कि downward तो देहां ने जब भी roots को क्या बोला जाए imaginary तो उसको check करना है कि विटेज अब बढ़ पैरावोला कि downward तो आपन को एक condition given इसको देखो आप इसको फोर से multiply करने पर कह जाए कि 4a प्लस 4b 3c को right में ship कर दो किया रहा है 4a प्लस 4b माइनस 3c जो carefully देखें जाब आप इस function fx में x को क्यार प्लस 4b माइनस 3c ultimately x को 2 लेने पे जो corresponding output है वो positive आ रहा है इसका मतरा diagram कॉन से लोगे upward पैरावोला है completely या अबब दी excesses तो माइनस 3c क्या होगा इसका y intercept क्या होगा positive तो c क्या आगे less than नहीं दो मतलब c always क्या होगा negative तो देन इसका first option fill करना है आपको ये TCM question देखें इस solution of the inequality 2x minus 1 less than equal to x square plus 3 less than equal to x minus 1 ये आपको both side inequity given है तो इसका क्या बताना common solution एक बार अपने इसको solve करता है एक बार राइट पार्ट को इन दोनों को one side ले आओ तो या गया x square minus 2x plus 4 गड़े नजीरो carefully देखें इस quadratic का d negative है तो हमने पढ़ा हुआ है कि किसी भी quadratic का d negative हो तो this is always positive हो तो positive virgin zero this is always true इसका मतलब इसको x की all values क्या करेंगी satisfy similarly अपने इसकी बात करते है तो इसको भी inside लेकर आजाओ तो x square minus x plus 4 less than 0 similarly इसका भी डी negative है this is always positive तो पढ़ो उसको positive less than 0 यह false statement है इसका मतलब इसको x की कोई value satisfy नहीं करेगी तो जब इन दोनों का common लोग है इसका solution real number है इसका solution 5 है तो इसका common answer क्या होगा 5 तो देन इसका fourth option क्या होगा correct तो यह simple सा question था 88 यह good question है आपको set a given x belonging to r और mod x less than 2 तो अपन को पता है mod x less than 2 का मतलब x belonging to open bracket minus 2 से 2 मतलब a2 minus a2 और set भी given है x minus 2 का mod gradient 3 इसको solve कर दें आप तो इसको या तो shortcut से लिख सकते हैं पान mod x गर देन एक को लिखते थे थे पान x belonging to minus infinite से minus a union a2 एक को 3 से replace कर दो और x की जेगे minus 2 तो यह जाएगा solve करने पे x minus 2 less than minus 3 union गर देन 3 तो यह आ गया x less than minus 1 union x गर देन 5 तो finally इसका solution क्या जाएगा minus infinite से minus 1 union 5 से अब इसके बाद देखो बहुत interesting question है क्या पूचा गए ज्यान दें एंटेसेक्शन भी तो दोनों में देखो common part क्या है तो common part तो डिरेक्टिल दिख रहा है यह minus 2 से 2 है ऐसे समझ सकतो आप number लाइन से यह minus 1 यह 5 तो second का solution तो यह रहा और first का solution minus 2 से 2 यह आ गया तो इनका common answer क्या आ गया minus 2 से 1 तो a और b का जो common part है वो कितना है माइनस 2 से माइनस 1 वर्ध्यान दें माइनस 2 पे open bracket है और माइनस 1 पे cruise bracket है लेकिन इसने क्या open bracket लगा रखा तो यह option तिक नहीं करना है यह तो हो गया गलब कि अगर बात करें third option की a union b आपने a और b का क्या लिए union union का मदब है सारे पार्ट को अपन को लेट करना है तो union में क्या जाएगा अंसर माइनस 2 लेकिन 2 पे लगाना open bracket union अगला अंसर आगया 5 से यह इसका आगया common answer अब इस common answer को लिखने के बाद क्या बोला गया है इसको इस format में लखा गया है तो इक काम करें अपन आर में से remaining part को माइनस कर दें तो remaining part कोंसा है 225 इसमें 2 को include नहीं किया गया इसका मतलब इसमें 2 को include करना है इसमें 5 को exclude करना है तो union इसका आएगा आर माइनस 2 माइनस 5 इसमें प्रोब्लम है इसने क्या किया टू पर ओपन लगा रखा जो रॉंग आंसर है इसका थार्ड ऑप्शन भी रॉंग होगा अब सेकंड और थार्ड ऑप्शन का मीनिंग क्या है सेट A में से सेट B को माइनस करना है तो अपने पढ़ा हुगा है किसी भी सेट में से अगर किसी भी सेट को माइनस करना है तो क्या करते हैं जिसे लेट सेकंड ऑप्शन गोला गया बी माइनस ए तो बी माइनस ए का मीनिंग है अल्टिमेंटेली वी में से आपको ए और वी के कॉमन पार्ट को मैनस करना यCTV तो आपका यह करद कंब माइनस टू से माइनस इसको रिमूब करोगे तो माइनस टू से माइनस उनको इसमें से रिमूब करोगे तो हमारा अंसर किया जाएगा माइनस इन्फिरिटी से माइनस इसमें माइनस टू को एक्सुल किया गया तो इसका मतलब इसमें इंक्लूड करोगे चूनियन रेमेंनिंग पाट आगया 5 से इनिफेटिंग ये तो आगया इसका फाइन आंसर अब इसने इसको आर माइनस से लिखा हुआ तो ये काम करो वह सेम ओप्षिन है आर में से बिटिविन पॉर्शन को वह सा है माइनस 2 से 5 और इस पेक क्लू जेतो ओपन लगा दो और इदर ओपन है क्लू जेतो इदर भी होपा हुआ तो आर माइनस माइनस 2 से 5 यस सर तो इसका सेकेंड ओप्षिन आपको फिल करना है ये गुड कॉस्च्छन है 89 यह आपका 2 से ग्रेटर है और यह नेचर नुमर बोला गया है यह जी कॉस्टेंट इप दियर आट जस्ट 18 पोजिटिव इंटीगर्स सैटिस्वाई दी इन इकुटी अप इस पार कॉस्टिन का मीनिंग के इक इन इकुटी गिवन है उसको ओनली 18 इंटीजर क्या करते है स इसकी टोटल 18 इंटीगर्स क्या करती इसको सैटिस्वाई तेन विच अब दी फोलेंगी नॉट करेक्ट एज प्राइम नंबर जो यह वो प्राइम नंबर है क्या ओड है एज गर्देनेट ए लाइज इंदी इंटेवेल 3 से 11 तो यह काम करता है अपन तो इस इन इकुटी क में हमेशा यह स्कूर क्या होगा गेट है यह तो लेसी होगा समय अल्टरेंट क्या लगा दो प्लस माइनस प्लस माइनस कौन सा पॉर्शन ना नेगेटिव ओपन ब्रेकेट तो इससे अंसर आ गया एक्स बेलोंगिंग टू माइनस इंफिनिटी से ए ओपन तू से ए स्कूर लेकिन पॉजिटिव इंटीगर सोलुशन की बात कर रहा है तो देखो इसके बिट्विन पॉजिटिव इंटीगर सोलुशन काहां से श्टार्ट होंगे वन से लेके ए माइनस वन तक यूनियन अगला टू ए प्लस वन से प्रिवियस यह इसका फाइनला आंसर है जिसमें ओनली इंटीगर सोलुशन है पॉजिटिव अब इसमें देखो काउंटिंग करो टोटल पॉजिटिव इंटीगर सोलुशन कितने है तो जो को जैसे एक चोटा सा एक ज करने तो लास्ट में से फर्स्ट को माइनस किया तो ओ ए मुग्या दो ए स्कॉर मेनस मानने माइनस दिए प्लस बन करने पर a equal to कितना जाएगा वो 5 तो a equal to क्या फार मतलब a को 5 लेने पर total only 18 positive integral solutions को क्या करेंगे satisfied तो ओ 5 5 कैसा नमर प्राइम भी है और भी है और इस interval में लाही करता रसन पुचा which is not correct तो इसका third option आपको fail करना है 90 कुशन देखो find the sum of all the real solution of the inequality this part जितने भी इसके real solution है उनका sum पताना है तो इसमें carefully बात सुनो पहले तो देखो square plus two positive यह भी positive है तो इनको जीनो में श्रिप कर दो तो only question क्या रहे गया एक टेकी question है अब एक condition लगा होगे पहले देखो root is always positive तो इसका मतलब root positive है और negative लान तो इसका meaning क्या होगा x square minus 9 को negative होना मचता है तो इससे आजाएगा x belonging to minus 3 से 3 वट root की condition भी लगा होगे आप x square minus 16 greater than equal to 0 तो इससे आजाएगा x belonging to minus infinite से 4 union 4 से मतलब इसको only 4 से greater और minus 4 से less value क्या करती satisfied तो यह तो होगया गलाद तो अपर बच्चे क्या करते इस concert take कर देते no solution यह से पॉसिबिल नहीं होगा वाट एक बात सनो यह तो always 0 में चला गया तो यह root आ रहा है इदर equal to 0 तो हो सकता है न तो 0 को आ सकता है जब x square equal to 16 तो x equal to क्या आगया plus minus 4 तो इस equation के इस inequality के only two solution है plus minus 4 इसने क्या पूचा है सम तो plus minus 4 का सम लोगे तो किसका answer क्या आएगा जीरो first option fill करना है 91 देखो यह root की equity given है देखो क्या करना जान दे 1 minus root of this part upon x plus 1 greater than 0 तो देखो इसको solve करने का method क्या है first of all का आप क्या ख़रोगे root की लगा होगे condition तो 21 minus 4 x minus x square तो जाएगा x पहले minus से multiply करें इसके factor लिखो गया आप x plus 7 तो इसका answer जाएगा minus 7 से 3 एक question number 1 अब इसको दोको solve करने का बहुत proper option का एक काम करें दो case हराइज करो एक बार तो मालनों की this is positive मतलब x plus 1 greater than equal to 0 x greater than minus 1 अगर आपने x को minus 1 से greater माना तो always positive है यह लग देना को मा लगा के denominator not equal to 0 तो 0 में चला गया तो क्या रहे गए 1 minus को दश्रिप कर दो scoring कर सकते हैं इसकी तो के जितना जाएगा 121 तो यह जाएगा 1 greater than equal to 2 इसको करने पर एज़िट है जागे सबको लेपकर टांस्फर करो तो then x square plus 4x minus 20 इसके root क्या होंगे outer side तो अब इसके क्या करने पढ़ेंगे alpha beta factor मान हो गया तो इसके उकोड़ेंगे यह वाला अंसर जाए alpha beta है कि वेलू quatic formula से लिखने हो गया तो quatic formula से लिखने हो गुदके जाएगे minus 4 plus minus 4 का square 16 minus 20 into 4 80 96 by 2 आ गया 96 का मतलब क्या लेखें 16 into 6 16 को बाहर लोगे तो 4 तो केंसर जाएगा minus 2 plus minus 2 rule 6 तो यह लोग बीटा तो जाएगा plus वाला बढ़ा है ना पूरे जाएगा स्मोल अब तो को केस फ़स्ट का अंसर क्या आएगा minus 1 से गेटर तो यह तो वह minus 1 से लेज़ है तो minus 1 से गेटर अंसर जाएगा minus 2 से minus 2 plus 2 root 6 से infinity word 3 से लेज़ है तो इसका common part जाएगा 2 root 2 root 6 minus 2 से 3 और इस पर लगाना है close bracket तो इसके according देखो option यह भी image कर रहा है और यह भी image कर रहा है तो अपन case second को देखते हैं वाला एक अंसर तो यह जो दोनों में common है अब अगर x को less than क्या लोगे minus माइनस में लेज़ नहीं पर क्या होगा sign change होगा तो इसके between answer आएगा minus वाला तो माइनस वाला अंसर जाएगा minus 2 minus 2 root 6 से minus 2 plus 2 root 6 लेकिन अपने को minus 1 से less लेना है तो minus 1 से जो less है तो minus 1 से जो less portion है वो कौन सा होगा यह वाला कि तो minus 2 minus 2 root 6 से minus 1 और यह minus 7 से 3 के between भी लाई करेगा क्योंकि minus 7 से greater quantity है तो इसके according इसका जो correct option है वो आपको फोर्थ फिल करना है बच्छे जल्दी वाजी में थल्फिल कर देते कभी कवार को कि minus 1 पे close है बट माइनस 1 को करें नहीं सकते को कि वह पौन में आ रहा है तो इसका fourth option आपको फिल करना है थोड़ा सा लेन्टी कुशन था है 92 दुखो इनेकुटी सोल कंड़ी सिंपल सी दी नंबर ओ पॉजिटिव इंटीगल वेलू जो फैक्स वे सैटिस्फाय दी गिवन इनेकुटी इसको देखो सौट-कट करनेका वे ए antes आपको बूला गया पॉजिटिव इंटीजर है तो एक काम करो ना lotれ जो फॉजिटिव यह बी कश्क उजिए जो वी आल भीममिल्वे सोजिटिव यह होगी plus one plus nine है तो और पॉजिटिव है उसको सीधर 0 में क्या कर सकते है अपन शिप्ट कर सकते हैं तो only question क्या रह गया एक्स माइनस 4 की पावर 2017 अपॉन एक्स माइनस 2 का क्यू और कॉमा लगा के दिने डिनोबेटर नो जीरो तो अपन में 2 और 6 को इनकलो नहीं करना है जीरो को तो ले नहीं वैसे भी नम्म लेंटर कर दो 2 4 सब पे पावर और तो प्लस माइनस प्लस माइनस अंसर नेगेटे पॉर्शन तो इसका कॉमान अंसर के जाएगा माइनस इनिफिटी से तू अपन यूनियन 4 से 6 अब देखो अंसर अपन को पॉजिटिटिव इंटीज के वल वन आ रहा है इसमें 4 एंड 5 तो ओनली 3 पॉजिटिव इंटीजर इसको क्या करेंगे सैटिस्फाय तो देन इसके अकोडिंग इसने नमबर ओ अब कुछन में बोल लगे कि अब इसकी आपके कि अपन को पता है कि एपी के नमबर से में कोई भी कॉंटिटिटी एड़ सब्टेक्ट मल्टिफायर डिवाट करने पर स्रीज नौट चेंज वो और्टोमेंटिकली अभी वी क्या रहेगी पी थे काम करते हैं अपन इस कि इससे एक की वेलू अगले से भी अगले से सी की वेलू से पूट कर देते हैं तो इससे के जाएगा वन माइनस एक्वल टुट वन वाई एक्स देन करने या वन केंसे करने पर यह between होग हो मायन सटाने पी में होगा तो रहा हो हयां और ऑ mie कुल नहीं अएक्स और ZRNHP क्योंकि AP का जो रेसी प्रोकल हो किसमें होगा बेटा? HP में तो इसका दैन थर्ड ओप्शन, करेक्ट. 94 कुशन देखो, find the sum of this, इसको केरफुली देखो, ये arithmetic geometric series है, क्योंकि न्यूमेटर में 3579 AP में है, 261854 ये GP में, तो जब भी series में कुछ term AP में हो और remaining term GP में, तो उसको क्या बोलते है, AGP, तो उसको solve करने का वे क्या है, इसको S equal to let करो. ठीक है, अब इसका जो common ratio है, वो कितना है, 3, तो क्या करें, इसको 1 by 3 से multiply करके, 1 by 1 term को अपन को shift करके लिए, तो या जाएगा, S Y 3 equal to, 3 by 6 minus 5 by 18 plus 7 by 54 minus, कुछ नहीं करना, मिन दोनों को add कर देते हैं, तो add करने पे क्या जाएगा, 4S Y 3 equal to, ध्यान दे, 3 by 2 minus, 2 by 6 minus 2 by 18, sorry, minus 2 by 6 plus 2 by 18 minus 2 by 54, लिख देते हैं, चलो, तो एक काम करो, चलो, एक बार लिखते, फिर बार में common, minus 2 by 6 plus, अब थोड़ा, केरिफुली देखो, फिर्स्ट अम तो इसकी रखवा एजएट है, सेकेंड ट्म सी इनिफिनिटी जीपी बनेगी, तेको, यह कितना है, 1 by 3, सेकेंड ट्म कितनी है, 1 by 9, और अगली ट्म कितनी है, minus 1 by, तो कोन है, जीपी है, इनिफिनिटी ट्म की, चावते काम कर सकतो, इन समय से minus common लेलो, आप, तो यह minus और यह plus, तो इसकी first term 1 by 3, common ratio minus 1 by 3, तो a upon 1 minus 1 by 3, जाएगा, 1 by 3 upon minus minus plus 1 by 3, तो जाएगा, 1 plus 1 by 3, 4 by 3, तो यह कितनी है, 1 by 3, तो यह सारी की सारी वेलो कितनी आई, minus common लेने, तो कितना मिल जाएगा, 4 s y 3 equal to, 3 by 2 minus के, 1 by 3, 6 lc m, लोगे, 3 or 3, 9 minus 2, यह 1 by 4 होगा, तो इसको 1 by 4 लिखने पे, 8 इसके lc m, लोगे, तो 12 minus 8 is 10, कितना जाएगा, 4 s y 3 equal to, 10 by 4 s y, 10 by 8 का मलता 5 by 4, तो 15 by 16, then इसका first option correct हो जाएगा, ठीक है, 95 question देखो, यह भी आपके real number है, a, a plus 2 b, 2 a plus b, a p m, बोले गए, और यह अगले 3 आपको g p m, बोले गए, तो हमको a plus b की value को find out करना थे, काम करो, अगर 3 numbers आ रहे हैं, a p, तो second का double, 2 a plus 4 b equal to, 1st और 3 का sum, 3 a plus b आ गया, तो solve करने पर आगए, a equal to, 3 b, अब लगाते जीपी condition, तो gp में क्या लखनेंगे, second का square, equal to, 1st and 3rd, b plus 1 का square, a plus 1 का, अब एक काम करो, बोह साट क्या ले लो, square root, तो square root लेने पर जाएगा, a, b plus 5 equal to, plus minus, जब भी इस करूट लेने, क्या लगाते है, plus minus, अब 2 के सराइच करो, जब आप taking plus लोगे तो यह आगए, a, b plus 5 equal to, इन दोनों बैकेट्स को multiply करो, तो a से multiply करो तो a, b plus a, b से गिया तो b plus, 1 से गिया तो b plus 1, a, b cancel होगे, तो इसे सीधा आगया, a plus b equal to 4, इसको use कर सकते हो, चाहो तो, तो उसको solve करने पर b1 आजाएगा, a3 आगया, ठीक है, तो a plus b का समफोर है, बोलोगे negative में क्या होगा, जब आप negative लोगे, तो इस सारे minus न हो जाएगी, 4, minus को जब इदर ले के आओगे, तो क्या जाएगा, 2 a, b plus 6, plus a plus b equal to 2, अब आप इसमें काम करो, a को replace करोगे 3 b, जैसे आप a को 3 b replace करोगे, तो b में बनेगी quartic, और b में quartic बनने के बाद, इसका d कहाएगा negative, मतब b, आपका क्या होगा, imaginary, but question है, a and b बहुत है, तो देन इसका only taking plus बाला part correct है, तो a plus b कस्न क्या होगा, 4, तो इसका third option आपको fill करोगे, 96 देखो, a and b a sequence, such that, a and a sequence, इसकी first term 2 है, और एक condition given है, a and plus 1 equal to 2 and plus a, तो आपको बताना है कि इसकी hundred term क्या होगी थी, काम करोगे, आपन series check करते हैं, तो a1 तो आपका बन है, अब n को 1 लेने पे देखो, a2 क्या जाएगा, n को 1 लेने पे 2 plus a1, a1 is 1, sorry, a1 is 2, तो solve करने पे a2 is 4, और देखते हैं, n को 2 करने पे a3 क्या जाएगा, 2 लेने पे 4 plus a2, a2 आपका 4 है, तो a3, 4 और 4, 8 हो गया, a3 हागया, similarly, a4 क्या आएगा, 3 पटक दो, तो 6 प्लस a3, तो जाएगा a4 equal to, पे n को 3 लेने पे 6 प्लस a3, this is 14 हागया, a को लेखते हैं, भी तो कुछ idea नहीं लेगएगा पन को, अगर हम a5 की बात करते हैं, 5 कदब 4, 8 प्लस a4, 14 और 22, a5 आगया 22, then हमको a, n बताना है, बाद में इनको नहीं लेगा, carefully देखो इतने नाइधर ap नौर gp नौर agp, फिर इसको गोर से देखो, इनका difference देखो 2 आ रहा है, 4 आ रहा है, 6 आ रहा है, तो हमने पढ़ा हुआ है, कि अगर concentrated term का difference आइधर in ap और gp, then we can find tn term with the help of method of difference, और method difference में क्या करेंगे, इस स्रीज को आपन रिराइट करते हैं कि पार, s equal to 2, 4, 8, 14, 22 और last is a n term, a n लाना चाइधर इसको अगर रिराइट करो, 1 term को shift करके, subject करते हैं, 0 आ गया, 2, 2, 4, 6, 8 और minus के a n, तो a n को left में शिट किया तो क्या आ गया, a n equal to 2 plus, जब को यह, total n plus 1 term है, तो a n तो दर चला गया, तो n term, first term को अपने leave कर दिए, छोड़ दिया, तो remaining term है n minus 1, और यह n minus term किसमे, a p b, तो एक काम करो, चाउतर समें से 2 common लिख सकतो, यह direct कर दो, n minus 1 term के summation का formula, n minus 1 by 2, 2 a plus n minus 1 into d, common inference 2 a, तो इन 2 c 2 cancel out हो गया, तो overall अपका a n आ जाएगा, 2 plus n minus 1 bracket में जान दो, this is n, क्योंकि n minus 2 plus 2, तो finally a n कितना आ गया, इससे आ गया, a n equal to n square minus n plus 2, हम से पूचा 100, तो n को 100 लोगे, तो 1000 में से 100 कम करो, तो 9900, 2 a करो, तो 9902, इसका 3rd option correct होगा, if the coefficient of x की power 7 and x की power 8 in the expansion of this part are equal, then the value of n, इन दोनों में x की power 8 और x की power 7 का coefficient क्या होगा, एक काम करो, जब भी आपको वाइने में तेरों में, किसी भी action, expansion का क्या लखना का coefficient, तो first of all, we can write TR plus one term, this is n, c, r, first term की power n minus r, और second term की power r, अब इसमें x की power 7 का coefficient क्या होगा, r को 7 रख दो, तो जाएगा, n, c, 7, 2 की power n minus 7 upon 3 की power 7 equal to coefficient of x की power 8, r को 8 पूट करें, तो क्या आगया, तो आपको, यह n minus 7 है, यह n minus 8 है, तो एक टूदर बच जाएगा, यह cancel हो के 3, तो 3, 2, 6, तो आगे 6 dot, n, c, 7 equal to n, c, 8, अब इसमें n, c, r का formula apply करो, जैसे आप n, c, r के formula को apply करोगे, तो simplify करने पे n equal to कितना जाएगा, बोलो, 15, 55, 88, 98 question, देखो, the expression of, पढ़ो, उसको डंग से, 10, c, 0 का square, minus 10, c, 1 का square, plus 10, c, 2 का square, dot, dot, 10, c, 10 का square, इस question का meaning है, आपको, जो y n, m, coefficient, n, k, square, k, alternate, plus, minus की बात की लिए, तो जब भी हमको y n, m, coefficient के square की बात करनी है, तो अपन क्या करती, दो बार term लगते हैं, one time, तो 1 plus x की power n का expansion और एक बार x minus 1 की power n का expansion, what, अगर between minus है, तो क्या करोगे, पहले लिखो, 1 minus x की power, इसका prefix कितना 10 का expansion, तो कितना जाएगा, tan c 0, tan c 1 x plus tan c 2 x square minus, ये ऐसे programming चलती रहेगा, फिर लिखें आप reverse, a x plus 1 की power 10 का expansion, this is tan c 0 x x की power 10 minus tan c 1, अब आपको दो को करना क्या ज्यांदे, दो को इसकोष से multiply करने पर क्या कर, tan c 0 का square plus, sorry, tan c 1 का square minus tan c 2 का square, तो आपको क्या करना है, first and second equation को multiply करना है, multiply करने के बाद ज्यान दो, इनको जब corresponding multiply करोगे, तो सम्मेद को x की power 10 प्रिजेंट है, तो ultimate is का meaning है कि multiply equation first and second and taking the coefficient of x की power 10 in both side, तो right side में, right side में जब आप multiply करोगे और क्या लोगो x की power 10 का coefficient, वो तो क्या होगा, आपना question आ जाएगा, tan c 0 का square minus plus up to son, अब left part को multiply करके, इसमें से भी क्या लेना, x की power 10 का coefficient, तो power equal है, तो base को multiply करते हैं, तो कितना आ गया, 1 minus x की power 10, अब इसमें से 10 का क्या लेना coefficient, तो इसकी लेको जनल अंटम, तो इसकी टी आर प्रसेंटम क्या होगी, 10 c r, 1 की power 10 minus r, minus x कर की power r, this is minus 1 की power r, x की power 2 r, अब आपको क्या लेना, x की power 5 का coefficient, तो r को क्या लोगे, 5, sorry, x की power 10 का coefficient, तो r को क्या लेंगे, बोलो, 5, तो r को 5 लेने पर answer के जाएगा, 10 c 5, minus 1 की power 5 ही जाएगा, minus, so then this is, let's reach का जो समय को क्या आएगा, minus के 10 c 5, yes, तो इसका जो correct option है, वो होगा, third option, अगला question क्या देखो पड़ो, आपको काफी सारे expression multiply में given है, 1 plus x, 1 plus x plus x square, अगले में 1 plus x and 8, when written in the ascending power of x, then highest exponent of x, highest exponent of x का मतलब है कि जब आप इसको multiply करोगे, तो x की जो maximum power है, वो कितनी आ सकती बताना है, जब x की maximum power लेकि आनी तो आपन क्या करें, हर bracket की x की maximum power को multiply कर देते, जब आप x की maximum power को multiply कर देते, जब आप x की maximum power को multiply करोगा, तो कितना जाएगा हंडेड इन्टू तो कितना जाएगा है 50 50 तो देन इसका इसकी डिगरी क्या होगी 50 50 सेकंड ऑफ्शन इसका करेक्ट है और यह लास्ट कुश्चन देखें हैं कोफि सींट और चीपावर 5 इन दी एक्सेशन के तो यह आ इसमें इसमें ऐसट की पावर 5 का क्या बताना कोफिस ए सब्सक्राइब देखो Lin Clinic बवत्लों हर पार गरौह को LIVE तक Seven प्रेजेंट हो तब तक इसको क्या गर देते हैं एकस्पेंड कर देते हैं तो देखो फिर्स्ट हम क्या जाएगी 15C0 प्लस 15C1 xq अगले में क्या होगी 15C2 x की पावर 6 जिसके कोई जरत नहीं है ऐसे इस सेकेंड ब्रेकेट में लिखोगे 10C0 प्लस 10C1 x square प्लस 10C2 x4 और अगले में से तो तो दोनों के multiple है में x की power of 5 लाना है तो इसका एकी option है x cube को x square से multiply करोगे बागी किसी से भी आई नहीं सकता तो देन x की power 5 का coefficient के जाएगे 15C5.10C1 15C1 की value 15 होती है 10C1 की value 10 तो देन x की power 5 का जो coefficient है क्या होगा 150 तो इसका second option ठीक है बिटा थैंक्यों हेलो students welcome in the video solution of CLC techno 24 वीडियो solution में 11th Hindi medium physics के questions को अपन डिसकस करेंगे पहला question अपने को screen पर given है दी गई संख्याओं 6.320 3.032 और 0.306032 में सार्थक अंकों की संख्या क्रमसे होगी तो सार्थक अंक जैसे पहले वाली संख्या में देखें तो यह वाला जो जिरो अपने पास में है यह वाला भी यतारत मान में सांट होगा सामील हो इस के अंदर भी अंगरणाल यहीं सपार्थ leven घथा चांटाया यह वाली 0 सार्धागंगों में नहीं गिने जाते हैं इसका मतलब सार्थचांग्षों की संख्या होगा विच यह ओगी चार तो त्टीनर जो अपने को संख्याएं डीवन है जियाई इनके सकति की वीमा है तो एक जैसे मिंने चूज करना है जैसे जानतें सकती का सकती का वेल्यू और T-2 divided by, समय की वीमा होगी T1, तो टोटल जो अपने पास वीमा आ रही है, ये M1, L2 और T-3, इसका मतलब जो correct option अपने पास होगा, this will be option number 1, द्रवेमान की वीमा एक है, लंबाई की वीमा इसमें 2 हैं, और समय की जो वीमा है, वो minus 3 है, next question, question number 3, G का मान, G बराबर 4 pi square L बटा T square से, ग्याद करने के प्रियोग में, यदि L के मापन में तूटी, प्लस माइनस 2 परतिसत है, percentage error परतिसत तूटी अपने को दीवी है, और T के मापन में आने वाली तूटी, प्लस माइनस 3 परसेंट है, तो G के मापन में होने वाली आने के, तो मैं परतिसत तूटी बराबर आ दियाएगा, जो लंबाई में परतिसत तूटी है, उसको अपने को add करना है, percentage error in L और साथ में जो अपने पास में समय दिया हुआ है यह L बड़ा T square है तो भाग में भी अगर कोई होता है गुणा में और भाग में जैसा कि अपन जानते हैं calculation से कि जो परतिसत रूटियां होती हो गुणा और भाग दोनों में क्या होती है एड होती है तो समय का कितना परसेंट है तो टोटल जो अपने पास में आएगा वो किसके बराबर आगया आठ परसेंट तो अपने यह मान सकते हैं कि जो परतिसत रूटिया आएगी जी के मापन में option number one will be the correct कितना परसेंट होगा आठ परसेंट के बराबर होगा वर्नियर कैलिबर का question है जिसमें मुख्य पेमाना और वर्नियर पेमाने के बारे में लिखा गया है एन खाने है मुख्य स्केल के मुख्य पेमाने के और जो वर्नियर पेमाना है उस वर्नियर पेमाने के एन प्लस वन खाने है विबाजकों के साथ मेल खाते हैं वर्नियर केलिपर का अलपत मांग होगा मतलब वर्नियर केलिपर का अलपत मांग अपने को ग्यात करना है जब मुख्य पेमाने पर एक सेंटिमीटर को पांच बराबर भागों में विबाजित किया जाता है तो सबसे पहले तो मुख्य स्केल की बारे में अपन डिस्कस करते हैं इसमें बोला गया है कि जो मुख्य स्केल है उसको मैं लिख देता हूं मैं स्केल तो मैं स्केल में यह अपने को बोला गया है कि जो एक खाना आता है उस एक खाने का मान अपने को पहले ग्याद करना और एक खाने को मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ 1 MSD जैसे जनरली अपन क्या बोलते हैं जो सेंटीमेटर स्केल होता है उसमें एक सेंटीमेटर तक के मापन 10 बराबर खानों में बटे होते हैं इसका मतलब सबसे पहले अपने को यह चेक करना है कि इसका एक खाना कितने सेंटीमेटर को वेक्त करेगा कितने एमम को वेक्त करेगा तो अपने बोलते हैं एक खाना जिसको अपने बोला 1 MSD के बराबर तो मैं बोल सकता हूँ 1 MSD MSD का मतलब man scale division मुख्य पेमाने का एक खाना तो 1 MSD बराबर होगा टोटल कितना सेंटीमेटर है एक सेंटीमेटर है और उस एक सेंटीमेटर को अपने कितने बागों में बाटा है पांच बागों में इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ 1 MSD का मान 2 mm के पराबर है किसके पराबर है 2 mm दूसरी बात समझे ध्यान से एक सेंटमेंट पाटा गया तो मान गया यहां से बोला गी N मुक्हे स्केल विवाजक N plus 1 वर्णियर स्केल विवाजक के साथ Mail खाते इसका मतलब यह जैसे मान लो कि अपने यह बोलते हैं यह मुख्य पेमान गदर यहां के मान ले यहां से लेकर यहां से किसका माना जाएगा वियस्टी का वर्नियर स्केल के एक खाने को अपने माना हुआ है तो अपने पास में या गया एंट टाइम्स ओफ किसके बराबर है न प्लस वन तो जब भी अपन अलपत मांग का मान जाते हैं तो इसका मान आ जाएगा वन Ờ भीका मान किसके खालाबर है 2 mm के बढ़ाबर है और वन recurli कितना एक टू एपान एपन प्लस वन तो अलपत मांग मतलग एक लिस्ट गांट अपन निकालते हैं तो इस कमान आ जाएका one expl-1 csd तो one msd कमान कितना है अपने पास मेरे ण ने पर वैदन एप whoa to end divided by n plus 1 है तो यहां से अगर मैं इसको LCM लेकर के solve करता हूँ तो अपने पास में आ गया 2n sorry LCM n plus 1 and this is equal to 2 into n plus 1 minus का 2n solve करेंगे तो यहां पर बज़ आएगा 2 divided by 2n plus 2 divided by 2n plus 2 minus 2n divided by n plus 1 तो यह cancel out हो गया अपने पास में और जो result अपने पास आ रहा है 2 divided by n plus 1 जोगी अपने पास कौन से option में मिल रहा है option number first में तो जो MSB और VSD को difference करने पर जो अपने पास value आ रही है उसको अपन बोलते हैं किसी वर्नियर पेमाने का अलपत मांग है और वर्नियर पेमाने का अलपत मांग यहां पर कितना आ रहा है टू डिवाइड़ वाइन प्लस 1m क्लियर चलिए नेक्स्ट कॉशन डिसकस करते हैं कि कौशन नमर फाइफ विराम अवस्ता से प्रार्म होकर नियत त्वरण की अधिन गती करते एक कण द्वारा प्रतम दो सेकिंड में त्यकी दूरी एक्स तथा अगले दो सेकंड में तैक ही की दूरी आई है जैसा कि आपन जानते हैं अगर विरा वस्ता से नियत तुरण की अधिन अगर कोई वस्तु गती करती है तो नियत तोरण की अधीन अगर गती करेगी तो अपन उसको ऐसे condition में लेते हैं पहली 2 second और अगली 2 second पहुच रहा है इसका मनदब समान समय अंतराल है और समान समय अंतराल में जो तैकी की दूरी का मान होता है इस डिरेक्ली प्रपोस्टनल डू 2N-1 बोले clear तो यहां से अगर अपने यह बोलें कि पहला अंतराल भी 2 second का है चलिए भी यह first interval है यह वाला second interval है तो पहले और second interval का जो ratio अपने पास आता है वो आता है 1 ratio 3 एक अनुपात 3 के terms में तो अगर पहले वाले अंतराल में दूरी x तै करनी पड़ी तो अगरे अंतराल में जो यह दूरी तै करेगा उस दूरी का मान किसके बराबर आएगा एक अनुपात 3 होता है तो अगरे 2 second में तै की दूरी का मान कितना हो जाएगा y बराबर 3x पोले clear? क्योंकि next second में y है first में x है तो y जो होगा वो पहले वाले का 3 गुणा होगा 3 गुणा होने का मतलब 3x अपन मान सकते है value अपन यह आसे लिख सकते है n बराबर 1 रखेंगे तो यह first interval है n बराबर 2 रखेंगे तो यह second interval है इसका मतलब 1 अनुपात 3 बनेगा 1 अनुपात 3 बनेगा मतलब है यह X तो यह अगले वाला कितना हो जाएगा 3X Is this clear? चलिए बई Next पर डिसकस करते है Question number 6 यह बने सरल रेखिए गती में किसी कण का विस्थापन X बराबर 1-T-T स्कॉाइर है निम्न में से गती को वेक्ट करने वाला ग्राफ होगा जैसे कि चारों अफ्षन जो अपने को यहाँ पर दिये गए हैं इन चारों अफ्षन के अंदर X-T ग्राफ दिया हुआ है और X-T ग्राफ दिया हुआ तो अपने यह मान सकते हैं कि इसके बेसिस पे अपन वेग को पता कर सकते हैं X-T ग्राफ की डाल से प्रारंबिक X की स्थती पता कर सकते हैं जैसे कि अपन लोग ही मानें कि भी X बराबर 1-T-T-T-2 है तो X-T ग्राफ में सबसे पहले तो मैं यही चेक कर देता हूँ कि अगर T बराबर 0 का मान लें तो इसका मतलब यह पारडिकल जो चेक करेंगे वही बिएग और त्वरण की साहिता से तो अगर मैं बोलता हूँ कि इस इसस्तती के अधार पर अगर वेग का मान कितना होगा dx बटा dt और dx बटा dt है तो अपने यहां से लिख सकते हैं कि अपने पास में 1 का उगलन 0 हो गया यह आ गया माइनस 1 और माइनस का 2t अब t ब्रावर 0 पे अगर मैं चेक करूं तो बोलो वेग का मान कैसा आ रहा है भई वेग का मान अपने पास में माइनस 1 आएगा t ब्रावर 0 पे चलिए सब बातें लिख लेते हैं उसके बाद में डिसकस करते हैं तो वी का मान कितना आ रहा है माइनस 1 मिटर पर सेकंड ठीक इसके बाद में अगर मैं त्वरण की बात करता हूं तो त्वरण का मान अगर यहां से अपन लिखें तो बोलो कितना आएगा dv by dt तो dv by dt से अगर अपन चेक करते हैं तो यहां का जो मान आएगा वो माइनस 2 मिटर पर सेकंड स्क्वाइर के बराबर हो जाएगा आउकलन करते हैं dv by dt का माइनस 1 का 0 हो गया इस वाले का करेंगे तो माइनस 2 मिटर पर सेकंड स्क्वाइर ठीक तो अगर अपन यहां से देखें तो v का मान dxy dt है अगर मैं इसमें t बराबर 0 पे चेक करता हूं चुरकर चेक करते हैं तो extinct ग्राफ को ज्यान से देखें तो किसी भी बिंदू पे अगरां और जोडल पॉजजटीव आरी समबह पर इस और करता हूं जो कैसा पराप्त होगा जो कि प्रक्षेपित करने पर धरातल से किस उँचाई पर दोनो वस्तु एं टगराती है देखी question बोला गया कि दो वस्तु एं आपने छोड़ी है लेकिन दोनों को एक साथ नहीं छोड़ा दोनों को एक साथ नहीं छोड़ने का मतलब है पहले वाले को छोड़ने के दो सकिंड बाद अपने दूसरी वस्तु को उपर गी और फेंगा उसी रास्ते पर फेंगा सरल रेखे पत पर फेंगा तो देखो सबसे पहले अपन चेक कर लेते हैं कि भी जब दूसरी वस्तु को अपन फेंग रहे हैं तो पहली वस्तु की स्तती उस समय क्या होगी ठीक है उसके बाद में आप एकसी गती की सिधांग से इसको अपना असानी से सौल कर पाएगे ठीक कैसे करते हैं देगो ध्याम देना अगर मान लो मैं ऐसे बोलता हूँ कि अपन ने यहां से सबसे पहले बोड़ी को छोड़ा उसके बाद में दो सेकेंड बाद दूसरी वस्तु को छोड़ा तो मान लेते हैं कि यह सेकेंड बोड़ी रही होगी तो फर्स्ट बोड़ी दो सेकेंड पे किसी इस्तती पर पहुंच चुकी होगी ठीक है अगर मैं दो सेकेंड के उपर जब इस दूसरी वस्तू को फैंका गया था इस दोरान इस पहली वस्तू के बारे में कुछ प्रेक्शन लेता हूँ तो पहली वस्तू की अगर अपन बात करें first at t equal to 2 seconds मतलब 2 seconds पे पहली वस्तू की इस्तती को बताना है तो सबसे पहले तो अपने इसकी इस्तती निकाली तो s बराबर मैं लिख देता हूँ ut minus of half gt square u का मान बोलो कितना है 40 t का मान है 2 minus 1 बटा 2 10 into 2 square ठीक है तो यह अपने पास में यहां से आजाएगा 80 minus यहां कि अगर आपन बात करें तो वेल्यू आजाएगा 20 तो यह 60 मिटर पर है जब पहली बोडी को प्रोजेक्ट करा गया है तो मैं मान लेता हूँ कि यह जो डिस्टेंस से दोनों बोडी के अंदर बोले कितने मिटर के पराबर बीटा 60 मिटर चलिए बैए इस समय इसका वेग याद कर लेते हैं। बोलो वी का मान कितना होगा U minus DT तो U का वेल्यू अपने पास आया 40 minus 10 इंटू 2 तो अपने पास में जो वेल्यू आ रही है मतलब जब दूसरी वस्तु को प्रेक्षेपीद किया गया तो पहली वस्तु धरातल से 60 मिटर उपर जा चुकी है और इसका जो वेग है वो वेग कितना मिटर पर सेकेंड है 20 मिटर पर सेकेंड है और कौन सी दिसा में है उपर की ओर है ठीक तो अपन क्या करते हैं देको बात स पहली वस्तु भी गुरुत्य तोरण की अधीन है दूसरी वस्तु भी गुरुत्य तोरण की अधीन है इसका मतलब दूसरी वस्तु का पहली वस्तु के सापेक्स तोरण का मान बोलो किसके बरावर आएगा सुनने 0 आएगा तो अगर मैं आपेक्सिक गती लेता हूँ तो इ सब्सक्राइब ब्रावर यू रिलेटिव टी मतलब इस बोडी को दूसरी बोडी को पहली वस्तू के सापिक्स अगर टकराना है तो कितनी दूरी करनी है की शाट मिटर साट अपने पास में आपКरना है ती का मंदब यह पास में आगया 3 सेट हैं मतलब यह दोनों वस्तों एग दूस्रे से इंस याफ कर बार निगालते हैं तो equal to u का मान कितना है 40 समय का मान कितना 3 माइनस एक बटा दो जी का मान 10 और यहां पे 3 का स्क्वायर ठीक है calculate करेंगे तो यह आजएगा 120 माइनस इसको solve करेंगे तो बोलो कितना आ गया 45 तो जो s का value आएगा वो कितना मिटर आ जाएगा बेटा 75 मिटर तो correct option will be option number two मतलब धरातल से कितने उन्चाई पर जाकर के एक दूसरे से टकराती है 75 मिटर पर 75 मिटर पर clear चलिए नेक्स्ट कॉशन कॉशन नमर 8 एक्स एक्स पर गती कर रहे कंगा विस्तापन समय वक्र चित्र में दरसीत परदर्सीत दर्साया गया है इस ग्राफ को देखकर के अपने कोई चूज करना है which one is the correct कौन सा option अपने बास में सही होगा तो देखें यहां से लेकर कि यहां तक कैसा है बताओ धनात्मग है इसका मतलब बोल सकता हूं कि 0 से लेके टी नोट तक जो यह कण यह कंग एक समान गती एक समान वेग से गती कर रहा होगा, यहाँ पर जाने के बाद, इस कन का जो ढाल है, वो सुनने हो चुका है, और X-T ग्राफ का ढाल सुनने होने का मतलब, यह इस कन का वेग सुनने हो गया, इसका मतलब कन जो है, वो विरामवस्था में आ चुका है, तो पहला अगर option अपन देखें, कन विराम विरामावस्था में आ जाएगा, क्योंकि यह ढाल किसको शोकर रही है विड़ा, यहाँ पर पार्टिकल का जो वेग आ रहा है, वो लोग किसके वरावर आ रहा है, जीरो के वरावर, कन का वेग टी नोट समय तक बढ़ता है, तथा उसके पस्थात नियत हो जाता है, नहीं, टीनोट समय तक नियत वेग है, उसके बाद में ये वेग 0 हो जाता है, मतलब रेस्ट पर आ जाता है, तो option नमर 4, कण समय टीनोट तक एक नियत वेग से गती करता है, तदा उसके पस्चाथ विराम अवस्था में आ जाता है, इसका मतलब option नमर 4 जो होगा, वो क्या होगा, correct option ह होगा, कि यहां से यहां तक एक समान वेग से जाएगा, उसके बाद में ग्राफ की ढाल सुनने होने के करण, इसका वेग भी कितना हो जाएगा, सुनने, तो कण कौन सी वस्था में आ जाएगा, विराम अवस्था में, वोड़ो clear, चलिए जी, next question, question number 9, एक वस्तू P से, 36 से 30 डिगरी कौन पर प्रक्षेपित की जाती है, गती के सिर्ष बिंदू पर इसके समवेग का परिमान होगा, देखें जैसा कि अपन जानते हैं, प्रक्षेपे गती के अंदर, अगर मान लो, अपन यहां से किसी कण को यू मिटर पर सेकिन से छोड़ते हैं, कौन इसक किसके बरावर हो जाएगा, जीरो, तो यहां जो कण की चाल V है, वो चाल V नहीं रहकर, या यू नहीं रहकर, यहां तो चाल U था, तो यहां का समवेग तो था M U, इसको अपने मान लिया P, परिमान दिया हुआ है, यहां अगर मैं समवेग की बात करता हूं, इस वाले बिं और M U को अपन क्या बोल रहे हैं मेटा P, तो P डेस का मान, बोलो कितना आएगा, रूट 3 by 2 P के बरावर, बोलो क्लियर है गया, ओके, चलिए बई, कौशन नमर, इसका ओप्सर नमर कौन सा गरेट हो जाएगा, ओप्सर नमर 1, क्योंकि अधिक्तम उन्चाई पर वेग का के एक ही गटक बसता है, और वो गटक कौन सा गटक होता है, 36 गटक, उर्दु आदर गटक का मान कितना हो जाता है, सुनने, इसलिए एक गटक ले रहे है, 36 गटक और उसके आधार पे, जो अपने पास में सम्वेग आ रहा है, उस सम्वेग का मान कितना है, अंडर रूट 3 by 2 टाइमस ओफ पी के बराबर, चलिए जी, नेक्स्ट कॉशन, कॉशन नमर 10, एक प्रक्षेपे द्वारा प्राप्त उन्चाई में उसकी प्रक्षेपन चाल बढ़ागर, 10 परतिसत व्रदी की जाती है, जहां प्रक्षेपन कौन समान रखा जाता है, प्रक्षेपे की 36 परास में परतिसत परिवर्तन होगा, मलब range में परास में परतिसत परिवर्तन अपने को बताना है, तो जैसा कि अपन जानते हैं, कि जो अपने पास में h हाइड जो होती है, उसको अपन लिखते हैं, u square sin square theta by 2 z, ठीक है, आर का जो मान होता है, उस r के मान को, अगर अपन लिखें, तो u square sin 2 theta by z, ठीक है, अगर h और r में relation निकालते हैं, दोनों का अनुपात निकालते हैं, तो अपने जानते हैं कि h by r जो आता है, उसका मान आता है 10 theta by 4, ठीक है, तो अपने क्या बोला देखो, यहाँ पे प्रक्षेपन कोण को नियत रखा गया है, नियत रखा गया है, इस कितना परिवर्तन h में हो, उतना ही परिवर्तन किस में हो, r में हो, तो यहाँ से, अपने यह बोल सकते हैं कि अगर मान लो, उच्छाई में परिवर्तन, स्वरी, उसकी प्रक्षेपन चाल बढ़ा कर 10% कर दिया जाए, इसका मतलब u का मान जो है, वो कितना increase कर दिया गया, 10 10% increase कर दिया गया, जाँ प्रक्षेपन कौन नियत रखा गया है, प्रक्षेपे की 36 परास में परतिसत परिवर्तन होगा, इसका मतलब एच में जो percentage चेंज आएगा, वो ही किसके अंदर आएगा, बेटा, r में, इसका मतलब अगर चेक करें, तो सेम चेंज आने की कारण, इस क्षण नमर 11, किसी क्षण पर एक कण की वेग तथा त्वरण अपने को दिये हुए हैं, इस क्षण पर कण मूल बिंदू पर है, कण के एक्स निर्दे सांग का अधिकतम मान होगा, एक्स एक्सिस के अलोंग इवन है, और यह अपने को बोल रहा है कि जो वेग का मान है, व वेग लेते हैं, वेग जो अपने पास में हैं, वो है 3 आई कैप और 4 जे कैप, जो त्वरण का मान है, वो बोलो कितना है देखो, माइनस 6 आई कैप और माइनस 8 जे कैप, एक्स दिसागी अगर बन बात करें, तो एक्स दिसागा प्रारंबिक वेग और एक्स दिसागा तोरण दोनों एक दूसरे से विपरित दिसा में है, इसका मतलब यह एक्स दिसागी अनुदिस जो गती होगी, यह पहले मंदित गती होगी, उसके बाद में त्वरित गती मैं calculate करते हैं stopping time जैसा कि अपन जानते हैं V equals to U minus 80 मंदन के दोरान अगर अंतिम वेक का मान जो अपने पास में UX अपने पास चेए तो मान कि दो सेकेंड के बराबर तो एक बटा दो सेकेंड पर कंड जो होगा वो अपने पास में विराम वस्ता पर आ जाएगा और उसके बाद में वापिस रिनात्मक X की दिसा में गती करना प्रारंब करेगा इसका मतलब एक बटा दो सेकंड पर इसका धनात्मक X सबसे अधिक होगा तो X का मान अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो अपने लोग लिख सकते हैं U X T minus half of A X T square तो U X का जो मान अपने पास है वो बोलो किसके बरावर है तीन के बरावर तो तीन ठीक है T का मान कितना है 1 x 2 minus 1 x 2 A X का मान कितना है 6 मंदन जो आया था और यहाँ T square का मान अपना लिखेंगे तो T square का मान कितना आजएगा 1 by 2 by square तो यहां से अगर अपन calculate करें तो पहली value अपने पास आगया 3 by 2 minus यहां से अगर अपन लें तो 1 by 4 और यहां से लिखेंगे तो 3 इसका मलब total value आगया 3 by 4 तो 3 by 2 minus का 3 by 4 अगर अपन यहां से calculate करते हैं तो अपने पास में जो difference आएगा उस difference क तो अगर अपन calculate करें this will be equal to 0.75 meter तो जो value आ रही है वो displacement जो आ रहा है position आ रहा है वो कितने meter के बरावर है 0.75 meter के बरावर calculate कर सकते हैं LCM इसका 4 आएगा LCM 4 आएगा तो यह कितना हो जाएगा 6 minus 3 इसका मतलब अपने पास में जो value आएगी 3 divided by 4 और 3 divided by 4 को अगर अगर अपन solve करते हैं तो इसका value कितना आता है 0.75 राइट चलिए जी नेक्स्ट डिसकस करते हैं कॉशन नम्मर 12 एम द्रवेमान की वस्तू 36 से थीटा कौन पर वी वेग से प्रक्षेपित की जाती है वस्तू की ऊपर की और गती के दोरान टी समय पस्चात वेग होगा देगे ध्यानने प्रक्षेपे गती का सवाल है यहां से इसको वी मेटर पर सेकिंड से प्रक्षेपित किया गया है कौन जो लिया वो थीटा लिया है प्रक्षेपे के जो रण टी समय पर अपने से पूछा है कि इसके जो वेग है वो दिया हुआ है देखो सदीस रूप में नहीं दिया हो मत कौण मालेते हैं कोई भी कौण एलफा रहा होगा तो अपन जैसा की जानते हैं प्रक्षे पे गती के दोरान X गटक में कोई बदलाव नहीं आता तो यहां जो प्रारंबिक X गटक था V कॉस थीटा T समय पर यह वाला गटक भी इसी के समान रहेगा इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि X दिसा में कोई तोरण होता नहीं है Y दिसा का अगर अगर अपन वेग निकालें तो VY यह अपन जानेते हैं बोलो कितना UY-ZT तो UY का अगर मान लें तो यह वाला वेल्यू आ गया V sin theta प्रारंबिक वेग Y दिसा में तो अगर अगर अपन वेग सदिस को लिखना चाहें तो बोलो कितना आ जाएगा V cos theta I cap ठीक है उसके बाद में बोलो कितना है V sin theta minus ZT j cap और वेग का परिमान पूछा है इसका मतलब V बराबर under root of क्या लेखेंगे Vx square plus का Vy square तो यहां से अगर अपन solve करते हैं इस is equal to under root of V cos theta का whole square minus V sin theta minus ZT का whole square अगर अपन इसको solve करें तो calculate कर सकते हैं इसमें अपना identity लगा सकते हैं A minus B का whole square तो यह बन गया V square cos theta minus यहां से अगर अपन लेंगे तो V square sin theta और साथ में इस value को रखेंगे तो बोलो कितना आ जाएगा sorry plus तो यहां से V square sin theta plus Z square T square minus का 2A भी लगाएंगे तो यहां से comparison करने पर अपने पास में जो option correct होगा हो कौन सा होगा option number 3 यहां से कर सकते हैं solve कोई बड़ी बात नहीं है यह V square common रहेगा तो अंदर बचेगा cos square theta plus sin square theta और आगे 2A B A minus B के whole square के identity से solve करा जा सकता है is this clear चलिए नेक्स्ट question number 13 एक कण XY तल में X बराबर केटी Y बराबर केटी 1 minus alpha T समीकरणों के आधार पर गती करता है जहां K तथा alpha धनात्मक नियतांग हैं तथा T समय है کण के परक्षपे पत का समीकरण होगा लेकर परक्षपे पत के समीकरण का मतलब है कि कण जिस तल में गती कर रहा है उस तल में इसके निर्दे सांग एक दूसरे के साफ इक किस परकार से हैं परिवर्तिध रोगें तो निर्दे सांग को में परिवर्तन का जो THAT यह इकवेशन हमने पास बने रहेचा करता है कि में ल meget का से सरवा रहेख़ी हो गावलाई कोरा वरताकार होगा है लिकलट करता है तो अपने पासंगे है कि यह eliminate कर सकते हैं x से जैसे कि अपने हो given x बराबर kt है तो x बराबर kt दिया तो t का value बोलो किसके बराबर आएगा x by k इस x by k का value इस y की equation में अपन पूट कर सकते हैं तो यहाँ जाएगा k into x by k 1 minus x by k into t तो अगर solve करें तो k से k क्या हो गया cancel out हो गया और यहाँ से लेंगे तो y बराबर x minus x square और जो इसका value अगर अपन पूट करें जैसे x को multiply करा तो यहाँ से alpha t है actual में तो t को अपने replace करा x by k से sorry इसको x by k से x by k and this is equal to alpha तो अपने पास में value आजाएगा कितना x square by k into alpha तो जो option अपने पास में correct होगा वो बोलो कौन सा option सिंपल ध्यान रखना है y की equation में जो t है इस t को हटाना है और t की जगे किसका value बूट करना है बताओ x by k क्योंकि eliminate करना पड़ेगा हटाना पड़ेगा तब जाकर के y और x में संबंद निकाल सकते हैं और y और x में आने वाला संबंद बोलो किसके बराबर है y y बराबर x माइनस alpha x square y k तो ये इस कण के पत के पत का समीकरण अपने पास में बनेगा ठीक है बई चलिए next question number 14 एक m द्रवेमान की गेंद प्रत्वी से उर्धुआ दर से ठीटा कोण बनाते हुए u वेग से प्रक्षेपीद की जाती है कण के प्रक्षेपन बिंदू तधा गती के उचतम बिंदू के मद्दे कण के वेग में परिवर्तन होगा देखो बात समझो ज्यान से एक एम द्रवेमान की गेंद प्रत्वी से उर्धुआ दर से ठीटा कोन बनाते हुए u वेग से प्रक्षेपीद करी गई है तो अपने इसे माल लेते हैं देखो ध्यान समझो इसको छोड़ा u मिटर पर सेकेंड से कितने कौन पर थीटा उर्धुआ दर से ठीटा इसका एगटगा है u कॉस्ट थीटा यह वाला है u साइन थीटा प्रारंबिक वेग को मैं लिख सकता हूँ u साइन थीटा आई कैप प्लस का u कॉस्ट थीटा जे कैप जब यह अपने पास में अधिक्तम उंचाई पर होगा यहां वाली पर तो कौन से वेग का मान जीरो हो जाएगा उर्धुआ दर गटग जीरो हो जाएगा वी वाई जीरो हो जाएगा अगर वेग में परिवर्तन निकाला जाए तो वेग में परिवर्तन तो वेग में निकलने वाला परिवर्तन बोलो कैसे होता है फाइनल वेलासिटी माइनस इनिशियल वेलासिटी तो फाइनल वेलासिटी जो अपने पास होगी वो दोनों cancel out हो गए तो वेग में आने वाला जो परिवर्तन है वो यू कॉस थीटा जे कैप है कि माइनस जे कैप है माइनस जे कैप तो यह उपर की ओर होगा या नीचे की ओर होगा नीचे की ओर तो वेग में आने वाला परिवर्तन जो है वो यू कॉस थीटा है और यू कॉस थ से थीटा कॉन बनाते हुए यू वेग से प्रक्षेपित करा गया है तो परिवर्तन जो अपने पास में शो हो रहा है वो यू कॉस्ट थीटा जे कैप है माइनस जे कैप है माइनस जे कैप है कॉले क्लियर चलिए कॉशन नम्मर 15 गर्शन गुणांक निर्बर करता है तो असलब केवल और केवल एक पर डिपेंड करता है फोर्थ पर संपर्ख सताओं के खुर्द्रेपन पर क्लियर चलिए ठीटिकल है विल्कुल आसां सा कॉशन कॉशन नमर 16 बहुत ही आसां बेसिक है निम्न में से बल का मातरग नहीं है तो न्यूटन भाई साब तो बल के मातर रहे से के बसे बन रहे स्वचण बान रहें तो कौन से बाना नहीं होगा दवाला इस का मतलब सब्चायी यहार्ख नहीं है तो कौन सा ऑफ्सट करेक्ट होगा朝ा नमँए थ्री विल यहां बकाना नहीं है 16 नमर 17 यदी सतय घरस नहीं हो तो तीन केजी दरवेमान की वस्तू पर कारियर अद्कुल बल होगा देखिए संपर्ख सतय की बात करते हैं यहां पर तो यहां एक एक्शन रियक्शन काम कर रहा होगा बराबर हैं विपरित हैं इस निकाई को चलाने में इन नॉर्मल रियक्शन का कोई योगदान नहीं है क्योंकि संपूर्ण निकाई की बात करें तो इनका मान बराबर और विपरित होने की कारण यह एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं तो पूरे निकाय को चलाने का काम कौन कर रहा है बल F तो निकाय का जो तोरण है वो तोरण का मान आजिएगा बल बटे द्रवे मान का मान कितना है पाँच तो अपने बोले चार मीटर प्रती सेकंड डिसक्वाइर आज एगा आगे की और तो जितने त्वरण से ये निकाय चल रहा है वोही त्वरण दो केजी का है वही तीन केजी का है लेकिन तीन केजी पर क्या ये बल डारेक्टली लग रहा है नहीं तो तीन केजी पे लगने वाला बल कौन है यहाँ पर लगने वाला नॉर्मल रियक्शन को लगने वाला बताओ नॉर्मल रियक्शन परतिगरिया बल तो तीन केजी वाले ब्लोग को अगर अपन देखें ध्यान से तो तीन केजी वाले ब्लोग पे धक्का लगा रहा है यहाँ लगने वाली प्रतिकरिया बल संपर्ख सतय पे लगने वाला नॉर्मल रियक्शन जो इसको आगे की और एक तोरण से चला रहा और इस तोरण का मान बोलो वेड़ा कितना है चार मेटर प्रती सेकंड स्कॉयर है और जो अपने पास में द्रवे मान है वो बोलो कितना गीवन है 3 केजी तो मैं बोल सकता हूँ कि जो यहां से n का मान होगा वो m गुणा a होगा m का मान है 3 तो a का मान कितना है 4 तो टोटल बोलो कितना आ गया 12 नुटन इसका मतलब औप सन करेक्ट होगा कौन सा सेकंड तो 3 केजी वाले ब्लोक पे लगने वाले बल का मान 12 नूटन से परद रखी वस्तु वेज के सापेक्स विराम वस्ता में रहे हैं देखो इन निकाय तो चल रहा है इसके चलने के साथ साथ जो यह इसके ऊपर यह रखी हुई है वस्तु यह वस्तु इस सतय के सापेक्स फिसलनी नहीं चाहिए विराम वस्ता में रहनी चाहिए अब देखें यह ब् ब्लोक एजडत्वी निर्देस तंतर के अंदर है अगर कोई प्रेक्सक इसी निर्देस तंतर से इस गती को प्रक्षेपिद करता है इसका मतलब यह एजडत्वी निर्देस तंतर में आ चुका है और अगर एजडत्वी निर्देस तंतर में है इसका मतलब इस ब्लोक पर सदंबल कारिये करेगा स्टोडाबल कारिये करेगा तो अगर अपने इस ब्लोग का फ्री बोडी डाग्राम देखते हैं तो ब्लोग के फ्री बोडी डाइग्राम में इधर वाला कौन आया बताओ तो नॉर्मल रिक्षन डावन डाय। डावर डिरेक्षन में कौन आरहा होगा एमजी यह वाला इंगल कितना है बदाओ थीटा तो यह इंगल भी होगा थीटा थीटा तो एमजी का यह कॉंपोनेंट बोलो मैं क्या लिख सकता हूं एमजी कॉस्टीटा और इधर वाला जो कॉंपोनेंट है इस कॉंपोनेंट इस एमजी साइन तीटा अभी कह रहा है कि यह सते के साप एक स्फिसल ना नहीं चाहिए और दूसरे बल्की बात करें यह फ्रेम त्वरीत है प्रेक्ष इसको बोलो क्या लिख सकते हैं में साइन चाहिए इसका मतलब यह वाला बल और यह वाला बल दोनों परस पर क्या करने चाहिए और संतुलित करेंगे तो यहां से एम जी साइन थीटा अपने डिटेल्ड सोल्यूशन ले लिए इसका इकवल डू एम ए कॉस थीटा के बराबर तो मैं एक ही बात करता हूं तो ए अपने पास बनेगा जी टेन थीटा थीटा का मान अपने पास में दिया हुआ है तो ए का मान कितना है बताओ दस इंटू 10 37 ब 5 के लगबग इसका मतलब ओप्शन जो आजेगा ओप्शन नमर 4 विल बी दे करेक्ट तो ए विराम अवस्ता में तबी रह पाएगा जब इस वेज को अपने कितने तोरण से तोरित करें 7.5 मेटर प्रती सेकंड इसकोरेश ओके चलिए बई कि नेक्स्ट है कोशर नमर 19 को फिक कोशान नमर 19 में द्यान से देखें यदि तंतर में उपस्ती दोनों वस्ती विल विराम अवस्ता में हो तो बी का दरव énorm क्या होगा चैकर अब करें तो यह वाली गिर्नी जूय वहो तो ब्पकुस दर्वे मान रही थे तो सब पर आने वाले परिणामी वलों का मानची घरी उन्य वाला कर रहा है странit एक end fix हो और दूसरा end गती seal हो तो मैं मान सकता हूँ कि अगर ये घर नी नीचे a meter प्रती second square से आ रही होगी तो ये उपर की ओर जा रहा होगा 2 a meter प्रती second square से ठीक है free end की condition है अगर मैं यहां इस पर बलकी करता हूं इस वाले ब्लोग पर लो कितना आया yeah। इधर बंलगा तनाव आगया बदले में तनाव आ गया तो टी का मान किसे बरावर है के ठीक है तो अगर मैं बोलता हूं कि इस ब्लोग का अगर मैं क्वेशन लिखूं तो बो क्या आएगा Am um Conservator Institute in City आगे सबомеकति क्म cameras are only in the Falar E Так Water अपने और आपने ऐपने को पता है आपने को करना है यह वाला जूब लोग है पूलो यह वाला ब्रोंग कितना के जिए भाई 10 के जीन ठीक है तो बात सम्झे से कितने तोबरान से गति कर रहा होगा फ्र thirty यहां तनाव यह दरी रहा है तो इस वाले ब्लोग को चलाने वाला बोलो कौन सा है बेटा T by 2 है ठीक है तो अपने से पूछा गया है यदि तंतर में उपस्थित दोनों वस्तुएं विराम अवस्ता में हो देखो गतिसील नहीं दिया है क्या रहा है विराम अवस्ता में अगर गतिसील होता तो क्या होता अगर यह A तौरन से जारा होता तो यह अगर ही रेस्ट पर है इसका मतलब अगर यहां से अपने पास में T by 2 की बात करें तो T by 2 बोलो किसके बराबर होगा इधर लगने वाल बोलो कितना है 10 G sin 30 अब बताओ यह गतिसील है कि विराम अवस्ता में विराम अवस्ता में तो बोलो यह त्वरन काम करेंगे या नहीं क करेंगे यह कंसेप्ट अगर यह गतिसील होता तब अपन मना लेते ठीक है तो 10 G sin 30 लिया अपने तो यहां गया 100 इंटू 1 by 2 इस इस इक्वल स्टू बोलो किसके बराबर होगा टी बटा दो के तो अपने पास में T का मान बोलो कितना न्यूटन आया 100 नूटन ठीक है अगर T सब्सक्राइन के अगर यह बहना 100 नूटन है तो अगर पनी बोलते हैं इस वाले ब्लोक का अगर संतुलन की बात करूं तो अपने이면 कृफिते और तो मैं रिखच में बढ़ना बतां टीबाइस घो मांढ कितना है गई तो इस ब्लोक का द्रवेमान कितना केजी होगा 10 केजी तब इस इस्तती में ये पूरा सिस्टम चलेगा कि विरा मवस्ता पे रहेगा विरा मवस्ता पे तो अपने पास में जो करेक्ट आजएगा विल बी ऑप्सन नमबर 4 ठीक है पहले मैंने जो एक्वेशन लिखी है वो इन सल गया तो अपन यहां से द्रवेमान भी यात कर सकते हैं क्लियर चलिए कौशन नमबर 20 ठीक है जो पहले वाले में अपने गती के समीकन रखे थे जो मोशन में मानते हुए गती में मानते हुए समीकन रखे थे यहां लगा सकते हैं जैसे इस वाले ब्लोग की बात करते हैं बोलो downward कौन लग रहा होगा 10G, उपर की और कौन लग रहा होगा T, तो यहां भी कौन आएगा T, इस वाले में कौन आएगा T बटा दो, यहां T बटा दो, मैं बता सुगा क्योंगी गिरनी परिनामी बल कितने होगे, 0 होगे, तो T बटा दो लिया, अगर यह गिरनी जा रही हो होगा 10 into A, ठीक है, अगर यहां से लेते हैं value के मान को, यहां वाले को, तो अपने पास में आएगा T बटा दो, बराबर, बोलो कितना होगा 5 into 2 A, तो अगर T का मान अगर अपनी यहां से लें, तो यहां जाएगा 20 A के बराबर, ठीक है, चलिए वह यहां रख देते हैं, तो 10 G बराबर, बोलो कितना होगा बेटा, 30 A, तो अगर मैं A का value निकालूंगा, तो यहां जाएगा G by 3 meter per second square, देखोंगे तो A का मान आया, तो अपने पास में यह वाला block, 10 kg वाला block, कितने से जा रहा होगा G बटा 3 से, अपने को बुचा 5 kg वालेगा, तो 5 kg वालेगा A होगा, कि A का double होगा, A का double होगा, तो G by 3 लिखों या 2G by 3 लिखों, 2G by 3, बोले clear, तो option जो अपने पास में होगा, वो कौन सा option correct हो जाएगा, option number 1 will be the correct answer, चलिए जी, next question number 21, एक डोरी से जुड़ी M दरवयमान की एक वस्तू को G by 5 नियत त्वरण से नीचे की और D दूरी तक विस् ठीक है, यह कह रहा है कि यह नीचे की और कितने तोरण से आ रहा है, G by 5, तो नीचे की और तोरण लगा है और इस तोरण का मान मैंने लिखा, G by 5, meter per second square, रसी में तनाव आया T, downward लग रहा है बोलो कौन सा, M, G, नीचे की और अगर यह गती सील है, तो इस रसी में तनाव का मान ग्याद किया दा सकता है, पहले T, निकाल लेता है, तो अपने पास में लिखा, T minus, शरी, downward गती सील है, तो अपने यह लिख सकते हैं, इसका जो वेल्यू आएगा वेल्यू बोलो किसके बराबर है, M into A, और A का वेल्यू बोलो किसके बराबर है, G by 5, तो T का जो मान आया उस T का मान लिख सकते हैं, M Z minus M Z by 5, तो इसका मान आ गया 4 M Z upon 5, ठीक है, आप समझो देखो, तो यह कहारा है कि D दूरी से नीचे के और विस्थापित किया गया, तो डोरी के द्वारा वस्तू पर किया गया कारिये होगा, मतलब इस रस्सी द्वारा कारिये बताना है, और क द्वारा किया गया बल, मतलब तनाव द्वारा किया गया बल, तो तनाव और विस्थापन, समान दिसामे की विपरीत है, विपरीत है, इसलिए कारिये के परकरती रिनात्मग होगी, और बल का मान, इसका कारिये का मान होगा, बल गुना विस्थापन, तो बल का मान अपने पास में किसके बराबर है बताओ 4MG upon 5 और जो विस्तापन का मान हो कितना बताओ D तो किये गए कारिये का मान किसके बराबरा जाएगा 4MG D upon 5 negative का है that means the option 3 will be the correct answer negative किसलिए बई negative इस कारण से है क्योंकि जो बल लग रहा है वो और जो विस्तापन आ रहा है वो दोनों समान दिसा में हैं कि परस पर विपरीद हैं इसलिए कारिये की परकरती कैसी होगी बिटा रिणात्म होगी clear सभी को चलिए next रेक question number 22 यदि एक बल सदिस F किसी कण पर लग कर उसे इस विस्तापन से विस्तापित करे तो किये गए कारिये का मानोगा ठीकि जैसे कि अगर वैसे theoretically करना चाहें तो कर सकते हैं कि जैसे मानलो यह X गटक है तो X गटक X दिसा में विस्तापन के लिए कारिये करेगा Y गटक है वो Y दिसा के लिए करेगा Z वाला है वो Z के लिए करेगा लेकिन यहाँ पर Z दिसा में तो कोई कारिये होई नहीं रहा मतलब Y वाला गटक X Y में नहीं कर सकता है या simply अगर वैसे करना चाहो तो कारिये निकाल भी सकते है बोलो कारिये कामान कितना होगा F डोट X विस्तापन जो आएगा ठीक एफ कामान कितना 6 I cap प्लस 2 J cap माइनस 3 K cap डोट बोलो कितना जाएगा वेटा 2 I cap माइनस 6 J cap तो यहां से लेंगे तो यह टोटल हो गया 12 I cap और I cap का यह टोटल अपने पास में हो गया बोलो कितना माइनस 12 तो नेट जो वर्गडन आएगा उस नेट वर्गडन का वेल्यू बोलो किसके बराबर आजएगा जीरो गया तो यहां नेट कारिये हुआ कि नेट कारिये इस प्रिंग बल काम करेगा और इस प्रिंग बल प्रकरती में कैसा होता है संरक्षी होता है तो यहां पर अपन लोग यांत्री उर्जा संरक्षन अपलाई कर सकते हैं और यांत्री उर्जा संरक्षन क्या होगा इस्ततीज उर्जा में वरदी बराबर गतीज उर्जा में आने वाली कमी तो गतीज उर्जा में जो कमी आएगी वो किसके बराबर आएगी बताओ देखो ध्यान दो जो लोस इन के होगा गतीज उर्जा में होने वाली हानी वो किसके बराबर होता है, gain in potential energy, इस्तती जुर्दा में व्रदी के बराबर, तो गती जुर्दा में आने वाली कमी, बोलो कितना है, half mv square बराबर, इस्तती जुर्दा इस spring में कितनी संचीत होगी, एक बटा दो kx square, एक बटा दो से एक बटा दो क्या हो गया, cancel out हो गया, तो x square बराबर, m बटा k into v square, तो x का जो मान आएगा, वो root m बटा k into v, यह अपने पास में आगया, मान, बोले clear, तो यह कौन से option में correct हो रहा है, अपन चेक कर सकते हैं, this is in option number 3, तो यह अपन मान सकते हैं, under root m by k into v, यह इस spring के अंदर आने वाला, अधिकतम संबिडन का मान होगा next question number 24, ज्यान से समझें, कि जो अपने पास में, यह करा है, m दरवेमान की एक वस्तु, आर्थ रीजा का उर्द्वादर वरत पूर्ण करती है, डोरी में अधिकतम यह निवन्तम तनाव का अंतर होगा, देखें, मैं एक जनरली अपन डाइगराम से कर लेते हैं, ज्यान ठीक है बई, इसकन पे डाउनवर्ड बोलो कौन सा बल लग रहा है, mz, यहां लगने वाला बल बोलो कितना है, t, मैं equation लगा हूँ, अगर मान लो, t-mz बराबर, m v square बटा r, तो t का मान, बोलो किसके बराबर आएगा, 6 mg के बराबर, add हो जाएगा, mg उदर जाके, v square का मान रखेंगे, 5g r, तो 5 mg प्लस mg बराबर, 6 mg, ठीक है, इस वाले point पर अगर अगर अपन पहुंचे, अधिक्तम बिंदू पर, तो अगर यहां पर तनाव का मान 0 भी है, नियूनतम 0 है, तो यहां पर mg बल के कारण, यह करण वरताकार गती, पूरा करणे में सक्षम है, तो निय क्लियर, चलिए हुए, नेक्स्ट रहे, क्योशन नमर 25, ठीक है, दरसाएगे चित्र में M दरवेमान का एक गुटका, स्प्रिंग के साथ जुड़ा है, और स्प्रिंग का दूसरा सीरा नियत वेग V से खिंचा जाता है, स्प्रिंग में होने वाले अधिक्तम परसार का मान क चरल आवर्दगती SHM परफॉर्म कर सकता है, और SHM परफॉर्म करेगा, तो अपने इसे मान सकते हैं, कि जो इसका V max होगा, उसको अपन माल लेते हैं A omega, यहां पर देखो V max है, और A कौन है परता हो यहां पर, A है इसमें आने वाला आयाम, और आयाम किसके बराबर होगा, अधिक्तम संबिडन के बराबर होगा, spring में आने वाले maximum compression के बराबर, तो A का जो value आएगा, वो वो लोग किसके बराबर होगा, V upon omega, तो omega को अपने लोग लिख सकते हैं, under root K by M, ठीक है, तो under root K by M लिखेंगे, तो M कहां चला जाएगा, उपर, तो अपने यह बोल सकते हैं, कि जो maximum compression आएगा, संबिडन आएगा, this will be V under root of M by K, clear, तो option number, second will be the correct answer, यह question number, 1 से लेकर के 25 तक के solution है, आप लोग इनको देखें, समझें, ओके, thank you and good luck. Hello students, तो चलिए टेकनो 24 का exam solve करते हैं, और 11th का जो paper है, जिसमें 11th में chemistry का जो portion है, वो मैं solve करवाने जा रहा हूँ, मैं अभीन जोसी team chemistry CLC seeker, तो चलिए दोस्तों, one by one question start करते हैं, सबसे पहला जो अपना chemistry में question है, 26 number question है, तो इसमें यह question है, mole concept का, mole अवधारना कहते हैं, ज पहली अविक्रिया दे रखी है, यह दूसरी अविक्रिया दे रखी है, और यह तीसरी अविक्रिया दे रखी है, अब इन तीनों अविक्रियां क्या बोला गया है, 206 gram NX के उत्पाद मनाने लिए कितना धातू M चाहिए होगा, अपने को NX का निर्मान करना है, और कितना हातु चही होगा यह आपको पूछा गया है question में ठीक है जहां पर जो भी यह तीनों अभिक्रियां दे रखें इन तीनों अभिक्रियां में यदि तत्व M है तत्व N है और तत्व X से इन सबका परमालू भार दे रखा है यदि मैं मानता हूँ कि जो M X2 है सबसे पहली बात आ 13 M X2 अभिक्रिया करता है फिर से X2 के साथ तो उत्पाद क्या बना रहा है M3 X8 ओके डियर अब क्या है M3 X8 M3 X8 जो है वो अभिक्रिया कर रहा है M2CO3 के साथ M2CO3 के साथ ठीक है इससे उत्पाद क्या बन रहा है M X ओके डियर और साथ में CO2 ठीक है जी और साथ में M3O4 M3O4 अब पहली अभिक्रिया संतुलित है दूसरी अभिक्रिया संतुलित लेकिन तीसरी अभिक्रिया संतुलित नहीं इसको संतुलित करना पड़ेगा कैसे संतुलित करेंगे यहां पर 3 M1 होगे हैं यहां पर 3 M1 होगे हैं यहां आठ एक्स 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 संतुलित हो गया अब बार मनाने चाहिए अब चेक कर लो या बिग्रिया जो है वह संतुलित है ठीके डियर अब हमें क्या करना है अपने को पूछा गया है कि धातू के कितनी मात्रा ली जाए है ना धातू कितनी तुम्हें मानता हूं पहले एन मोल धातू के परियुक्त होंगे हम मान लेते हैं धातू के एन मोल परियुक्त होते हैं क्योंकि ये एक अनपात एक में है तो इसके एन मोल से इसके कितने बनेंगे एन मोल ही बनेंगे ठीके डियर अब क्या है ये एन मोल जो बने है आगे यही एन मोल अपने को काम में लेने है और ये तीन अनपात एक है यहाँ पर क्या है तीन अनपात एक यह है तीन और यहाँ पर है एक तो जितने भी यह मोल होंगे उसका एक तीहाई मोल यह बनेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एन बटा तीन मोल इसके बन जाएगे और यही N बटा 3 mol जो है यहां परिउक्त हो रहे हैं और यह N बटा 3 mol जो है जब इससे अभी करिया करें तो इसके एक mol से इसका 8 mol बनता है तो हम क्या बोलेंगे 8 गुना बन जाएगा तो 8 N बाइ 3 यह mol किसके आगे NX के अब हम चेक कर लेते हैं कि जो NX है उसके अपने को mol कि कि फिला हो जाएंगे वाइजि एनक्स के मोल होंगे NX का दिया गया भाहर 206 Nx का मॉलर वार NX का मॉलर वार कित्ता है कि एक सगह से कि WIN पॉलर 추가 बाहर है अपने पास NX का मुलर बार है N का है 80 और N का है 23 और X का 80 दोनों को add कर दें NX का आजाएगा तो यह आजाएगा 103 ठीक है तो अपन दिया गया भार बटा मुलर भार से मुलो की संख्या आगी 2 तो हमें इसके कितने मूल बनाने हैं 2 मूल बनाने हैं 2 मूल तो अपन यह जो 8 N डिवाइड बाई 3 है वो 2 मूल के इकपल आना चाहिएं कर देते हैं 2 के इकपल तो 8 N डिवाइड बाई 3 is equals to 2 यहां से N मूलो की संख्या कितनी हा जाएगी मूलो की संख्या कितनी हा जाएगी 4 डिवाइड बाई 3 3 डिवाइड बाई 4 यहां से मूलो की संख्या कितनी हा जाएगी 3 डिवाइड बाई 4 नमबर ओफ मूल आ जाएगी 3 डिवाइड बाई 4 और हमें पुछा गया बाहर कितना होगा तो बाहर कितना हो जाएगा दरवेमान कितना आ जाएगा मोलर बार से गुणा कर दें, तो इसका मोलर बार कितना है भाई, दातों का, क्योंकि दातों को पूछा गे, इसके मोलर बार 56, तो 3 बटा 4 गुणा कर दिया, 56 के साथ, तो यहां से किता आ जाएगा, 42, तो 42 ग्राम अपने को चाहिए होगा, 42 ग्राम चाहिए होगा, यदि हमें 206 gram NX बनाना है तो दातो 42 gram चाहिए तो option आजाएगा first तो 26 में हो जाएगा first उमिद गर दे आपका सही हूँ आगा बेटा next 27 27 बोला गया कि स्वर्ण और quards की एक नगेट मतलब गांठ मोले एक दोनों को मिस्रित किया जाता है तो कहा जाता है स्वर्ण के x ग्राम और quards के y gram युक्त होते है मतलब एक जो है स्वर्ण जो है वो पर युक्त हुआ है और स्वर्ण का कितना काम में लिया है x gram काम में लिया है ठीक है जी आगे क्या बोल रहा है y gram quards काम में है तो quards कितना आ जाएगा काम में quards आ गया quards कम में आया है y gram ठीक है जी अब क्या बोला है घनत्व D होता है मतलब यह जो मिस्रन बना है इस मिस्रन का जो घनत्व है इस मिस्रन का घनत्व दे रखा है आपको D ओके आप पुछाए swarn तथा quards का घनत्व यह दे D1 है और D2 में सई संबंद्व बताओ मतलब जो swarn अकेला है swarn का घनत्व दे रखा है और मिस्रन का घनत्व दे रखा है अब एक बास सोचो कि यदि एक swarn का टुकड़ा है ठीक है एक quards का टुकड़ा है ठीक है दोनों को मिलाया मिस्रित किया नया टुकड़ा बन गया देखो आप ये भी कह सकते हो इसमें द्रवेमान सरंक्सित रहा है और आप ये भी कह सकते हो कि इसमें आयतन सरंक्सित रहा है यदि मैं आयतन सरंक्सित करता हूँ इसके अंदर क्योंकि आपको पताओ तो ठोस जो है वॉल्यूम या आयतन के योग के बराबर तो मैंने जो पहला जो स्वर्ण है उसका वीवन आयतन माना है जो क्वार्ज है उसका वीटू आयतन माना है और जो नया मिस्रण तयार हुआ है उसका वी आयतन माना है ओके डियर अब मुझे पता है कि जो कुल आयतन है वो कुल द्रविमान बटा आयतन, द्रविमान को M से पर दिर्शित करते हैं और आयतन को V से, यदि मैं इसके आयतन को लिखना चाहूं, तो आयतन क्या हो जाएगा बेटा, द्रविमान बटा घनत्व, ठीक है, तो कुल जो आयतन आया है, कुल आयतन क्या हो जाएगा, कुल द्रविमान X plus Y बटा कुल जो मिसरन मना है उसका घंत हुआ ठीके डियर जो मिसरन मना है उस मिसरन का कुल भार कितना हो जाएगा X तो स्वर्ण काम में आया है और Y ग्राम क्वार्ड्स काम है तो कुल दरवे मान यह आ गया और बटा घंत हुआ गया यह वी की अपने मान पूट कर दिया V1 क्या होगा बेटा V1 बोले तो जो पहला है अपने स्वर्ण को रख लेते हैं V1 और क्वार्ड्स का आयतन मान लेते हैं V2 तो स्वर्ण का आयतन क्या हो जाएगा स्वर्ण का आयतन होगा y है ठीक है जी उसका घनत्व कितना है quards का d2 घनत्व है तो इनको यदि मैं संबंदित करना चाहूं तो ये इनकी विज़े संबंद नहीं आ जाएगा का आईतन की साहितास यदि मिस्रान त्यार किया गया है तो ये संबंद मुझे ढूंड़ना एक कौन से option में है तो x बटा d d1 ब्लस y बटा d2 बराबर x ब्लस y बटा d ये तो पहले में आ गया तो इसका answer क्या जाएगा first वाला ओके डियर चलो next चलते हैं ये clear कर देते हैं ये हुआ clear चलो 28th 28th question सिर्फ simple सा एक मोल का परतिसत पर आधारित प्रस्न है बहुत सम्मानिर बहुत आसान प्रस्न है क्या कहा कर रुदियोमान शोस जेधिकrist कि अधिक अब बोला क्या जा रहा है इसमें carbon है hydrogen है और nitrogen ठीक है carbon का परतिसत h के परतिसत का ना, थे कुझे जी तो हाइड्रोजन के पर्तिसत से जे 6 गुना कर देते हैं कार्बन कता, कितना आ जाएगा, शिक्स एक्स पर्तिसत आ जाएगा ठीके जी, अब उपने क्या करना है, जबकि नाइट्रोजन का पर्तिसत कार्बन तथा Kypon के योग का, 1.5 गुना है, तो कर देते हैं, योग, दुनों का योग किता आ गया, 6X और 1X, 7X, और उसका कितना करना है, बटा, 1.5 ठीक है, उसका अपन को 1.5 करना है, ठीक है जी, तो उसका 1.5 गुना कर दिया, ठीक है, थोड़ा सा सही कर देते हैं, इसको 1.5 को, ठीक है जी, तो यह गया 1.5 इसका परतिसत ठीक है बटा अब क्या होगा अब हम पने को क्या करना है है ठीक है तो सबसे कम संभव मोलर दरविमान क्या होगा देखो हम पहले क्या करते हैं इससे मुलानुपाती सुतर ग्याद करते हैं इससे क्या करते हैं मुलानुपाती सुतर कैसे ग्याद करेंगी इसका परमानविक दरविमान एक हो गया और 7x into 1.5 बटा क्या हो जाएगा इसका दरविमान 14 होता है यहां से किता है आया एक्स आया और यहां से किता है यह 14 से 2 बार चला जाएगा ठीक है तो यह आ जाएगा 3x बटा 4 ठीक है बटा जी उसके बार हम क्या लिखते हैं सबसे चोटा वान यहां पर क्या हो जाएगा एक्स बटा दो का सब में भाग लगाते हैं तो इसमें एक ही आ जाएगा और इसमें दो आजाएगा एक्स बटा दो का भाग लगा रहे हैं अपन लोग बिटा इस में X बटा 2 का भाग लगाएंगे तो इसमें 3 बटा 2 आजाएगा ठीक है अब ये जो सुत्र आएगा वो क्या आजाएगा इसको अपने 1.5 लिख देते हैं इसको लिख दिए 1.5 ठीक है जी अब इसे सुत्र क्या बनेगा कार्बन का हो गया एक हाइड्रोजन का हो गया दो और नाइट्रोजन कितना हो जाएगा नाइट्रोजन हो जाएगा एक पॉइंट पांच लेकिन इसको सरन अनुपात में बदलने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा दो से गुना करना पड़ेगा तो सरन अनुपात में क किता आजाएगा कार्बन का 12 होता है एसे 2 वार कार्बन आगे हाइड्रोजन का 1 होता है एसे 4 वार हाइड्रोजन आगे नाइट्रोजन का 14 होता है एसे 3 वार नाइट्रोजन आगे ठीकी विटा तो यह आजाएगा 70 किता आजाएगा 70 वह एक यही परमानू है तो 70 आ रहा है ऑप यदि इसके कम से कम दो से गुणा करते हैं से झिțने गुना करते हैं कि इसके सभावत से गुना करना पडुद आ रिख प्रूप्र से सब्सक्राइब देगा इंयों कि मूत उसपे ऑपरोप्रिए टीले ख्यां पर देगा नेग्स्ट- करते हैं यह होगा ठीक है नेक्स्ट और तीसवा बोला गया एक आइरन का एक मॉल पॉइंट छे पांच मॉल ओटू से अभी करिया करता है इससे क्या मनता है एफी यो बनता है और एफी टू ओ थी बनता है ठीक है तो इसमें कितने अनुपात में एफी टू थी यह बोल ना लए फेररिक औक्सैड और फैरस औक्सैड यह होता है फैरस ओक्सैड सेटा दें और फैरिख ऑक्सैड को बोलते और फैरिक कुsimको अक्सेड किसको बोलते है एफी टू ओ-3 को अ, ठीक है बटा माकाас मादे इसमें जो एफी है आइरन है हैं जब और अभीक्रिया किससे कर रहा है और टू के साथ तो अब क्या उत्त्पाद बनेगा इस से एक तो पाध बनेगा एफियो और एक उत्पाद बनेगा ऐफिटूजी ऑधी चे में तो ट्री के कोई भी अभीक्रिया होते दोस्ट में हमेशा द्रविमान सरंक्षित रहता है जो आई ओतना एक औक सैडित के मानता हूं Y mole तीके बेटाजी चलो अब इसमें six नहीं परॉलयमर टॉल कितना मोल है एक मोल यह तुम्हें क्या है, तो एक वारव F5 रे, हर F5 में होगा होगा, चलो, नेक्स्ट, जो F2O3 फैरिक ऑक्साडे इसके Y मोल है, लेकिन हर F2O3 के अंदर दो F5 नहीं है क्या, जितने F5 के मोल होंगे, जितने F5 के मोल उपस्तित हैं, उसके एक गुना F5 के मोल होंगे, तने ही गुना iron के होंगे क्योंकि एक अनुपात एक में है और इसमें दो अनुपात तीन में है तो F2O3 के एक मॉल है तो इसमें दो मॉल तो iron के आएंगे और तीन मॉल किसके आएंगे oxygen के आएंगे ठीक है तो अपने को तो iron के लिए काम कर रहे हैं अब oxygen के लिए भी काम कर लेते हैं, 0.65 oxygen के अनु के मोल, लेकिन एक अनु में कितने परमाणू है, दो परमाणू, तो गुणा किस से कर देते हैं, दो से बराबरा जाओ, यदि एक स्मॉल फैरिक, फैरस अक्साइड है, तो ये एक गुणा इसमें oxygen होगा, प्लस, यदि फैरिक अक्साइड है य मोल है, तो इसमें तीन गुणा oxygen नहीं उपस्तित किया, तो अपने पास दो सम्मीकर्ण ने आ गई है, इन दोनों सम्मीकर्ण लोग हल करने के लिए क्या करते हैं, अपने लोग ये सम्मीकर्ण एक मानता हूँ, ये सम्मीकर्ण दो मानता हूँ, और सम्मीकर्ण दो माइन से करता हूँ तो इस साइड तो X है तो X cancel हो जाएगा 3 Y और 2 Y क्या बच जाएगा Y बच जाएगा और ये 0.65 गुणा 2 है तो 1.3 हो जाएगा 1.3 से 1 जाएगा तो 0.3 हो जाएगा तो हमारे पास Y की value कितनी आगी बेटा 0.3 अब अपन X को सोल करते हैं तो उपर वाली सम्मिकड़ में value पूट कर देते हैं तो उपर वाली सम्मिकड़ में value पूट करेंगे तो 1 तो 1 ही रहेगा बराबर X की जगा अपन X रख देते हैं और Y कमान 0.3 गुणा 2 आजाएगा तो यहां से X का value कितना आजाएगा बेटा जी X कमान आजाएगा 0.4 ठीक है जी हमें क्या पूछा गया है कि इन में दोनों के मोलों का अनुपात क्या होगा तो हमें पूछा गया है X अनुपात Y फेरस और फेरिक का अनुपात पूछा गया है ठीक है बेटा तो फेरस का कितना है या मोल फेरस का या मोल 0.4 x की value 0.4 है और फैरिक का किता है बैटा 0.3 तो ये 0.3 पुट कर दिया तो 4 अनुपात 3 आ जाएगा आज़ाएगा आज़ाएगा 4 अनुपात 3 कौन सा अप्शन है 2 वाला तो इसमें कौन सा अंसर आ जाएगा ओने इसमें 2 आप कमेंट करके बताएं आपको एक क्वेस्टन कैसा लगा बहुत प्यारा क्वेस्टन लगा मुझे तो ठीक है बेटा जी चलो नेक्स्ट आते हैं तीसवे क्वेस्टन में सांदरताओं पर आधारित बहुत प्यारा क्वेस्टन है हम लोग जब मौल को पढ़ते हैं तो हम लोग सांदरताओं को भी पढ़ते हैं मौलरता वगेरा तो ये जो क्वेस्टन है इसमें अलग-अलग लवण है उन लवणों के अलग-अलग सांदरता के साथ अलग-अलग आईतन को मिस्रित किया गया है और इस mission में जहां तक मैं देख पा रहा हूँ option में अलग-अलग आइन दे रखे हैं और इन आइनों की सांधरता पूछी गई है तो मैं क्या करता हूँ जिन आइनों में कुछ परिवर्तन नहीं हो रहा पहले उन पे काम करता हूँ जड़ी कोन कोन मिलाया गया है कलूडik j는 mylrrik j는 kCl ठीक है जी और कहीं है एक मिलाया गया है na no3 ठीक है जी और कहीं है एक मिलाया गया है azeno3 अब संभावना किस सीज के azeno3 जब उसमें जाये गा तो ezका ag plus जो है वो c-l- के साथ हो सकता है तो तक मृझ में पहले काम करना प्यक्ति पर पहले के काम रेहा केवल जो आयन है मतलब जिन में कोई परिवरतन थे ये जिन में गई वे सकते पहले के सेफिंध के बा-प्यक्ट के जिरुए के विदाब हो DSU आयतन लिया 500 ml, ठीक है जी, इसका कितना molar ता है न 3 का, 0.01, ठीक है बेटा जी, molar इसका आयतन कितना लिया है, इसका आयतन लिया है, 200 ml, ठीक है, और अजी न 3 है, इसका कितना है, 0.1 m, और इसका कितना आयतन लिया गया है, 500 ml, ठीक है, अब अपने को क्या करना है, एक सुत्र ल यदि मॉलर्ता मिसरण के लिए है दो चीजें मिसरित होती है तो इसके लिए सुतर लिखवाया जाता है M1 V1 प्लस M2 V2 अपॉन V1 प्लस V2 और यदि तनू किया जाता है तो सुतर लिखवाया जाता है M बराबर M1 V1 अपॉन V1 प्लस V2 देखो तनुताम और मिस्रण में फरक क्या है यदि दोनों उभेनिष्ट समान विले के विलियन है और उनको मिस्रित किया जाए तो ये मिस्रण का फॉर्मला काम में आगा क्योंकि आपने दो एक ही एक जैसे विले वाले को मिस्रित किया है और यदि आपने क्या किया है एक जै को मिस्रित करोगे तो इस इस्तिती में तनुता का सुतर लगेगा क्यों लगेगा क्योंकि केसीयल के लिए जो केसीयल का विलियन है उसमें एनेसीयल को कोई लेना देना नहीं है क्योंकि इसमें अलग विले के कण है एनेसीयल में और केसीयल में अलग विले के कण है इसका है, NaNO3, RAZNO3 इन दोनों में उवेनिश्ट को नईahaha और NaNO3 में इसका मतलब इसमें दोनों में एक विले का आयन है वो उवेनिश्ट हो गया, तो यदि मैं NaNO3 के लिए काम करता हूँ तो बिले़ो से वे ङता हैं और जब दूनों आएन बेनिष्ट नहीं है कोई विले का हिस्सा बेनिष्ट नहीं है तो आम शुत्र लगाई था तरुता के जो दोनों सुत्र आपके सामने लिखे होगे तो मैं पहले k-plus के लिए काम करता हूं तो k-plus की जो सांदरता है या molar ता इसको ऐसे परदर सिर्क किया जाता है ऐसे डब्बे से तो ये तनुता की स्थिति है तनुता की स्थिति का मतलब समझ गए क्योंकि यहां से k-plus के वाल एक ही जगह से आ रहा और कहीं से नहीं आ रहा तो अपन के वाल M1 V1 इसकी संदरता जितनी KCL की संदरता होगी उतनी K-plus की होगी तो M1 हो गया 0.1 V1 हो जाएगा 500 ठेके और बटा क्या रखना है कुल आयतन रखना है तो कुल आयतन यदि 2 है तो M1 V1 और यदि 3 जने होगे तो 3 में V3 भी आ जाएगा और यदि इसमें भी क्या आ जाएगा M3 V3 यदि 30 रिविलियन में भी उपस थी तो ठीक है डियर चलो तो यहां पर V1 500 है V2 200 है फिर 500 है तो यह कितना आ जाएगा 1200 ठीक है जी यह 2-0 से 2-0 कट जाने है ठीक है जी तो यह कितना आ जाएगा K प्लस पॉइंट पांच बटा बारा जो की लगबग किसके एकवल होगा पॉइंट 04 के बराबर होगा लगबग पॉइंट 04 ठीक है जी बेटा जी चलो अब मैं काम करता हूँ अलग दूसरा एन पर जो किसी में बिंदे को 01 गोना 200 बटा क्या जाएगा 1200 कुलायतन तो वही रहेगा ये 20 से 20 कट जाएगे तो 0.02 0.02 बटा क्या हो जाएगा 12 और 0.02 बटा बारा क्या होगा लगबग 0.006 का पर छोटी वेल्यू आएगी 0.0016 के लगबग बरबर आएगी ठीक है डियर चलो इसको जब हम हल करते हैं तो ठीक है नेक्स्ट अब बात करते हैं NO3- पे क्योंकि AG फिर आवस्च्छेप में जा सकता है तो NO3 की क्या खास बात है वो थोड़ा द्यान से देखना लगा इसमें क्या लिखोंगा देखना धियान से इसमें लिखेंगे M2 V2 प्लस M3 V3 upon V1 प्लस V2 प्लस V3 तो 0.01 गुणा 200 प्लस किता हो जाएगा 0.1 गुणा 500 बटा क्योंकि उन आयनों की सांदर ता भी उतनी होगी जितनी लवनों की एक एक आयन ही दे रहे हैं पानी में ठीक है कुल आयतन तो बटा में की आएगा 1200 ही आएगा तो ये भी लगबग 0.04 के बराबर होगा ये सब मोलर ताए हैं तो M लिखना चाहिए में रको ठीक है बिटा जी अब ये उप्सन कहीं मैच कर रहा तो पहरे उसमें काम करता हूँ K मैच कर रहा है एजी पे में ने काम नहीं किया इसमें NA lagi match नहीं कर रहा तो ये आएँसर नहीं होगा दूसरा K 매che कर रहा है NA match कर रहा है NO3 prohib match कर रहा है तो आए जाएगा सेकेन तो तीसवे में कुन सारा अजाएगे बेटा जी सेकेन ओक्ड नेक्स चलते हैं 31 में ठीक है तो अब 31 वा क्या question है, यह रहा 31 वा, electron वा proton का द्रविमान का अनुपात क्या होगा, बहुत आसान question है, आपको electron का द्रविमान भी पता होना चाहिए, किसका द्रविमान, electron का कितना होता है, अब अपने क्या पूछा गया, इनके द्रविमानों का अनुपात? क्या पूछा गया, electron का द्रविमान, m of electron वाटा, m of proton, इनके द्रविमान अलग-अलग है, तो यह तो option आई नहीं सकता हम यह लिखते हैं, किलोग्राम में लिख लेता है, तो 9.1 गुणा 10 की घात माइनस का 31, यह भी किलोग्राम में लिखा है बिटाजी मैंने, तो नीचे वाला भार भी किस में लिखोगे, किलोग्राम में, 1.66 गुणा 10 की घात माइनस 27 किलोग्राम, तो यह लगबग वैल्यू आती है, एक बटा 1837, हम लोगी याद भी करवाते हैं, कि जो यह इस तरह के वैल्यू होती है, यह जो इलेक्टोन और प्रो टोन के द्रविमान का अनुपाद है, यह बट्चों को आद इसी कारण से हम जो पर माणु उसमें एलेक्ट्रोन का दरविवान नहीं जूडते हैं मुख execute जोडते हैं आ 32 वक пон intesteless rουν रहा है यह पर्माणु के इस तरह से हम पर दर्शित करते हैं इस करते। इस परतर्शित रूपके अंदर प्रोट२ निउट्रोन इलेक्ट्रोन इक पर मॉद्द और डिया जाता है तो इस में फो प्रोटौन के संहिया लेको सेा जाती है। जाता है और एक ओपन दर्विमान संख्या बोलते हैं और जैड को पन परमानु करमांग या परमानु करमांग संख्या बोलते हैं ठीक है और यह जो प्रोटोन होते हैं किसी भी परमानु करमांग का कार्य करता है किसका कार्य करता है परमानु करमांग का उतने ही प्रोटोन हो जाएंगे यहां पर इसको परदर्शित कर रखा है आपने किस तरह से एक्स यहां पर है 89 और यहां पर है 231 ठीक है बेटा जी तो यहां प्रोटोन कितने आगे 89 और जितने उदस इन परमणम प्रोटोन होते रहे होते नहीं क्या होंगे इलेक्ट्रोन तो इलेक्ट्रोन भी कितने आजाएंगे बेटा जी वो भी क्या आजाएंगे 89 अब रही बात नियूट्रोन की तो एक बार बताओ यडि प्रोटोन प्लस न्यूट्रोन का अग्मान 231 है और जिसमें से प्रोटोन कितने है 89 है तो यही मैं बात करता हूँ neutron की तो कितना हो जाएगा 231 minus 90 हो गया क्या नियासी बोलते हैं इसको तो ये कितना हो जाएगा बेटा जी 142 इसको solve कर लो तो proton कितने हो गया भाई proton हो गया है 89 neutron कितने हो गया है 142 electron कितने हो गया है 89 ठीके जी 89 142 89 तो आप का अंसर कौन सा हो जाएगा second तो next 33 पे चलते हैं बहुत आसान question था बेटा ये अपने atomic structure का question था 33 पे 33 भी फिर से परमाणू सरंचना का एक simple सा question है जिसमें क्या गया है plank नियतांग हाला कि हमें plank नियतांग की value यार होती है h की 6.63 into 10 raised power minus 34 और हमें क्या दे रखा है प्रकास का वेग हमें याद दी रहता है जिसको अपन वी से परदर सित करते हैं 3 या C से भी कर सकते हैं वैसे कोई बड़ी बात नहीं जो इस standard है वह काम में देता है अपन किस से कर सकते हैं C से भी कर सकते हैं ये लो तो ये आजाएगा C बराबर 3 into 10 की गात 8 मेटर पर सेकेंड ठीक है अब ये क्या दे रखे हैं आवर्ती आवर्ती को पर न्यू से परदिस करते हैं न्यू बोले तो वी होता है मुक्का मार के इस तरह से करते हैं मसते हैं ये चलो लेकिता आजाएगा 8 into 10 की गात 15 सेकेंड की गात माइनस वन बोल दो एक बटा सेकेंड बोल दो या हर्ड्स बोल दो एक ही मतलब इसका तो हमें क्या पूछा गया प्रकास का नेनो मिटर में क्या बताना है तरंग दे धर ये तो लेमडा क्या होता है भाई जी c by new लिख दो या फिर एक सुतर होता है new बराबर c by lambda तो एक ही बात है तो लेमडा क्या हो जाएगा c by new अब अपने को sorry c by new तो अपने क्या करना है c by new वूट पुट कर देते हैं लेमडा बराबर तो लेमडा में c की वेलू कितने 3 गोणा 10 की घात 8 बटा new कितना दे रखा है बेटा जी new दे रखा है अपने को 8 into 10 की घात 15 ये है 1 बटा सेकेंड और ये है मीटर पर सेकेंड मीटर पर सेकेंड ये पर सेकेंड तो कर जाएगे मीटर में आएगे भी आंसर जो आएगा तो ये आजाएगा 3 बटा 8 गोणा 10 की घात कितना हो जाएगा 10 की घात हो जाएगा उपर माइनस 15 जाएगा ना तो माइनस का हो जाएगा 7 लेकिन ये मीटर में आएगा ये इसको नेनो मेटर में बदला जाए तो यह हो जाएगा 3 बटा 8 गुणा 10 की घात 2 नेनो मीटर इसको small n से दिखाते हैं अपन लोग ठीक है बेटा जीन अब यह 300 बटा 8 हो गया लगबग जिसको अपन कह लिख सकते हैं 30 बटा इंतो 10 की घात 1 और यह किसमा आजाएगा नेनो मीटर के अंदर ठीक है और यह लगबग 4 आजाएगा हाला कि आएगा तो 3.755 इसको लगबग अपन 4 ले सकते हैं क्योंकि यह मैचिंग कर रहा है क्योंकि लगबग बोला इंटो दस गाते यह आगे इसका 4th answer तो 33 का क्या जाएगा 4th ओके डियर चलो नेक्स करते हैं क्वेस्चन को 34 34 फिर एटोमिक स्टेक्चर का है परमाणविक सरंचना का बहुत ही आसान क्वेस्चन है क्या काहा है हाइड्रोजन की तीसरी बोहर कक्षा जिसको R3 से परदरसित किया है जिसको R4 से परदरसित किया है इनमें संबंध की option देएगे है आपको यदि पढ़ता हो तो जो बोहर तिर जाओती होती है समानुपाती होती है N2 by Z जहां N क्या है कोस की संख्या और Z क्या है परमाणू क्रमांग यदि एम मैं बात करता हूँ R3 upon R4 यदि एक चीज़ और देखो परमाणू क्रमांग तो फिक्स हो गया न तो R को समानुपाती है पर N2 रखना पड़ेगा तो R3 क्या हो जाएगा N3 का स्क्वेर और R4 क्या हो जाएगा N4 में लब चोथे कोस का स्क्वेर ठीक है जी बेटा जी तीसरे का स्क्वेर क्या हो जाएगा 3 का स्क्वेर हो जाएगा तो 3 का स्क्वेर हो गया 9 और N4 नो चोथे कोस का स्क्वेर क्या हो गया 16 वो क्या हो जाएगा R3 बटा R4 तो हम क्या बोल सकते है R4 क्या जाएगा इससे R4 जाएगा आर फोर बराबर आजाएगा आर थी इंटू सोड़ा बटा नो देखो ऐसा कोई option है तो बिटा तो इसमें आर फोर पहला वार option आर फोर बराबर नो बटा नी सोड़ा बटा नो तो इसमें कौन सा आएगा सेकेंड बटा तो चोतिश में बहुत आसान आसान बहुत प्यारे प्यारे question था कि आप score कर पाऊ और देखो कि किस तरह के question बनते हैं ठीक है डियर चलो और questions को समझो बहुत अच्छे जी कितने logical tricky question आपके लिए रखेगे है 35 क्या बोला गया है electron एक अक्षा में वेग ठीक है V जो होता है समानुपाती होता है Z बटा N के है ठीक है जी कि मत दे गलत graph का chain करो तो पहला है V और N V समानुपाती होता है तो V और N का यही graph बनेगा अती परवले जो बोलते हैं तो V और N का यह graph बिल्कुल सही है कोई दिक्कत नहीं है V 1 बटा N तो V 1 बटा N के तो समानुपाती ही है एक बटा N के तो समानुपाती है तो इसमें सरल रिखा बन जाएगा यह graph बहुत है अपना अंसर तो गलत graph है ठीक है फिर क्या बोला है V और Z तो V समानुपाती Z है यह बात भी सही है तो सीधा सिमानुपति इस तरह की रिखा बन जायेगी, लेकिन वी ऐन के यदि इस तरह से अति परवले बन गया, आप सोचो न, इन दोनों सुन, या तो ये सही हो सकता है, या ये ग्राफ सही हो सकता है, ये ग्राफ सही है, तो हमें जब ग्लत पुछा गया, तो अपना आंस और इसकों के कुल संख्या क्या होगी ठीक है N बरावर क्या दे दीया 5 व्यसे आपको पता हो तो जो भी कोस है उस काऔर के अंदर जो लिखवाया जाता है कख्षक कक्षक होते हैं n-square कक्षक कितने होते हैं n-square n-square यहा 안돼 n कितना हो गया 5 5 का कितना हो जाएगा 25 से कहान नहीं है तो कितना आ जाएगा और ilektron कितने होते हैं किसी कोस के इंदर कुल ilektron आपको बता हो 2 n-square किसी भी n-way post में कुल ilektron कि संし 무 2N square होती है तो इलेक्ट्रोनों की संख्या 2N square है तो हर एक जो कक्षक उसमें 2 electron नहीं आ रहे हैं क्या तो वापस बटा दो कर दो क्या दिक्कत है तो 2N square पचास हो गया 2 इंटू 5 का ही square 25 गुणा 2 हो गया तो 50 और जितने एक कक्षक में 2 electron टोनाते हैं ठीक है तो 36 उसमें किता आजाएगा first चलो next चलते है 37 में परमान भी कक्षकों में उर्जाव का बढ़तावा करम देखो ये जो अलग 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 लिखे है उपकोस लिखे हैं अलग कि उपकोस बजावपन करम देखते हैं तो n plus l नियम से देखते हैं किसे देखते हैं n plus l जैसे 4p है 4f है मैं तो option लिख रहा हूँ कौन कौन से 6s है और 5d है ठीक है तो इसमें n की value किती है जो आगे लिखी रहती है n की value जो आगे लिखी रहती है वो n की value जैसे जो integer लिखा रहता है आगे वो n की value होता है ठीक है बेटा तो यहां पर n का value किता हो जाए मैं n लिख देता हूं यहां और यहां क्या लिख देता हूं L ठीक है बेटा जी इसमें n का value 4 हो गया इसके लिए n का value 4 हो गया इसके लिए n का value 5 हो गया L का value P के लिए 1 होता है, हमें याद होता है, F के लिए 3 होता है, हमें याद होता है, S के लिए 0 होता है, हमें याद होता है, D के लिए 2 होता है, ये भी हमें याद होता है, ठीक है, नहीं है, तो कर लो क्या रिक्त है, ठीक है, N प्लस L क्या हो जाएगा, भाई जी, दोनों को जो जिनमें अन का मान जादा उसकी उर्जा जादा, ठीक है, तो सबसे कम N प्लेसल आया है, 4P का तो उसकी उर्जा सबसे कम, उसके बादा है 6S का उसकी उर्जा ओर जादा, फिर 4P और 5D में पहले 4P लेंगे, क्योंकि, sorry, 4F लेंगे न, 4F, पहले क्या लेंगे, 4F, क्योंकि इसके लिए N का value कम है और सबसे जारे किसका आएगा 5D, क्योंकि इसके लिए NL plus का ज़्यादा है लेकिन N कम आप भी इसमें ज़्यादा है तो आंसर कौन सर्वेटर है भाई इसमें 5P, 6S, 4F and 5D आजाएगा 4 37 में कौन सा आंसर हो जाएगा 4F, क्योंकि इसके लिए चलो नेक्स्ट देखते हैं चलो 38 क्या पुछाए निम्न में से किस प्रक्रम में चुम्बक की आगुण परिवार्तित नहीं होता है चुम्बक की आगुण का मतलब क्या हो गया युक्मित इलेक्टोनों की संख्या नहीं परिवार्तित होने चीए एक तो N2 अनुकाम में आ रहा है और O2 अनुकाम में तो मैं इसका जो परमान आनवी कक्षक है वो लिग देता हूँ जो अन्त के आनवी कक्षक है वो बना देता हूँ ठीक है जी बेटा जी ठीक है तो Natrogen के अनदर तो अपने पता है कुछ इस तरह कक्षक काम में आते हैं आनवी कक्षक और Oksygen में कुछ इस तरह के ठीक है बेटा जी मैं पहले N2 और ठीक है एक सिगंडर को इसको सही करते हैं ठीक है यह रहा और मैं पहले यह एन्टु का आपको पता होती है और यहां बर 14 याप ओस जाते हैं 15 और 16 मैंने ओटु को एक बार बनाए है तो पहला क्या बोल रहा है N2 से N- माइनस बनना तो N2 तो यहां तक बन चुका है यदि एक electron जैसे आप जोड़ोगे तो यह electron कहा जाएगा यहां पर जाएगा जैसे एक electron यहां पर जाएगा तो इसमें आउग मतिलेक्ट्रोन नहीं थे जबकि इसमें एक आउग मतिलेक्ट्रोन आ गया O2 से O2 प्लस को बनाना तो O2 से एक electron आप गयाब करोगे बाईचांस ही गयाब कर देते हो तो एक आउग मतिलेक्ट्रोन पहले दो थे अब एक बच जाएगा तो यह भी संभावना नहीं है O2 प्लस से O2 माइनस बनाना इसको थोड़ा देखते है O2 प्लस से O2 माइनस मतलब यह जो electrons है अपन यह कक्षक यहाँ पर रहे और यह कक्षक यह रहा ठीके बचांग और यह कक्षक इसी तरह से यहाँ पर उपस देखे ठीके जी तो यह electron तो ऐसे ही रहेंगे अब O2 प्लस बनाया गया है ना तो O2 प्लस में एक electron आएगा O2 माइनस में क्या आगा देखो बेटा जी O2 के अंदर आप क्या कर दोगे एक electron और एड कर दोगे तो जैसे O2 में एक electron और एड करोगे तो यह तो electron ब्यवस्ता वैसी रहेगी जैसी थी बस फरक क्या आएगा यहां पर दो electron O2 में वैसी थी एक देखो यह है O2 प्लस के लास्ट का डाइगराम और यह है O2 माइनस के लास्ट का डाइगराम इसमे भी एक ही आईगमित electron है और इसमे भी एक ही आईगमित electron है तो पहले भी एक आईगमित electron अब भी एक ही आईगमित electron तो इसका मतलब क्या होगा इसमें चुम्ब क्या अगुण में कोई परिवर्तन नहीं हुआ तो आपका अंसर कौन सा हो जाएगा फोर्थ ओके डियर चलो नेक्ष्ट थर्टी नाइन पर चलते हैं बेटा तर्टी नान में बोला गया है टीन तत्तो के एलेक्ट्टोनिक विन्यास देरखा जब इसमें इसके कि सोडियम तत्तो रखा होगा आप bakayım ठीक है दूसरा औक्सिजन रहा होगा आठ इलेक्ट्रोन है और लास्ट में अलुमिनियू रहा है तेरा इलेक्ट्रोन है ठीके डियरो अब दियेगे आधार पर सही सुत्र का चेंड कीजिए धनायन पहले लिखा है रिणायन बात लिखा जाता है ठीक है तो तो देखो पहले में L और M का देख लियाता हूँ L M बोले तो N A 2 O और ये दोनों धातु दापस में क्या चुड़ेगी एक धातु एक आता हूँ और M और N का देख लियते हैं इन दोनों का देख लियाता हूँ तो M और N का क्या बन जाएगा L 2 O 3 L 2 O 3 ठीक है तो पहले किसका sodium और oxygen का देखा है न तो L 2 O M ठीक है जी और फिर किसका देखा है aluminium और oxygen तो L 2 N 2 और M 3 तो ये देख लो कहा है L 2 M और N 2 M 3 ये fourth option मिल रहे है तो actually क्या है कि अपने M और N में confused होते हैं अपने को इस तरह की यो कि पता है और वैसे कैसे पता चलेगा सन तो इसकी एक सही हो जगता है इसकी दो सही हो जगता है इसकी तीन सही हो जगता है अब मैंने ये तब लिखा जब aluminium लिखा उससे पता चला नमेर को तो तब लिखते ही सही हो जगता है पता चल जाती है 40 नमर है निम्मेंसे कौन सा अनू समतली यह है और अध्रूवी है मतलब सरंचना बना के चेक करना है समतली होना चाहिए तो पहले इस फीट्री डीट्व, एस पीट्रीडी डिट्व का मतलब क्या हो गया अस्ट्री यह maintained Chatt icon कीरणा। इस एक रएका की यूग्म है और इसकी सरंचना रो है ये आध्या सब्सक्राम की यूग्म, ये दूसरा एका की इकाइए के बाहर की तरह वह आपश स्मुच्छ का नाम London संवान है और iludhru चेक करना पड़ेगा भिन वानी चीए तो फिर संक्रन क्या है समान देखो H2O की हम बोलते हैं संक्रन जो है SP3 और SI C4 का भी संक्रन क्या है समान SP3 ही है तो संक्रन तो दुन में समाना अपने को संक्रन भिन चाहिए गलत हो गया XO3 और BR F3 तो XO3 जो है इसका SP3 संक्रन आता है जबकि BR F3 है न तो BR में कितने एलेक्ट्रों होते हैं एक दो तीन पांच है साथ तीन तो F के साथ चलेगे ठीक है बिटा और दो आगे लोन पर इसका SP3 आ जाएगा SP3D और इसका क्या है था SP3 तो संक्रन इसमें क्या है भिन ठी के जी अब इसके जामितिया सरच न देखते हैं तो यह पिरामिडी सरच चनाती है किस तरह साती है पिरामिडी XO3 की ओके बेटा जी यह आ गया त्रिकोर्ण यह पिरामिड और BR F5 क्या हो जाएगा बेटा जी यह हो जाएगा T से ती आकरती का 1F दूसरा F तीसरा F और एक ल इसमें भी क्या जाएगा SP3 संकन की चारो क्चारो सिग्मा बॉन्ड ओक्सीजन के साथ एक एक बने हुए है ठीक है SF4 है तो SF4 में SP3D संकरण आता है तो इसमें संकरण मैच नहीं हो रहा लेकिन जामिति की बात करता हो दिसमें 14 सवलग की जामितिया आएगी और SF6 में C 100 से पाएगी कैसे से फोर में 1 2 3 4 5 6 छह एक फ्लोरीन दूसरा फ्लोरीन तीसरा फ्लोरीन और चोतês फ्लोरीन 5 इसपी 3D तो इसमें क्या आता है जोνने से किसे बाते हैं 7'00 से बोलते हैं 1'? बात जलाए इसफोर बहुता है 5 बीज़िए करें उला ठाब तो जख करें और जयरेyan 3D अंप्र है जब्लाएं जब्लाएं लेकिन अडू जो यामित ही दूनों क्या है रेखी है तो आंसर क्या जाएगा 42 का समझे समान आकर्टी परत्त भी इन संग गया ना फिर से च्थार करेंगे है है 42 CUSO 4.5 H2 में विविन बंद के परकार कों से बहुर अच्छा होनु है NCRD गणू NCRD गणू दे रखा है इसको ब्लू बेट्रियों नीला थोता बोलता है इसमें क्या होता है CUSO 4.5 H2 होना तो यह इस तरह से इस रूप में पाया जाता है C U हलागे मुझे सरंचना के लिए जगाँ चाहिए होगी इसको क्लियर गणता है यहां लिखता हूं मैं इसको ना यह कुछ इस तरह से होता है C U H2O 4 यह संकुल टाइप का योगिक होता है और SO4 और यह एक H2O यह कहते हैं लिगेंड रूप में होते हैं और एक क्रिष्टलिक रजल अनू के रूप में होता है यह हाइड्रोजन चेप्टर में भी सिखाई जाती ही बाद हाइड्रोजन चेप्टर में इस तरह से लिखावा उदा रहा है तो C U प्लस 2 जो होता है वो एक H2O से इस तरह से जुड़ा होगा है चार अलग-अलग H2O से अमने एक और H2 जो इनके मद्धिय उपस्तित होता है यह रहा एक और H2O फिर H और फिर H अमें बनाता हूँ SO4-2 को बेटा जी SO4-2 में ये O- ये O- ये double bond O ये double bond ओके बेटा तो ये रहा H-bond ये रहा यहाँ H-bond ये रहा यहाँ H-bond ये रहा यहाँ पर एक H-bond ये रहा यहाँ पर है ये दोनों टाइप के H-bond present है देखो अब मैं इसको दिखाना चाहूँ तो ये Cu-2 एक रहा ये रहा Cu-2 ये रहा SO4-2 ये रहा SO4-2 अब चर्चा करते हैं देखो Cu-2 और SO4-2 दो आयन है इसमें आयनिक बंद लग रहा है कौन से बंद लग रहा है आयनिक पहले Pi-bond हाही इसमें सिग्मा बंद दिए fazer-努ी- और SO4-2 ना balls-2 जेसले ये रहा उप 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 उदंद ये रहा अब गांघ mph आयनिक बंद Cu-2 SO4-2 रहा वीदू-दू-वीदू-दू-path-प-Ή-анд-वीद-र-ख-व पैर किया बोल रहा है Hydrogen and ion दूरू वाला है एक साड़ आयन है एक साड़ पोलर है इसमें सारे के सारे प्रकार के बंद उपस्तित है तो 42 में कौन सा जाएगा फोर्थ चलिए नेक्स चलते हैं बहुत अच्छा क्वेश्चन है यह NCRD क्वेश्चन आपके 43 चार अणों को समचे दिया है ठीक है समाने निताप पर जिन विकलों चार अणों इस्थाई दूरू आगोन मतलब जिनमें दूरू आगोन उपस्तित है उन्हें अपने को चैन करना है ठीक है सीयर्टू है इसमे दूरु आगोन नहीं है तो यह आप्सम वैसे कैंसल हो गया चैनसे हैं सोटा है यह पर ही दियू और अइनक्स क्लोरोबन वरन डूरे क्लोरीन आपके दूरब नप्रहे और बंदद कोन है थयाते है तो सारा तो नहीं ब करता軍 varias deste की वज़े से रहा जाएगा यह वैसे एच टू की तरह ही हो गया और बी आरे फाइफ की अभी अपने सरे चला वनाई थी पाई से पोती है तो नेट इसमें भी कटेगा ने कुल तो इसमें नहीं कटेगा एक साड़ा समय तुरूप लाएगा ना यह लोन पेर की वज़े से का क की वज़े से तो इन चारों का दूदूरू आगोंड क्या है और सुनने हैं तो इस सारे दुरूबी अण हो जाएगा तांसर कौन सा जाएगा सेकेंड तो 43 क्या चला जाएगा सेकेंड वाला हो के डियर नेक्स्ट देखो 44 हो पोचा गया है कि कौन सा आती है आपन जो आपको दे रखा है उसका जो कोड के साथ दिया गया है मतलब A और B के अंदर कौन सा सही है ठीक है देखो यह जो अलग-अलग कलर से ये प्लस है तो ये भी प्लस है ये प्लस तो ये भी प्लस ये माइनस तो ये माइनस एक जैस ये कक्सा कौन से है, P और D है, ये कक्सा कौन से है, P और D है, ये कक्सा कौन से है, D और D है, अब इनका कलर क्या है, सेम सेम है, तो D और D सिग्मा बंद में जा रहे हैं, लेकिन बंदित में जा रहे हैं, तो D और D सिग्मा बंदित के बंदित में जा रहे हैं, ठीक है, फिर P औ अर के अंदर क्या है यह ंडार है यह पी है यह दें यह साइड वाई है लेकिन यह प्रति बंदित में सारें तो कुण सा अज़ाएगा फरस्ट तो यह दी और डी एकियागी है लेकिन सिग्मा है لेकिन पश्थी बंदित व्लकर आलग है उटign अलग सबीं मेरा क्यों है और कोई सबस्क्राइब थी को तुट किए ने Hilf ये बोला जा रहा है कि नियुनतम वीदुत्रिणता है तो होटा है запомý. जो ऐस ग्लोग में नीचे जाने पर वीदुत्रिणता कम होती हैं तो सीजियम सबसे कम वीदुत्रिणी है.. इसी वज़से उसको परकास वीदुत्रभाव में काम में लेते हैं यह तो बहुत आसान सा question है next step 46 46 में देख लेते हैं 46 में बोला गया एक तत्प जिसका उत्यज नवस्था में परदर्शित किया उत्यज नवस्था का मतलब क्या होता है काम मतलब लिए अब देख तर्वेये हैं राप्त देख अधरी है तो इसे नवस्था में बेहिए अधरर्व धाम October इस्थाईत्र प्राप्त करने के लिए G2 में से rechts चला जाता तो इसका मद्ध भी क्या है अध्यवस्था में ही ए मैं नेक्स्ट छो है स्केंडियम का हे स्केंडियम में यहां तक तक अच्छे से बहुन और अगला सही ऐर्जन मैं हुआए हुआ है नेश्ट एक टोटल एक्ट्रोन साथ है यह नाइट्रोजन का वैसे क्या होगा 1s2 2s2 2p3 होगा ना तो यह 2p3 उसके बाद यह पूरा भरेगा तब भारी आए मतलब जब तक आप अगले उर्जा इस तर में जाते हो ना उससे पहले पहले उर्जा इस तर पूरे भढ़ते हैं उसके बा 27 इसका जलयोजन अधिक्तम है क्ैते हैं जिनके जलयोजन ऊर्जब से कयंgeon ज्यूंगते हो अभी तो होता है दाफ जैंट्रिया मतलब आफ टॉपinflamme क्या होना चाहिए जादा से जादा और तिर्जब क्या होगी कम से कम तो आवेस जारह जारह तिजह सबसे कम एक तो बेरलियम हो गया फिर मैंगनेशियम चैक करते हैं मैं एक इक साथ नेरहा हो फिर केल्सियम लिखते हैं यह तो सारा एक वर्क के आ गये हैं ठीक और सोडियम तो पहली बाद sodium में बिचारे में आवेस तो के वर एक ही है ठीक है तो यह सबसे कम वैसे ही रहेगा इसका बिचारे का आवेस का अब इन में लड़ाई बची इन सब में आवेस देखो सेम है लेकिन तिर्जिया जिसके सबसे कम होगी उसका आवेस घरत तो क्या जाएगा ज्याद परमानुकरमांग 64 वाला तत्व का आवर्त और वर्ग बताए देखो जब भी आप तत्व ये वर्ग चेक करते हैं अपने को पूरे अलगत अलगत तरीके बताए जाते हैं तो मैं बच्चों को हमेसा बोलता हूं कि पहले ये चेक कर लो एफ ब्लो कत नहीं है जैसे एफ की पहली सिरीज फृर्व कक लेकर वेंड हैल तक चलती है ठीक है और नाइंटि से हैंग उण जिरो थी तक दूसरी सिरीज चलती ये ऐफवन बोले तो शीज़शफ पिरिएड का है ये सेवंध पिरिएड का है और ये नोंगी तीसरी वर्ग में आते हैं खास बात क्या है पीरिड में चट्टा तो जाएगा इसका आवर्थ और वर्ग तो फिक्स से तीसरा देखो चेक करते पता चल गया ना बाई चांस हमें नहीं होता है इन में से कोई नहीं होता फिर अपन अलग तरीके से काम करते हैं अपना काम नहीं खतम हो गया चलो नेक्स्ट है 48 वाला निन में से दिएगे यूग में से सम इलेक्ट्रोनी स्पेसीज है ठीक है जिनका आकार प्रथम का आकार दुट्य से बढ़ा हो पहले तो चेक कर लो सम इलेक्ट्रोनी है क्या यह सम इलेक्ट्रोनी नहीं है यह सम इलेक्ट्रोनी जी है तो सम इलेक्ट्रोनी क्या बोलागा तो रिणाइन की तृजय जादा होती है, रिणावेसित कंड़ की जादा होती है, इसमें क्या हो जाएगा, थर्ड वाला हो जाएगा, अग्ला चेक कर लेते हैं, यह तो सम इलेक्ट्रोनी नहीं बात ही पो संभव नहीं है, तो इसमें कौन सा अंसर आजाएगे बैटा जी, थ तो इस वज़े से गलती है यह तो हमेशा कम होता है ज्यादा होता है किसका जाड़ा होता है तो हमेशा कम होता है ये कोटा हो गया करना हमीजा नहीं जी नहीं इसका कोई गारंटी नहीं है सबस्क्राइब मात तो सही है ये वह दोगई चार इसके यह बात तो सही है लेकिन अपने आंसर में बढ़ा है एक्चुली दनाएन का छोटा होता है सेम परमाणू है उसका धनाएन अभी बात की थी तो आकार तो इह रहता है तो यह खोटा हो गया तो अपने गलत पुचा गया ना तो गलत ए A, B and D, ABD कहा हैं जी, ABD पहले ही मिल गया है, तो अपना अंसर क्या हो जाएगा फर्स्ट, और इस तरह से अपने कर लिए 50 के 50 क्वेश्टन से, उम्मीद करता हूँ, आपके सारे क्वेश्टन समझ आए होंगे, देखो हम लोग एक अच्छा प्रयास है, जो अच्छे बच्च करेंगे, तो इसी तरह से टेक्नो में यदि आपका अच्छे रिजल्ट रहता है, आप अच्छा इसकोलर्शिप लेंगे, ओके डियर, ओल्द बेस्ट बेस्ट ऑपर, थैंक यू फो वाचिंगे, हलो बच्चो नमस्कार, आप सब लोग सवस्तोंगे, मस्तोंगे, उमीद कर हैं, आज हम टेक्नो का वीडियो सोलीशन करेंगे, टेक्नो का पेपर जो इलेवन्त किलास के लिए हम ऊता, उसमें बोटनी पोर्शन का अपन वीडियो सोलीशन करेंगे, टेक्णो जिसके अंदर अपने पास में एक लाक्ष अड़तिस जार से ज़्यादा बच्चे जीवानों कोशिका आपको पता है एक कोशिक होता है जीवानों और यह खंडन द्वारा विवाजित होकर के दो जीवानों में विवक्त हो जाता है ऐसे ही हमारे पास में सुत्रकनिका और हरितलवक और यह अपने पास में प्री एक्जेस्टिंग और जिसमें बारीनरी फ्यूजन दौरा डिवाइड होकर करके आते हैं तो पहले का आंसर पहला ही हो जाएगा नेक्स्ट अपने पास में क्यूशन है नेक्स्ट क्यूशन में अपने बात है कि थालेकोईट्स हैं आप लोगों अपने पास में और इस परकार से अंदर होती है और ल्यूमन होती है बार इस्ट्रोमा होता है और यह सिंगल मेंब्रेन बाउंडेड इस्ट्रेक्चर होती है तो हमारे जिली में थेली जैसे सरचना जो क्लोरोप्लास्थ हरितलवक में पाया जाती है सुत्तर कनिका की बात किरें स में भी थाले कोई स और च्प्टी धियुआ जैसे प्रोकेरियोट में यह नहीं आप ने पास्मेंगे प्रुमेट्वोरस पाये जाते हैं फिग्मेंट को इस्टूर करने के लिए अलग सरजने ना स्थ द्रृजधर का Rig धीली फेली हुए, न्यूक्लियो प्रोटीन की तंतू जैसी सरचना रखता है, यह क्या बात कर만 हो तो हमारे पास में इसके बारे में बात हो गई कि यह क्रोमेटिन फाइबर, जो है आगे कंडेंश हो करके क्या बना लेंगे विटा, क्रोमेटिन फाइबर है और यह condense हो करके आगे गुण सुत्तर का formation करेंगे तो जो फैली हुई अवस्ता में अपने पास में stage होती है उसको अपन बोलता है chromatin तो इसका answer भी क्या है पहला next question हमारे पास में जो है वो है question number 54 54 question थोड़ा confusion question है इसमें अपने को polar head है बी जो है यह अपने पास में अधुर्विय संत्रप्थ hydrocarbon की बने हुई पूछ है अब कच्छो अपने पास में confusion create करके इसका answer third भी आप अपने पास में ले जा सकते हो लेकिन वो answer नहीं होगा क्योंकि यह saturated hydrocarbon संत्रप्थ hydrocarbon की बात है एसंत्रप्थ hydrocarbon इस तरह से पूछ बनाए जाती है वो तल के भार जाती है उसमें कहीं न कहीं घुमावाता है तो एसंत्रप्थ यहां पर बिल्कुल नहीं होगा इसलिए इसका answer क्या आएगा first क्योंकि जब भी आप बनाओगे संत्रप्थ और संत्रप्थ आपने दो hydrocarbon बनाए इस तरह का बना यह संत्रप्थ hydrocarbon है इसको आपने थोड़ा सा ऐसे घुमा दिया तो यह क्या हो जाएगा ऐस संत्रप्थ क्योंकि जब भी डबल बोंड बनता है तो तल के भार अपने पास में structure जाती है तो इस हेलो दोस्तों मैसेल्फ संदीब डंगी टीम जूलो जी सेल्जी सिकर के online digital platform पर माप सभी का हर्दिक स्वागत करते हूं आज अपने टोपिक discuss करने जाने वाले हैं या जो भी अपने पास में content है वह है करने जा रहे हैं वह है लास हिंदी मीडियम तो सबसे पहले अपने पास में टोपिक discuss करेंगे जूलो जी के अंदर और यह जो टोपिक है वह है एनिमल टेक्शनोमी का यानि कि जन्तों वर्गी का टोपिक है तो 55 नमर कि उसने चप्टे करिमियों में जवाला कोशिका होगा कारिय क्या होगा तो जो चप्टे कर्मी होती है उसके अंदर जवाला कोशिका का काम होता है वह होता है अपने पास में उत्सरजन का यानि कि सरीर से अप्षिच पदार्थों को बहार निकालने का और एक काम होता है दोस्तों इसका प्रासरंड का प्रासरंड का मतलब होगा सरीर के अंदर जल और लोड़ों की संदरता का नियमन करना यह होता है वैसे भी अगर बात की जाए कि साम में रहता है प्रोटो जोगा के सदश्य होते हैं उनको छोड़ कर उच्सरजन और प्रास्टन का जो नियमन का जो कारिय क्या जाता है वो अपने बात करेंगे किस सिक्स के बारे में 56 में देखो किस जन्तु के सरीर पर उपस्तित सलक दातों में रुपांतित हो जाते हैं तो किस जन्तु के सरीर पर उसके बारे में देखो लेबियो अब देखो कौन्छे सलक दातों में रुपांतित यह बात कर रहे है अपने पास में प्लेकोइड सलकों क के अंदर वो पास्तिल मचली में इसके अंदर दाथ पीछे की तरह मुड़कर दातों में रुपांतित हो जाते हैं अब इसके एक्जाम्पल देखू लेबियो लेबियो है वह अपने बास में अस्तिल मचली इसलिए पहला तो क्या हो गलत हो गया पैट्रो माईजोन जो है च्रक्तर सा तो वैसे गृत हो गया तो दोस्तों इसके न्षोर करेक्ट्र आंसुर जाएगा को सलेगा इपने पास में थडी नंबर ऐसी यह क्या पार यह संमीति की उपसिती आरीज सम्थी यहीति कर-बारे कर बात की जए अरे होते हैं अरे सम्मीति का मदलब होता है जब वह पाई जाएगी अपने पास में ज्ञेंट रेटा हो कर और तिनोफोरा इन दोनों में पाई जाती है लेकिन अस्जूरी स्ना घंड ररेंगे वह प्रेट इनका काम होता है इसी कार को पकड़ना शुरुक्षा करना यह चलने में सायता करते हैं इस तरीके से एन को इस्थरता प्रदान करना हाइडरा तारा मसली स्थारफिस यह एक्जामपल आता है अपने बासे में किसके अंदर आएगा यह इसके अंदर जाएगा फॉर्ट है 58 निमन कत्रों को पढ़िए तो इसके बारें बात कि जाती है निमन कत्रों के बारे में मेटा जनलेमि में बाया जाता है मेटा जनलेमिस का मतलब होगा यह परक्रिया पाय जाती है के सील energized के सद्ष्यव्यों में तो यह आपर क्या होता है ज加 कसी में होता है मेड़्ूसा में और मेड़्ूसा किस और अधिरब्साल पॉलीम चांज़ होगा किसके दवारा होता है लेंगी जयमें के दौण को से पर कहते हैं मेटा जीनिस्ट कंडेते यह इस लेॉन्टे डग्शन होता होता है कि त Kita कहें को सफीर को और क्यों गुद्ढध को सबंस्के कहुंत सबसे पहले गये से लोग बहुए पर में पाटी का यहें तो यह गलत हो गया जल सवंत अंतर होता है वोटर वेस्ट्रूर्ट सिस्टम वो क्यों इकायनों ड्रेमिटा में ही पाए जाता है और इसका काम होता है अपने बास में जल का परिवन चलने जल का परिवन का काम होगा इसका नलिका के समान संजना होती है चलन में सायता करेगा बोजन के परिवन में सायता करेगा बोजन का परिवहन और सवसन में भी सायता करता है तो इस तरीके से इसकी क्या होता है अपने पास में फंक्शन होते है तो इसने पूछा है अपने पास में कौन चे खतन सही है तो सही इसतम मोखर मिलान कर चैन कीजिए कलोम चिद्रों के अगर बात की जये इसके अपने पास में थेडरियो RebelMark और देखते हैं ऑर क्लबश पक एक्केश पूच क्या होती है या यह पाई जाती है अपने पास में क्में क्तिएज मज़लियोंगे अंदर और इनके अंदर ृफिन होता है कि ऑसं दूल का कर और सबानी फिन हो गया उन उगट बड़ा पर बड़ा फिन हो गया यह है और यह अपने पास में फच्टा फन we care s यह जो होता है मचलियों को तैरने में सायता करते है और यह के लूर के लिए किसके इंदर पाए जाते है और लाश्ट में विस्दंस इसे कहा दर ट्राइगोर मचली होती है को डिशी की तो ए में सेकंड बी में थार्ड ची में फोर और डि में फस्ट इसके दर जाया के दोस्तो 59 में थर्ड 60 एक पक्षमा भी के इस्तंबाकार उपकलाव तक पाए जाता है पक्षमा भी के उसके बार में सुनो पक्षमा पाए जाते हैं पक्षमा भी के मतलब यहां पर सीलिया पाए जाएंगे और सीलिया किसमें सहयता करते हैं गमन में सहयता करते हैं यहां पर यह दिम वहनी हो गई तो इसके अपने बासम क्या होगा इस जगर पर यहां पर अंडा से होगा अंडा से से अंडा निकले तो यहां पर क्या पाये जाते जो इसको आगी की तरफ धखेलने का काम करेंगे इसमें इक इतली अभाई जाता है सनी पेस्थ हृदीन नलीका गलत हो गया उसमें नहीं पाये जाए से है लक्त वाहिनिे ने परत्यावस परत्यावस वह होती जिसके लगतब स्ट हो जाता है तो इमें क्या हो जाएगा पर स्ट में आ जाएगा अपने पास में एसा जाएगा सिंट्रेकलिक डिस्क दो रिड बीच में जोपने भास इख होता है इस तरीख से बापर जो काइटलेज होती है, वो कौन सी होती है, वाइट फाइबरस काइटलेज होगी, वाइट फाइबरस से काइटलेज होती है, दोस्तों, स्वेत अन्तों में उपास्ती होती है, तो B में क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, सैकेंड में आर हो जाएगा, तो इसकंदर पने पास हमें किस्यमिटी के बने होते हैं वो मिल्कर बने होते हैं दोस्तों में आदीन वापस कौन शब्स के बात आप जाती है एप रोट WOR प्रतवह पास यह तो फोर्थ में ना सुर्ट जाएगा सेक्ड आंसुर जाएगा 62 से गलतविकलब का चैन करें के अस्ती उपास्ती से उपाप्ची रूप से दिख्षकरी होती है अगर अस्ति और उपास्ति के बारें बात की जाए तो अस्ति होती है उसके इंदर रक्त वहिने क्या होती है ब्लेड वैसल से जैने कि रक्त वहिनी अस्ती के इंदर रक्त वहिनी क्या होती है उपस्तित और उपास्ति में क्या होंगी अपने पास में अनुपस्तित होती है जब रक्त वहिनी आपर उपस्ति ज्यादा होंगी बोंच के इंदर इसका मतलब वो ज्यादा क्या होगी सकरी होगी तो पहला क्या होगा ऐसे ही हो गय और इस लिगामेंट्स को कहा जाता है सनायू कहा जाएगा तो इसके अंदर कौन सा यह भी सहीए रक्त में तंतून उपसित होते हैं यह सहीए अपने बास में यह आप वहाद एक सेयूजिव तक का वाई विया सेयूजिव तक में केवल मास्ट को से का उपसित होती है तो उसके अंदर मैक्रोफेज जिसे का आ जाता है वरहते बक्षकाणू उसके अलावा तंतू को रख कोशे का यह सब वहापर क्या होंगी उपसित होती है तो केवल इसलिए वर्ड़ आगा तो इसके अंदर कौन सा अप्शन जाएगा फोर्ट जाएगा 63 रिदय की लेब संकु संकुचन सेलथा को प्रारम्ब करने और रहने के लिए कौन सघट का आउश्यवक होगा कि प्रारम करने के लिए अपने पास में आएगाै यह इसे जोड़ा एा जाते है इसलिसके जाया जाता है गती निर्माता पेस्मेकर का जाते हैं क्योंकि हाइट बीट की क्या करेगा यह शुरुवात करेगा इसलिसके अंतर कौन सा उप्शन जाएगा फर्स्ट उप्शन जाएगा अर्फ क्यार तंतरick दोगार प्रिवर्जित की जा सकते हैं सही कतन को सुनिये पॉले सवाय तंतरिका तंतरि में इस दो प्रकार की सिस्टम आएंगे एक आएगा वो कौन सा आएगा अनुकम्पी और एक जो आएगा वो कौन सा आएगा प्रानुकम्पी दो प्रकार की तंतर आते हैं अनुकम्पी और प्रानुकम्पी अनुकम्पी होगा वो क्या करेगा चीजों को बढ़ने काम करेगा तो रिदय दरू उतेजित करता है उतेजित निकरेगा क्या करेगा संदमीत करेगा तो पहला क्या हो गलत हो गया अनुकभी तंत्रे का तंतर रिदय दरू को उतेजित करता है और परवह आयतनों बढ़ाएगा अगर अपने बास में हर्ट बीट बढ़ेंगी तो परवह आयतन जाएगी बढ़ जाती है इसके इनतर इसके जिन्दर को रेद्र को संजाएगा इसके इंदर 64 में सेकंड है तो 65 रेदे निकास के बारे में कौन सी सुचना गलत है रिदे निकास के होता है जिसे काईडिक आउट पूट का जाता है निदे निकास इस इपने बास में इस्ट्रोंग वोल्वम एने की परवाह यतन परवाहे आयतन गुणा रिदेदर की संख्या पर मिनट तो परवाहे इतना प्रेपास में कितना होता है सत्रे मेल होता है और हाइड बीडिके संख्या कितनी होती है 72 एक मिनट में तो कितना जाएगा लगबग ये 5000 एमेल आ जाता है तो इसलिए सके अंदर कौन सा अप्शन जाएगा पहला तो सई है गलत पूछा इसने परवाहे आयतन और रिदेदर का गुणन रिदेनिकास होता है ये भी क्या होगा है सई हो गया परवाहे तरन रिदेदर की संख्या ये भी सही हो गया ये परती मिनट परतेग निले से करने की छमता नहीं होती है अगर हाट बीट के संख्या बढ़ गई तो अपने पास में क्या होगा यह जो रिद्रिक आजदर होगी वह भी क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी इसलिए स्कंद्र कौन सा उप्शन जाएगा फौर्थ उप्शन जाएगा जो इनक्रेक्ट है 67 66 नीचे दीगी रख्ति स्कंद्री की प्रक्रिया में ABC तता सी को पैचानिए सबसे पहले आएगा अपने बास में छत्तिगरस्त भी माडू से जो अपने बास में स्त्रावित होता है वह क्या होगा दोस्तों वह होता है थ्रोंबो प्लास्टिन थ्रोंबो प्लास्टिन थ्रोंबो प्लास्टिन होगा वह अपने पास में एक एंजाइम को सक्री करता है जिसे काता है थ्रोंबो काईनेस और यह जो होता है वह अपने पास में प्रोंबीन को किसमें बदल देता है थ्रोंबीन में बदल देगा और फिर अपने पास में फा तो second और fourth तो क्या हो जाएं, गलत हो जाएंगे फिर B में क्या आएगा, B में आएगा अपने पासे में थ्रोंबीन तो B में आगया थ्रोंबीन, तो first गलत हो गया C में क्या जाएगा, fibrin हो जना जाएगा हम एक कोशिके जीव में वर्दी और जनन इन दोनों सब्दों के विसे में इस्प्रेश्ट नहीं कर सकते बचो आप सिंपल तरीके से जानते हो, वर्दी का मतलब अपने पास में क्या होता है संक्या या भार में बढ़ोतरी हमारे पास में हो रही है, तो उसको वर्दी बोलते है और जनन का मतलब होता है, एक समान जीव, अपने समान नए जीव को पैदा कर रहे है मिलकर के या अकेला, तो उस पर क्रिया कोपन क्या कहते हैं, जनन कहते है अब आप सिंपल सब्दों में यहाँ पर बात करें, हम एक कोशिके जीव की बात करें तो एक कोशिके जीव विखंडन दौरा विवाजित हो करके एक खंडन दौरा और अपने दो जीव बना लेते हैं अब यहां पर नए दो बने ये दोनों नए बने तो इसका मतलब अपने पास में संक्या में बढ़ोतरी हुई और हम यह कह सकते हैं कि एक समान जीव ने अपने समान नए जीव को पैदा किया तो एक कोशी के जीव में हम वर्दी और जनन को कभी भी परिभासित नहीं कर सकते हैं वो इसपेश्ट तया अलग नहीं होते हैं वो एक दूसरे के क्या होते हैं सिनोनेम्स तो यह हमारे पास में दोनों सब्द के विसे में सपेश्ट नहीं है यह सही बात है जब हम एक कोशी के जीव जैसे जीवानू एक कोशी के सेवाल अमीबा के विस्थे में चर्चा करते हैं तो जनन वर्दी के प्रायवाची होता है मैंने आपको कहा कि एक जीव है डिवाइड होकर के दो सहल हो गई या दो जीव हो गई अब इसने वर्दी की या जनन क्योंकि जनन की परिवास अपने समान नया पैदा करना तो इसने अपने समान ही पैदा किये और हम किया कहते हैं? पहले एक था अब कितनी हो गई? दो संख्या और दरविमान में बढ़ोतरी भी क्या होती है? वर्दी सवरूप का सुइस्पष्ट अभी लक्षन है NCR की लाइन है कोशी की संगठन जो है यह जीवन सवरूप का अपने पास में सुइस्पष्ट लक्षन है जीवन सुरुआत करने के लिए हमें कोशी की संगठन की होने की जरूरत होती है उपापचे किरिया यह जीवित जीवों म तो वो जीवित रियक्षन है लेकिन उसको उपापचे करिया नहीं माना जाएगा तो हमा एक कह सकते हैं आपर कि उपापचे करिया जीवित जीवित में पाई जाती है कथन गल्थ हो गया पहला कथन सही हो गया तो पहला कथन सही है और शेकिंट गल्थ है तो आंसर थाड हो ज यगी करण की बात करें तो पहला है भाग, भाग को अपन बोलते है डिविजन, डिविजन के लिए फाइटा ट्रम यूज आ जाती है, बिलकुल जैसे ठेलेफाइटा, ब्रायो फाइटा और टैरिडो फाइटा, यह अपने पास में डिविजन है और इनके अंदर फाइटा ट किलास, किलास में औपसीडा वरग यूज आता है, तो ये भी सही बात है, क्योंकि साइकलोपसीडा अपने पास में, और टेरोपसीडा, तो इसके लिए निटोपसीडा, तो ये हमारे पास में सीडा जो है, ये अंत में आता है, ये भी सही बात है, तीसरा है गण ओडर, ओडर Solenesie, तो AC लगता है 5C नहीं लगता, तो यह गल्द हो गया मेरे हिशाब से अपने पास में आनसर जो है फैस्ट सेकंड और थर्ड क्या है सही है नेक्स्ट है कूटपाध किसमें बनते हैं आप लोग जानते हो कूटपाध के बारे में बात करें हम तो हम ये कहा सकते हैं कि कूटपाद अमीबिय प्रोटो जवा में बनते हैं आपको पता है प्रोटो जवा को लोकोमेटरी ओर्गन के आधार पर तीन चार भागों में बाटा गया है पहला भाग जिसमें कूटपाद द्वारा लोकोमोशन होता है अमीबोईट प्रोटो जोवा, सीलियेटेड, सीलिया, फलेजिलियेटेड, फलेजिलिया और इसपोरो जोवा जिनमें अपने पास में मुवमेंट नहीं होता हम यहां पर आंसर देंगे कि कूटपाद किसमें बनते हैं तो अमीबी प्रोटो जोवा का विसेस केरेक्टर है और आभासी कूटपाद इस तरह सी अमीबा है और यह अमीबा मुवमेंट के लिए इस तरह से क्या बनाता है बिटा सुड़ो पोडिया और इसके दुवारा मुवमेंट करता है तो अमीबा दुवारा कूटपाद कर निर्मान किया जाता है नेक्स्ट कुशन है हमारे पास में कुशन आपको कह रहा है कि पक्समाभी प्रोटो जोवा गती करते हैं किस कौन सी गती करते हैं तो पक्समाभी गती जो होती है वो एक्टिव गती होती है सक्रिय गती होती है इसमें हमें उर्जा खर्च करने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि सीलिया का मुवमेंट किस के दुवारा होता है उर्जा के दुवारा होता है तो हमारे पास में सकरिय मूवमेंट होता है और शीलिया को हिंदी में अपन बोलते हैं पक्समाब तो पक्समाब चप्पू की तरह काम करते हैं बहुत सारे एक साथ तो ये एक्टिवली मूवमेंट होता है फास्ट होता है और अपने पास में पक्समाब दुआरा होता है नेक्स्ट क्यूशन नमर 73, 73 क्यूशन की बात करते हैं जो जीव जो लवणी इस्तानू पर पाये जाते हैं कहलाते हैं, अगर हम बात कर रहे हैं लवणी इस्तानू की जैसे सामर लेक, डैड सी जहां पर नॉर्मल कंडिशन में जीव कर रहना पोसिबल नहीं है, क्योंकि उनक प्रासरणता के नेमन का सामना करना पड़ता है, जब भी प्रासरणता नेमन का सामना करना पड़ता है, तो जीव को अपने पास में वो विप्रीत परस्तितिया बन जाती हैं, ऐसी कंडिशन में हम ये कह सकते हैं कि ऐसे भी कुछ जीव होते हैं, जो लवणी परस्तितियों का मतलब ऐसे organism जो हैलो का मतलब क्यों हो गया लवनिये और फिर्श का मतलब हो गया सने रखने वाला ऐसे organism जो लवनिये चेत्रों से सने रखते हैं नेक्स्ट कुशन आपको पूछा गया है विरोईड के संद्रब में गल्ध कतन को चाटिये वाइरोईड अपने पास में RNA का अनुभार उच्च होता है नहीं बेटा वाइरस से अपने पास में कम च्रक्ति भॉलकर आ निनका अनुबंशिक पधार्त होता है और विरोईड जो होते है ये RNA युक्त केबल RNA के बने हुए infectious substance होता है सनकर्मानिक पधार्त होता है और ये जीवों में संकर्मन करते है रोब करते है तो इनका अनुभार जो होता है वो अपने पास में क्या होता है कम होता है उच्चे नहीं होता है गल्द बात होगी इनमें अन्वानसिक पधार्त नहीं होता ऐसी बात नहीं है विरोईट्स ने अन्वानसिक पधार्त होता है और इनका अन्वानसिक पधार्त कौन होता है लो मोलिकुलर वेट का RNA कम अनुभार का RNA ये वाइरस से बड़ा होता है नहीं विरोईट्स जो है ये वाइरस से छोटे होते हैं और यह छोटे infectious पधार्थ होते हैं संकरमारकारी पधार्थ होते हैं सभी कथन ऐसते हैं इसका answer 4 नीचे आपको यह diagram दिया हुआ है और आपसे यह पूछा गया है कि अपने जो दिया गया diagram है वो किसका है तो यह एगरिकस का diagram है बैसिडियो माइसिटीज का सदस्य है तो यह पने पास में फंजाई के किलास होती है बैसिडियो माइसिटीज तो बैसिडियो माइसिटीज का हमारे पास में यह क्या है सदस्य है एसको माइसिटीज का सदस्य है बिलकुल नहीं बैसिडियो माइसिटीज का सदस्य है जिसमें केंद्रक्सलेन, अर्धसुत्री विवाजन, बैसिडियम में होते हैं, यह लेंगिक अवस्ता में होता है, बैसिडियम आइसिटीज में दो फिलामेंट जो है, यह सीधे आकर के फ्यूज होते हैं, क्योंकि यहां पर सो मेटोगेमी होती है, सेक्स ओर्गन नहीं पाए जाते हैं, तो यह दो फिलामेंट फ्यूज होंगे, और एक डाई कैरियोन स्टेज इसके अंदर आ जाएगी, फिर उसके बाद में एक मुगदर लाइक सरचना बनती है, जिसको अपन क्या बोलेंगे, बैसिडियम, और बैसिडियम के अंदर जाकर के फ्यूजन होगा, सदसे होता है, जिसमें केंदरक सलेन और अर्द सुत्री विवाजन किस के अंदर होते हैं, बैसिडियम के अंदर होते हैं, यह मुगदर लाइक स्टेक्चर बनती है, इसको अपन बोलते हैं, बैसिडियम, बैसिडियम, बैसिडियमाइशिटीज के सदसे, जिनमें कवक, जा साखित और पट हीन होता है नहीं साखित तो होता है लेकिन पट पाए जाते हैं तो यह गल्थ हो गया नेक्स्ट अपने पास में ड्यूटे रोमाई सिटीज के सदस्य जिसमें पूर्ण अवस्ता अनुपस्तित या खोज नहीं गई है मतलब लेंगिक जनन नहीं खोजा जाता इस तरह से आपके जो है बोटनी के पॉर्ण खतम होता है आपने बहुत अच्छा एक्जाम किया होगा बाकी अपना पेपर और स्कॉलर्शिप आपको डिस्ट्यूबिट कर दी जाएगी थैंक्यू अगर अगर अपने देखो दो सेट लेते एक्जाम्पल के वेसित पर देखें इसका मदलब क्या होता है यदी और के वली एदि अगर अगर बड़ाबर यह और भी अगर वो सेट इस टाइब से लेकर है इसको समझने के लिए जैसे आप दो से लिए यह वान पूट्री एंटर सेक्शन बीडी क्या आपके पास में बंटू थी आए तो यह तो फॉस्ट टेट्मेंट आपके पास में क्या बेर एक्वल कब हुआ यह पॉसिवल ए इस तरीके से देखें अगर इसको इस तरीके से देखें एंटर सेक्शन बीडिटो हमारे पास में क्या रहा है इस इकल टू बी तो फास्टेट्मेंट क्या ट्रू हो गई अच्छा यह हैं है कि इस स्मुचे ऑफ वस्मुचे में समित ऑंतर रहें तो इसको इसका म्दल्लब क्या होता है तो यह कप पोसी अग्रवा बाइन दो भी यह कंदिशन के रहती है तो यहां पर दोनों स्टेट्मेंट दोनों कथन के आब पास में सत्य है तो अंसर इसका थार्ड हो गया कि लेक्श्ट कोस्चन लगें अ कि ति दो स्मचे जिन में क्रावश चार और दो में तब सुच्छ एक क्रोस्ट भी जैसे आपके पास में चार इंटूग आठ अब आपके पास में एड़ी एड़ी इस तरीके से रहेगा एंड़ी यह उस मुच्छे बनेगे इसकी निकालने के लिए अपने क्या करते हैं यहां से एड़ी इसकी एडली कर देता है यह वैलिव इसमें सब्टेक्ट कर देते हैं तो क्या हम आएगा आपके पास में एड़ी जिए प्लस एड़ी वन डेल सी तो फिफ्टी सिख्स थिए लिए आपसे नेक्स पिश्टन देगें है तो नेक्स पॉस्टन है को अधिकल टू को शुचे ए में देखो आपके पास में कितने साथ अवेवें सुचे लीमें चार वेवें तब सी क्या है एका उस्मूच्य है यह उसके बराबर भी हो सकता है और सी और बी का जो इंटर्सेक्शन है सर्वनिस्ट है वो क्या फाई नहीं इसमें एक सिंपल साथ पहले तो आपके पास में सी कितने स्मुचे बन सकते हैं जो एक उसमुचे होंगे तो की पावर साथ है यहां पर कितने अवे में यह साथ है तो कि पार साथ सी आपके पास में इतने उसमुचे बन सकते हैं अब इन में कुछ ऐसे उसमुचे भी होंगे जिसका क्या है दो कि पार साथ में जिसका कोई भी अवे के साथ में नहीं वह कितने ऐसे उसमुचे होंगे देखो ऐसे कौन से कितने अवे में सुचे है कि ज कैसे उसमुचे बनाएंगे जिनका क्या है बीके साथ में कोई भी कोमन नहीं होगा तो उनको आप क्या करोश सब्टेट करको दो की पार चाहिए यहां से सब्टेट किया तो यह बनगे आपके पास से एभी पार्शी हो इसको अगर आपने सॉल करते हैं 112 यह घाएगा वांसर तुटेस कोस्टन भी है फोर्थ फोप्षट ओके लेक्श कोस्टन कि वह टीनमेट्री से स्मंदित कॉस्ट्टन एगे कि अबेगें तो देखा ऊपर वाले के पहले एक तरहां आ प्लुस दी नूस एफ कूस की तैन डिग्री प्लस साइंटेज साइन और इदा आपके सारग डिगरी ब्लस dow ऑपयक्ट में साइं सुप हैसा और आपके सक्कुछать जिन धुर समय थे जिनगी स्वर्चिजर साइन स्विला प्लस साइं स्क्यार निला माइनास उस उसी Bak पास में लिगरी साइं पूंटी यह अब इसमें आप क्या करेंगे यहां पर कोस के त्वाइस एंगल का फानुल लगा दें रहे वन प्लस पूस 20 degree upon 2 1 minus cos 40 degree upon 2 minus 2 cos 10 degree or sign 20 degree ठीक है अब इसमें 1 upon 2 कोई आजाएगा यहां पर आपके पास में 2 plus cos 20 minus cos 40 सब्सक्राइब लेने के बाद में यहां पर आजाएगा अब इसका फार्वला क्या होता है आपके पास में 2 plus था थे उसमें तॉष्छी माहिन पूर्ट यहां सब्सक्राइब और नहीं रुछएन aoá सब्सक्राइब आपके जिया फोट्वन इसके साथ कैंसल हो जाएगा इधर आपके पांसे वहन पन्सक्राइब इसके सब्सक्राइब बना मों इस पूस्टिन को एंटर के बना तीन मटेशार को सैंटीं आप्शन टेए नेक्स देए को पो अनुवाइब एक अंतर ब्यास तथा दीवा एक दूसरे को व्रत के अंतरगत परकिश्यत करते हैं व्रत का ब्यास और एक जीवा एक एसा मुझा कर दिए ओड़ उबागों और इस इड़ी यह दूसरे को क्या है प्रत्रिश्यिद करते हैं अगर अपने आर माल लेते हैं तो यह आपके पास में आर माइनस वन होगा तो आपके पास में आपके पास में यह वान है तो और सीपी इस इकल टुब है फिर्टी ऊपर टी अपके पास में इन्तू इसे कटी यह प्रोपर्टी होती है नहीं इस प्रोपर्टी एक डीसा दूसरे को भाइसेकट करें तो इनकी इनकी लेंथ का ना जो गुणनल होता है वह आपस में कैया ब्राबर रहता है जैसे एपी इन पीडिग मारा और से पी इंटू पीडी यह प्रोपर्टी रहे इसमें एपी कितना आपके पास में वार माइनस और यह बने और इधर यह तीन टू फाइट तो यह तो तो सर्कल का रेडिस कितना अगया एट आ गया कि नेक्स्ट कॉर्शन देगे लिए कि नेक्स्ट में टेटा किसके बनाबर दे रखा है अंडू टे अपॉन टिक्नमेट्री का है जहां एवर बी के अधनात्मक वास्टिक संक्या है तो इसकी वैली पूछिए तो इसमें सीधा है आपके पास में अंडू टे अपॉन यहां पे आप ट्रेंगल से कह लोईए थीट ये अंडू यहरा आपको फास में आपन आपको स्टीट है डी थी तों यहां पर साइंडीड है इसकी विर्वास पॉल्ण के सांटीट स्थी था अपन आप वोल्ड प्लस टीए इंटू सेगीट अनुट तो पौर सेवन अपोन अंडूट बी अपोन अंडूट अ प्लास में अंडूट अंडूट इस तरीके से अब उसा थीटा आपको पता है अंडूट अप्लस भी कि पाइब साथ अपन अंडूट है इस वोरम में तो अब देखो इसमें वारे पास में यह तो यह सारा इसकी सारे की पावर के 7 तो यह की पावर यहां पर यहां पर सब्सक्राइब कितना यहां पर यहां पर कितना आजएगा सब्सक्राइब जबना तो फर्स्ट जबने सब्सक्राइब नेक्स पूस्टन देगें कि इसमें आपके पास समय करना है इसके वास्ति कम की संख्या पूछिए तो इसमें यह वाला पाट है जो आपका तो आपके पास में इस एक्वेशन का कोई सॉलुशन ही नहीं तो इसके पास भी करूंगे संख्या कितनी वही जीड़ो क्योंकि तो यहां पर रखोगे तो इस को अनत बन जाए तो लेंगे नहीं कि नेक्ट कुश्चन लेगे अग्ट कुश्चन में एक वानव की संख्या जिसके लिए समीकरण एक सबसमी का कब होती है जैब आगके पास में यह दिगासा मीकरण सबसमी का कब होगी यह दिरों के बराबर यह दिरों के बराबर यह दिरों के बराबर एक महानों की संख्या पूछिए जब आप इसको जिरों के बराबर करोगे तो आज के आए तो आपके पास में एक पूछ तो एक मानों की संख्या केतने हुई आपके तास इस नएक आपके पास है पूछिए ठीक है future सबस्क्राइब तो इस प्लस बारा बराबर जिरो का एक मुल एवाजीर संसीं कि है एक सम्संक्राइब रखें तो चाहार-2 लेंडा प्लस ठीक है तो लेंडा बरावर इसमें डालेंगे तो एक्सक्राइब प्लस एक्स म्यू बरावर दिरो अब इसके मूल आपके पास में कहताहिए गोनों बूल बरावर ने तो आपके पास में बरावर किता हुआ इसका आपके पास में सेटेंड नेक्स कोश्चन देगें इस समय के पास में आपके पास में एलफ और बीटा है आठ एक्स के माइनस दीन एक्स प्लस सताइस के दो मूल है तो आपको इसका मान पूछाए देखो अगर आपने इसका एलसे में लेके लिखेंगे तो क्या आएगा आपके पास में मूलों का यूपल तीन बटे आठ और मूलों का गुनंफल आपके पास में सब्टाइस बटे आठ कि पावर एक बटे तीन यह आपके पास में तीन बटे दो हो गया तीन बटे आठ वटे में तीन बटे दो आपके पास में सेक्ट रोप्षाण इन्ट में थे हैं है यह दौक में बटेखो इनक्सामिकर्ण कोई दोतरी करहाएं है अधिए है कोई टीन हमें यह देखना है कि इसका गराप कैसा लएगा तो इस कंडिशन से हम यह बता सकते हैं कि इसका ग्राफ किस दिशा में रहेगा मतलब यह परवले आएगा इसका जो मुह है उपर की तरफ होगा कि नीचे की तरफ होगा यह कंडिशन हमें बताएगी अगर आपने लिए प्लस फॉर बी इसको सिंप्लिपाइब करके लिखते म माइनस 3C greater than 0 यह देखों आपके पास में यहां पर 4a-4b-4a-4b-3c greater than 0 वारा तो इसका मुदलब एक्स ब्रबर दो पर इसकी वेलिव पोस्टीव वारिव पिसका ग्राप क्या हुआ इसका पोस्टीव हो गया वह अप्वर्ड होगा इसका जो परवले का जो मूह है ऊपर की तरफ होगा ठीक है अब वह पूछ रहा है कि यहां पर देखो इसमें जो कॉंस्टेंट है माइनस सब्सक्राइब चाहिए इसको बनाने के लिए इसको नात्मुक बनाने के लिए सीका मान का चाहिए आपको पास है इसका पेला ठीक है प्लसक्राइब करेदा कि इस हैसमी का कि यह 2x-1 x2-3 is less than equal to x-1 यह आपका देखो इसके दो पार्ट है इस सहमी का के दो बाट है तो इसको अपने को सोल पहले इस पार्ट को सोल करते हैं देखते हैं आपके सब्सक्राब कि फर्ट का सब्सक्राइब twitter सब्सक्राइब मे ही सब्सक्राइब ह grilled लोग्री चैनल दून खाड सब्सक्राइब cables ओ 않고 कि अधी नि抱ति आँ कि न पूस्टीव है तो एक्स की सभी रियल में लेकल एक्सके सभी बाती मानों के लिए यह कभी नेगेटीव होई नहीं सकता फिर तो अब आपके पास में इसका मतलब क्या हुआ हमारे पास में एक्सकी कोई वैल्यों नहीं जो इसको नेगेटीव बनाते हैं इसका कोई solution नहीं होगा, इस वाले पार्ट से हमें यह clear हो गया, कि x कोई value नहीं मिल रही, कि यह वाली value तो आपको पता है, यह पोजिटिव रहेगी, कि यह वाली value negative हो सकती है, कहीने खेंगे, x कि किसी value कही तो, तो इसका स्वोलिशन आपके पास में हो गाई नहीं तो एकस विलोग्ष तो क्या होगा अपके पास में फाइन नेक्स कुर्चन देगें गो मैनसफ दो से मोडूले से उसें चैशन से कहो तक है माई दो से तक यह यह आपका सेट हो यह या इस तो इस तरीक से रहे अभी मैनस सबस्क्राइब कर दो किस से बड़ा सबस्क्राइब फोड़ा आपके पांस में एक्स क्पाइब पांस से चोटा इधर पांस से बड़ा इसमें माइनस से रॉपांस सम्लिक मन इस मों ऐधो माइनसर को ऑर डो माइनसर दो एक यह वाला वाड वह को अब नुगा पहले फृस्ति पार्ट की बाफ काते हैं तो आपऊ पॉस्प में अग्नरस्पेक्श का शंही इस चिंग लिए आपके पास में क्या आता है इंटर्सेक्शाल थी ऐसे ब्दए आफू नहीं हो सकता है ठीक है यह तो नहीं है अगर एक एमनींड करें तो आपने पास प्र जबेख सब्सक्राइब करें तो आपके पास में जाना सती कित अपफिर आपके पास में है माइनस एक से माइनस इंफटी से लोटर भो भी तख मतलच कहीं है इसरा जा दो सोटेपिए नेगा को माइनस इंफटी से नोखे ओपन पर थिंफैमों में इयनके दे आहेगा इसार तो कि यहां पर अगर फिर अपने पास में क्योंकि इसमें दो और पांच को इंक्रूट कर लिया तो यह थार्ड ऑप्शन भी नहीं हो सकता अगर बी माइनस एक की बात करें बी में से अगर एक को सब्टेट करेंगे तो देखो तो यह वाला पार्ट यह हो गया चीक है अब इसमे से इपसे करेंगे तो दो माइनस वांच यह आपके पांच नहीं है तो यह माइनस दो परें आप को और ऑप्शन है वी में से एक को सब्टेट किया तो यह तो यह तो पूर यह हो गया एक वहाला पांट यह वर माइनस यह इसके बराबर हुआ माइना दो से 5 तका पाइट है यह चोड़ दो क्योंकि इदर को बीमें आपके पास में 5 से इंफिटी कटा पाइब तो इस वाइन से बगता है तो इस पूस्टिन का आपके पास को इस सेकेंड ऑप्षिन बनेगा तो आंसर क्या हुआ इसकूशन का सेटें और आपके पास को इसके अब आपके तो इसको संतुष करते हैं तब निवन में से कौन सा विकल्प सही नहीं है तो कौन सा विकल्प कहता है नहीं यह बताना है तो देखो अगर यहां पर क्या है प्रादर संख्या तो इसमें तोड़ा सा अगर अपने देखें यह देखो यहां पर यह जो है सभी क्या है इसके सब्सक्राइब करते हैं तो देखें अपने पहले देखो अगर सब्सक्राइब करते हैं अब देखो यह यहां पर आपके पास में दो से बढ़ा है यह किसी भी कोई अगर प्रादर संख्या लेते हैं तो दो से बढ़ा रहें तो तीन रखेंगे तो क्या रगा यह नो चार रखेंगे से इस आपकेकिंगे ऊतरी तरीके से वह मगाइन। अब इसका अगर उपने चिन्न लगाते हैं तो यहां पके पास में प्लस का था सी Cake कि मैंहीं कुऊ है अब अब आपके पास सुनें नो और यहां पर देखो 6 और 9 की बीच में जो एक्सकिमान आएंगे टो इधर पोग्यां की दनातव कुणा का एक्सक्णा कया मिलें कि एक और दो दो भी मिलें इधर आपके पास में कितना मिला दो भी मिलें तो अब अपने चार की बात करते हैं अगर एक और चार रखेंगे तो इससे पहले आपके पास में एक दो तीन आगे डला च्किमान और इधर आपके पास में कितना हुआ 9 20 9 10 11 12 13 14 रुंदर 11 236 अर इधर सिरो बए अगर आपने पांऄ और आपने तो तीन चार ठीक है इस तरीके से अगर पांथ लिया तो पांच यहां पर कितना हुआ दस हुआ इधर पच्चीस हो गए ठीक है तो अब यहां पर आपके पांस में कितने बनेंगे इधर के जब इनका टूटल लगाएंगे तो आपको दनात्म पुणाग चाहिए तो इस आप अब टूटल करेंगे आपको आठारा मिलेंगे एक यारा बारा तेरा इधर से आपको तो दस में से पंद्राइन चौदा यह होगे 14 और 4 पांच एक विश्म संख्या होगी एकमान आठ से अधिक तो नहीं है ठीक है तो एकमान इसमें स्थित है तो यह गलत हो गया एकमान हमारे पास में पांच आया है ठीक है तो यह गलत कत्थन है ओके नेक्ष्ट कोश्चन देगें के सभी वास्त्रिक लों का योग याद तो अपने तो अपने पास में यहां पर है तो इसमें कि इसकी वैल्यू आपके पास में एक्सकेर माइनस इक्स्टीन इस आपके पास में क्या हुआ माइनस चार्ज से छोटा और चार्ज से बढ़ा यह चाहिए इसमें पर इसके आपके पास में यह नेगेटिव है यह तो में आपको इसको नेगेटिव बनाना तो इसमें आपके पास में एक्स विलोंस तो फाई होगे तो इसमें माइनस तीन के साथ में कॉमन पुछाई नीगा यहां पर आपके पास में सत्राइब दाटिव है डिए के स्कुल्स को इक्स के सभी मानों का यह अच्पिशन देगें अब इसमिका का सुंपूर्ण हल सोचे कुछा है तो यहां पर देगको इस हमिका के हल के यह वाला जो तो यह आपके पास में पोजिटिव रहना चाहिए तो पहले पूद दो इसके बोडिंग चलेगा इसके अनुसार रहेगा तो यह आपके पास में पोजिटिव रहना चाहिए 21-4 इसके पास में यह एक सकांसे तो इसके बाहर आपका सॉलिशन नहीं जा सकता अब यहां पर आपके पास में ग्रेटर दान इकल जिरो है तो पहले जब वाला पोजिटिव और नीचे वाला भी पोजिटिव तो केस फस्ट यहां पर दो इस तिनिया बनती है एक तो इस तिती यह बनती है कि यह दोनों निम्रेटर डिनोमेटर क्या हो पोस्टिव ग्रेटर दन इकल जीरो वैर आपके पास में एक्स प्लस वाँ ग्रेटर दन इकल जिडियो यह इस कंडिशन में आपके पास में अन्रूट में 21-4-6-6-1 तो स्केरिंग करोगे तो क्या आता है आपके पास में यहां पर एक्कीस माइनस चार एक्स माइनस एक्सक्रेटर दन इकल जीरो यह इस पूर्म में आगे और एक्स क्या रहता है इदर इन दोनों का इंट्रसेक्षिन लेना है एक्स कि आना जीए ग्रट तन इकोल तो माइनस माइनस वन से बढ़ा अदा यह तो यह आपके पास में क्या है खक्या हो गया तो माइनस ऑंद शार जोना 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 अस्यान वे तो यह कितना हूं इस तो 4 root 6 upon 2 इस पौर में और एक से जोटा रहेगा माइनस 4 माइनस 4 root 6 upon 2 ठीक है यह अब यहां से आपको देखो यह value minus 1 से कम है यह value क्या है आपके पास में minus तो यह इस पौर में रहेगा यहां पर x के माइनस 1 से x plus 1 यह greater than minus 1 रहना चाहिए ठीक है तो यह value देखो आपके पास में क्या क्या इंकर सेक्शन आए यहां पर देखो minus 2 minus 2 root 6 और इधर आपके पास में 2 plus 2 root 6 यह इसका यहां से यह पौर मुरा और और x के माइनस 1 से बढ़ा रहना चाहिए माइनस 1 से इंदर आएगा आपके पास माइनस 1 से बढ़ा यह माइनस 2 है यह value minus 1 से बड़ी है और यह 3 से चोटा कह रहा है इसके अगोर्डिंग लेना है खुए को यह दिनवे इसमें नहीं है जब देखो आपके पास में इसमें इसमें भी है तो आबसा इसे ओर में से जब less than equal to 0 हो जाएगा तो देहों यह वाला पर देख से यहां पर जब यह less than equal to 0 हो जाए यह भी less than equal to 0, एक्स क्या हो गया माइनस वन से इकल टू नहीं आएगा यहां पर लेस्टेन माइनस वन इकल टू नहीं आएगा तो यह तो अब अपने पास में इधर अंडूट में 21-4x-6 स्केर डिट दर इकल टूबशन इसका स्केरिंग करेंगे तो क्या रही तो अब यह इसमें आपके पास में फार एक्स काम तक रहेगा दो टो तो प्लस दो रूट छे कि अब यह एक्स माइनस वन से चोटा तो इसमें जो इंटर्सेक्शन आएगा वापके पांस में यह आएगा एक्स मिलोग स्टू मांश से मानेश बर्णों छे मार्म आऑन इस तरीके से रहेगा एक्स बरॉंट的 मैनेश दू मैनेश टू मैनेश टू मैनेश कुग्षिक्स से मानेश ऊपन निकाल विजाना पांस की साथ में यूनियन कर देंगे तो वो क्या था पैने बाला माइनस तू प्लस तू रूट सिक्स से थ्री प्लोज ठीक है यह आपका फाइनल आज़ेगा क्योंकि दोर रोज स्थितियों का यूनियन करना संग करना लास्ट में जाके तो आंसर क्या बाला आपके पास में को संतुष करने वालेबद आनों की संक्यां संख्या बता मेरे कि संक्यां पूचह तो कि आतों है एकोई और र देन खे माइनस नू यह करांथी किन दूब इनको अपमीर्जिंग ओर में घील लंबर गाइक पर आंकित करभी पहले माइनस तो है ते माइनस ऐस तीना इला भाइनस एक आएगा ठीक है फिर जिरुआ आए का फिर ुआ फिर आपके पास में फोर आएगा फिर फाइनल में 6 आएगा एक तो रहे आप ट्रांतिक बिंदू हो गए जितने फेक्टर रहा हो तो पुर्ण गाहट के सब्सक्राइब चिन्ह बदले गार इसका राव मालों की संख्या है तो दनात्म कुठाव ब्रावन की संख्यां जो सन्तूर्श करते हैं यानि जो नेगीटिव हो यापके पास में देखो X क्या है दो यहां से आया है तो आपके पास में 00 का से तो लें कि ओने को नहीं पर नहीं नहीं तो प्लक्लक्रा नहीं करता फिर आगे आपके पास में 46 ब applies है आपके पास में हम से हैं चार चीओ तहुब टो टूराथमाज कि संतुष करने अपॉब चार और पांच तो कितनी संख्या हुई इनकी आपके पास में तीन तो एक्स के दरात्मक पुणाग बालों की संख्या कितनी हुई तो इसको संखुष करते हैं फॉर्थ और नेक्स कुस्षन देगें तो यह कुष्षन आपका एबीसी किसमें समंदित शड़ी में मोडलस से लेस्टन वन तो यह से समंदित कुस्षन है तो यह अनंत बुनतर शड़ी है तो एक्स बराबर यहां पर आपके पास में बाल अपॉन मौन से और पॉन वन मैगें सांक सा इसका नथ में नथि और शननाने State ऑन के ईसे हां चाहिए um 형 यहां से क्या करो चली का launching type में स्नाव मनें स्वन चुंआ कि आपके पास में एक्स मैंने सब्स projecting एक प्रावर इसी प्रकार आपके आपके पांस में य मराबर वाई-1 एक प्रावर वाई-1 आपन वाई-1 इस प्रम में आ रहा है तो आपके पांस में आपके पास में 1-1 x 1-1 y 1-1 z इसको मैं ने देखो अलग लग कर दिया तिसमें समानतर शेड़ी इसके मान इसमानतर शेड़ी में है ठीक है अब पटेक पत्र में से एक अठा देंगे तो क्या रहेगा आपके पास से आपको पता है कोई भी पद अगर समानतर शेड़ी में उनका व्यतकरम लेने पर वह उतक है हाथ मक्स रेडी तो यह किसमें होंगे हाथ मक्स रेडी में तो अमसर क्या हुआ एक एक्स वाजेड हाथ मक्स रेडी थार्ड ऑप्शन लेगें कि यहां पर अपके पास में यह स्मंत्रिय गुणत्र शड़ी है तो यह पर तीन साथ नो यह तो यह पर अपन इस तरीके से सारवन पात सब्सक्राइब करना होता है तो सब्सक्राइब के सारों पास से गुणा करके एक पद आगे किसका कर उसका यूपल ग्याद कर लेते हैं जैसे देखो सब्सक्राइब कर लेंगे उतर शड़ी का सारों पात माइनस से पुटे तीन है माइनस से इधर के आएगा आपके पास में माइनस दीविटेश और प्लस का पांच बटे अठार माइनस का साथ बटे चोपन इस तरीके से आरा है अब इसको घटा देंगे तो घटाने पर आपके पास में क्या आएगा यह चार बटे तीन एस ठीक है और इदा तीन बटे दो और यहां पर आपके पास में दो बटे चे आज रहेगा और इंदर तो बटे अठारा है एक फिर बोटे चोपन हमारे पास में यहां पर देखो गुणतर शड़ी बिल रही है यह वाले है यहां से चार बटे तीन एस तीन बटे दो इसमें से मैं क्या करता हूं माइनस का दो बाहां निकाल नेता हूं तो क्या है एक पुटे चे माइनस एक एक तरहां प्लस एक फुलिए चोपन इस तरीके से आरा यह अनंत ब्रकंट शेटिह आगये इसको अपने चार विटे तीन 3 2-2 इसका पर्थम पाद 1 बड़े 6 साराउं पाद इसका माइनस 1 बड़े 3 हैं एक प्लस एक बड़े 3 इस तरीके से आ इस तरीके से इसको सॉल करेंगे तो प्रब्रद टीन ऐस कि बैटे दो माइनस तो यह अपके पास में कि नो एक पूर्ट एक प्रटीन पट्रब्रद शार एक पूर्टेश जा इसको सॉल कर लिया तो यह कितना हुआ है अपके पास में शेट पांच बटेशा पांच बटेशा तो चार वटे तीर स तो एस वराबर 15 मट्टे सोला अंसर जागया 15 मट्टे सोला इसका यह उपल आपके पास जे पंदरा बटे सोला और अंसर क्या होगा फॉस्ट प्रस्ट प्रस्ट नेक्स्ट कुर्स्टन देगें यह सौतर शड़ी में और यह किसमें रहा है ग्रोणोंतर शड़ी में तो एपलस वीका मांग जाती लिए तो जब यह सुवाघ्योंतर शड़ी में तो टू एपलस टू बिश्ट इस तरहे के से आपके पलस मेंद ए इस पास में यहां पे क्या आज रहेगा थी भी बराबर किसके बराबर एक यह इस पॉर्म में आगए एक फार्म में आगए अब अपने पास में गुनोतर शड़ी में तो गुनोतर शड़ी में एक प्लस एडी एडी प्लस पांच का प्लस वन का गुखर इसपारम में अब विदी की वर्याहता यह between तो यहां पर 3D square plus 5 whole square इदर दी प्लस 1 और टीन दी प्लस एक का उखुल स्केर इस पॉर्म ले आ गया ठीक है अब स्टेर अटादेंगे तो यहां से प्लस माइनस में अगा अब पहले प्लस का साइन ले ले लिखे अपने ना ब्लस वन और 3 बी प्लस एससे प्लस का साइन ले ऑप romantic इस तरिकर से यहां पर सिसे आए पर प्लस को ले लिए तो 3dW Works प्लस दिए एंस डी प्लस एक यहां से ब्जाबाबर इसाइन वर पीडर किया ले तो यह सिक्स बी स्क्यर प्लस ब्राबर दिरो यहां से वी कमान नहीं मिलेगा क्योंकि डी इसका लैस्टन भी तो इससे आपके पास में कुछ संभवी दी इती हैं को आपके पास में यह प्लस बी कमान कितना हुआ चार जो नेक्स बॉर्चन देगे कि इस कोस्चन में माना कि एक अनुकरम है इस प्रकार एक तो इस तरीके से तो अपने यहां से इस एक रखा तो गर चार आगे तो एथरी एटू चार इतना हुआ ठीक है ऐसे यह इन दालेंगे तो वेकितना बनगे आपके पांस में 40 वहारे पास में जो अनकरम जो बन रहा है वह कैसा बन रहा है 246 टूब 4-2-4-8-16 इस पॉर में आरहे हैं कि अधिकने तो यह पिर आठ का इस तरीके से आरहे है तो आठ से चोड़ा सुरिश्ट यह अनुकरम था ना दो चार आठ चौड़ा यहां पर छे का यहां पर दो का तो इनका जो डिफ्रेंस है आगे हमारे पास में एक सुमांतर स्रेडी बन रहा है कि इस तरीके से अपने को दिखो इसका नियाद करना जैसे पर इसका तसी अपने को इसका अ निकालना है इसका एक अंत्रि भी धी होती है उसकी साइकल से अपने निकाल लेंगे तो इसमें एक तम आगे किसका आकर इसको लिखोंगे असे दो प्लस चार प्लस आठ प्लस चौबर इस थरीके से लिखो तो यह आपके पास में आगे जला गया इससे पहले बहुत कि आएगा वनाय वह लगा सब्सक्राइब करोगे तो आपके पास में क्या आएगा 0 2 प्लस 2 में प्लस 4 नहीं बना अब यहां पर देखो यह पहला थम है यह यह आप नहीं नहीं बना ला यह इस पलत है नहीं आप को प्रक्राइब आपके पास में आपके पास में बना तो इसको बाहर निकाल देंगे तो पुल यह पास में आपके पास में हमने क्या लूट किया कि जो इसका नो पद है वह आगे चलकर एक एंडना सेटीक है एंडना समा इडना सेडीक का योग फ्रल आ जा गया यहां पेया याँ डना माइनस गई पास में 4-1-1 जाएगा एंडना सवन —1 एसमें जाएगा आपके पास में चार्ट से चार पर दो क्या बन गया 2N-1 प्लस 2 प्लस N-1 इंटू एंटीगी आपके पास में एन आ गया एन हमारे पास में फाइनली क्या आया 2 प्लस एन माइनस 1 इंटू एन हम अपने को 100 पूछा है 100 हमारे पास में एंडर क्या एंडर क्या बना यह आपे 99 99 टू प्लस 99 इंटू हंडर ठीक है तो यह बंगे आपके पास में 9902 वांसल क्या बना इसका इसको सब्सक्राइब का थर्ड ओप्शन है तो नेक्स्ट कॉस्टन देग और इसमें इसकोशन में यदि कहता है इस यह दिपतर्वे का कॉस्टन है इसमें सब्सक्राइब करों बराबर हो तो कि अब्रें का माल क्या पर सार में एक सी पावर साथ पर एक सी पावर एक सी पावर कितना यहां पर साथ आएगा तो एक सी एट तो इधर दो की पर n-a6 और x- valley की पावर कितना रहना अपने गुणत की बाल करें तो एक ही बाल सांद और ही पावर 8 इक कर एंधर डिय इसी एट और दो की पावर एन माइनस आठ और बोटे में तीन की पावर आठ चीक है अब देखो इसको एंसी सेवन को इदर ले आते हैं तो थिरी की पावर एट और इदर यह यह सिक्स आजाएगा इदर आपके पास में इसको अपने जब सोन करेंगे तो एन बराबर कितना आता है यह फिट्टी एट प्लस सेवन तो 58 आगया तो अंसर क्या होगे इसका थार्ड ओक्षिन में एक सुर्शन देगे तो यह आपके पास में दीपत परमे का ही एक सेन जैसे दिए प्रोपर्टी होती है इसमें एंसी जीरो स्केख ठीए यह अट जीडिवन स्केख अब इसमें दुआ यह फिकोंड़ क्या इसकी व्लेव टाइपस आगर एन अगर आपका ओ है तो इसकी वेल्व जीरो पी इसनई ओड़ अगर अगर न एक हसी स्क्राइब होता है एन तो इसकी वेलु किया होती है अगर youth माइनस वन दिश्पा इस फॉल्ब में होता है आगर यहां पर हैं के आadtके पास में की पूर्द है है घुचांफ एन अगर सम कोनाग सब्चाय है और यह एंगर मिशन Όन दनात्म कोने चाहिए दनात्म तो इसकी यहां पर यहां पर कितना दस है यहां पर क्या जाएगा आप्टे पास्वेकर 10C5 और माइनस एक की पावर दस बते दो तो यह माइनस 10C5 आजिया अमसर क्या होगा इस को सब्सक्राइड ओके नेक्स कुस्ष्ण देगें है तो दो दो 99 मेंने स्वेंज है यहाँ से बढ़ते हैं यहाँ कितना होगा एक्सकी अधिक्तम कितनी इस में इस ब्रेकट में इस के अधिक्तम गात कितनी होगी है इससे पहले इसंगातं की जो उनका गुरहर अगर बुरा करेंगे तो मिल जाएगी तो उस इस्तिती में हमें कि अधिक्तम तोक में आपने एक defender अधिक्तम तोड पर एक ते प्लस दो प्लस प्लस थी इस में ऊभ्सक्राइप अधिक्तम गात वाला जो पदेवाँ मैं उसकी बात कर रहें तो ने यह कितना होता है आपके पास पर सो और इंटू एक सो एक बटेव तो यह पचास आजाएगा तो एक्स की पार पचास पचास थी के तो आमसर क्या बना आपके पास में इस पर सेकेंड ओक्षन तो इसका यह कि पचास आजाएगा यहां तो इसको जमड़ेटिब लाइगा तो एक्स की अधिक्तम गात कितने मिलेगी पचास पुचास नेक्स पूस्चन देखें है तो नेक्स पॉस्चन में तो यहां पे आपको क्या है इसके परसार में एक्स की पार 5 का गुणा कुछ है अगर अपने इसका परसार करते हैं तो इसका परसार क्या आएगा 15C0 15C1 xq 15C2 x की पार 6 यह यह दीपतपुरमे का यह कुश्चन है इसका मैं परसार इस तरीके से लिखा मैं Serenum इसको परसार के पास में क्या है और टैन सीडरो डैन सी वट सी एक यह एक्स की पार 4 अब क्या एक्सफी पार पार पो बुणा कर बुदक चाहिए कि तो इक सी भार फारत लिए इससे और कहीं ऑप 0 कैंन कंट पास में क्या हुआ 15C1 into 10C1 यह इसको जब गुणा करेंगे तो एक्स की बात पांच का गुणा को लेगा तो यह आपके पांस में विटा एक्सों पचास आएगा ठीक है तो इसका मुज़र क्या बिला आपको पास फेंड और तो यह विटा टेक्नो के पेपर का शोलुशन था तो इसको आप मैच क्ने के क्यों मुझा ह मत्यों आपके शर踁 Cloak के तूंड एग गरो तो ले पेंगे पेंगे नहीं नहीं के झांइ早 है रहीं और एक्री तक्सुना के खेंगा है धूंज इसको लगद कुणा को है